कहते हैं कि ये दुनिया पूरी बहरी है, पर सुनते सब मेरी है। काले से भी काला मैं, बहकावे का प्याला मैं, तंत्र से लेकर श्लोक का मालिक हूँ मैं नौ लोक का। जहर भी मैं, दवा भी मैं। चुपचाप सदियों से सब कुछ देखता एक खामोश गवाह भी मैं। मैं रात हूँ, मैं शाम हूँ, मैं कायनात तमाम हूँ।
सोच लो, बात खत्म करनी है या कहानी शुरू। ये काम तो पुलिस का है।
पैसे तो वहाँ भी देने हैं, आपको भी।
मैं हर काम पैसे के लिए नहीं करता। नागा साहब के लिए एक टैक्सी मंगाओ।
मैं।
हमेशा तेरी लहरों की तरह चला।
कुछ फिल्में ऐसी होती हैं जिनकी कास्टिंग से ही फिल्म फैंस में एक्साइटमेंट बढ़ जाती है। डायरेक्टर Vikash Bahl की Shaitaan भी ऐसी ही फिल्म है। Ajay devgan, Jyotika और R Madhavan जैसे तीन धुरंधर एक्टर्स का एक साथ आना ही इस बात का इशारा था कि Shaitaan की कहानी बहुत वजनदार होने वाली है। अब इस फिल्म का टीजर आ गया है। Supernatural thriller Shaitaan की पहली झलक देखने के बाद ही फिल्म देखने के जिज्ञासा हिलोरे मारने लगेगी। माधवन नेगेटिव रोल में नजर आ रहे हैं। टीजर के आधे से ज़्यादा हिस्से में माधवन की सिर्फ आवाज़ सुनाई देती है और उनका अंदाज ही एक सुपरनेचुरल माहौल बना देता है। Shaitaan के टीजर में माधवन बोल रहे हैं, कहते हैं कि ये दुनिया पूरी बहरी है पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, बहकावे का प्याला मैं, तंत्र से लेकर श्लोक का मालिक हूँ मैं नौ लोकों का।
जहर भी मैं, दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से सब कुछ देखता एक खामोश गवाह भी मैं। शैतान के टीजर में Ajay devgan माधवन के नरेशन के साथ स्क्रीन पर जो इमेज नजर आती है, उनमें शैतान के स्केच, तंत्र सिद्धि के अनुष्ठान की तैयारी का सामना और वुड डॉल्स नजर आती हैं। काले जादू से जुड़ी ये सारी चीज़ें जो माहौल बनाती हैं, उसमें आगे Ajay devgan और ज्योतिका के चेहरे की बस एक झलक मिलती है। दोनों के चेहरे पर भयानक खौफ पसरा हुआ है। शैतान के टीजर में ज्योतिका माधवन की आवाज़ में नरेशन आगे बढ़ाता है, एक खेल खेलोगे, इस खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ, मेरे बहकावे में मत आना। अंत में माधवन के आधे चेहरे का क्लोजअप, जो कि डर की लहर दौड़ा देने वाली हंसी हंसते नजर आते हैं। डायरेक्टर Vikash Bahl की Supernatural thriller Shaitaan 8 मार्च को थिएटर्स में रिलीज हो रही है। इस फिल्म को दृश्यम बनाने वाले मेकर्स ही लेकर आ रहे हैं, जहां अजय शैतान में अपने रेगुलर मसाला किरदारों से अलग अंदाज में दिखेंगे, वहीं ज्योतिका लंबे समय बाद हिंदी फिल्मों में वापसी कर रही हैं। इस बीच उन्होंने साउथ में जमकर काम किया है। माधवन खुद अच्छे खासे गैप के बाद हिंदी फिल्म में काम कर रहे हैं और उन्हें देखकर ही लग रहा है कि वो एक और यादगार परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। Ajay devgan की Shaitaan film Gujarati film Vash का रीमेक है। तो आइए जानते हैं कि ये फिल्म कैसी है। फिल्म एक परिवार की कहानी है, विशेष रूप से बेटी आर्या की, जो 20 साल की है, जो जादू के जादू में पड़ जाती है या किसी आदमी के जादू में आ जाती है। पूरी फिल्म उस पल के इर्द गिर्द घूमती है जब वह जादू के जादू में आती है। वह वश में हो जाता है और अपने इरादों को सुलझाना शुरू कर देता है कि यह आदमी किस तरह से प्रतिक्रिया करता है और इस इसी बारे में फिल्म है। यदि आप अलौकिक हॉरर के प्रशंसक हैं या सिर्फ एक बेहतरीन सिनेमाई अनुभव की तलाश में हैं तो यह फिल्म देखने लायक है। कृष्णदेव याज्ञिक रहस्य और मोड़ से भरा एक शक्तिशाली मनोवैज्ञानिक नाटक प्रस्तुत करते हैं। आर्थो एक पारिवारिक व्यक्ति है जो पायलट के रूप में काम करता है और जब वह घर पर होता है तो चार लोगों का पूरा परिवार, वह, उसकी पत्नी, उसका सबसे छोटा बेटा और उसकी बेटी आर्या परिवार के फार्म पर जाते हैं और आनंद लेने की योजना बनाकर कुछ दिन बिताते हैं। खेत के रास्ते में परिवार एक ढाबे पर दोपहर के भोजन के लिए रुकता है, जहां उनकी मुलाकात प्रताप नाम के एक व्यक्ति से होती है, जो पहले तो कुछ मिलनसार लगता है, लेकिन खेत में उसके अचानक आगमन से आर्या के बाद परिवार क्रोधित हो जाता है। उसकी बेटी की खोज उसे परेशान कर देती है। उथल पुथल इस आदमी के जादू के तहत और वह जो भी कहता है उसका पालन करता है और इस तरह खेल शुरू होता है। उस आदमी का केवल एक ही लक्ष्य है, आर्या को परिवार में हमेशा के लिए दूर ले जाना, और वह बस इतना चाहता है कि परिवार स्वेच्छा से उसके साथ रहे, क्योंकि वह उन पर लगातार अत्याचार करना शुरू कर देता है। आर्या को काम करने के लिए मजबूर करता है।
आपको मजबूर करता है कि परिवार प्रताड़ना का शिकार हो जाता है और अंत में क्या हो जाता है, ये फिल्म उसी के बारे में है। फिल्म की शुरुआत निर्देशक की चेतावनी से होती है कि यह फिल्म कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है और गर्भवती महिलाओं या दिल की समस्याओं वाले लोगों को इसे देखने से बचना चाहिए, जो इस फिल्म के लिए काफ़ी ठीक है। वह जैसा कि वह स्थानीय गुजराती हिंदी परंपरा में सुझाव देते हैं, नाम ही आपको यह विश्वास दिलाने के लिए पर्याप्त है कि यह कुछ अलग होगा और जानकी वाला पोस्टर उस संदेह की पुष्टि करता है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है। इतना कहना काफ़ी होगा कि फिल्म लगभग दो घंटे लंबी है और हमें रोमांचित करने में कोई समय बर्बाद नहीं करती। फिल्म कहानी के निर्माण के साथ शुरू होती है, फिर हमें पात्रों से परिचित किया कराया जाता है, विशेष रूप से आर्या से, और जैसे जैसे यह सब कुछ आगे बढ़ता है, ठीक है, इसे हज़ार गुना बढ़ा दिया जाता है। फिल्म में मनोवैज्ञानिक तत्व का बहुत अच्छे से इस्तेमाल किया गया है और यह आपको लगातार अनुमान लगाने पर मजबूर कर देता है। लेखन अद्भुत है और पटकथा के साथ साथ छायांकन आपको स्क्रीन से बांधे रखता है। फिल्म में कोई संगीत नहीं है, इसलिए अंत में आपको पूरे दो घंटे का मनोरंजन मिलता है क्योंकि आपका दिल नहीं टूटा है। मनोवैज्ञानिक हॉरर का बहुत बड़ा प्रशंसक होने के नाते इसे देखना एक परम आनंददायक था। अभिनय शानदार और समय का पाबंद है। जानकी बेदीवाला ने हेतु कनोडिया और हितेन कुमार के साथ शानदार काम किया है। हालांकि बाद वाले दो को किसी परिचय की आवश्यकता नहीं है क्योंकि वे हॉलीवुड के सुपरस्टार हैं। गुजराती फिल्मों की मुख्यधारा में उनके प्रवेश ने उन्हें और हमें शानदार प्रदर्शन से अच्छी तरह लाभान्वित किया है। कुछ घटनाएं अपनी कहानी खुद लिखती हैं और कई बार ये कहानियाँ इतनी रोमांचक, इतनी असामान्य होती हैं कि उन पर तब तक यकीन नहीं होता जब तक इंसान इन्हें अपनी आंखों से ना देख ले। कभी कभी हमारा ऐसी शक्तियों से वास्ता पड़ता है जो खुद की समझ से भी परे होती हैं। कई बार ये शक्तियाँ बुरी ज़रूर होती हैं, पर फिर भी इंसान अपनी हिम्मत और समझ से इन पर अक्सर जीत हासिल कर लेता है। इस दुनिया में रातों का बावजूद इसी वजह से है कि उनका सफ़र अगली सुबह उजालों की बाहों में जाकर ही ख़त्म होगा। शक्तियाँ इस संसार में सकारात्मक और नकारात्मक सदा से हो रही हैं। हम इंसानों पर जब भी नकारात्मक शक्तियाँ हावी होने लगती हैं तब अधिकांश अध्यात्म की ओर चलते हैं। यदि वे भूत प्रेत और सुवासनाओं से भरी हों तब हम सकारात्मक यानी ईश्वर की शरण में जाते हैं। इस फिल्म का सार भी यही है। हिमाचल के एक गांव परागपुर में एक के बाद एक मर्डर हो रहे हैं। कौन मार रहा है इन्हें, क्यों मार रहा है, क्या कुछ साफ हो पाएगी स्थिति? इन सवालों से यह फिल्म वश दो चार होती हुई आपको तकनीकी तथा अन्य कारणों में वश में करती है। हर कहानी की तरह फिल्म में भी मर्डर की वजह है। एक प्रेमी जोड़ा वहां शादी के बाद अपने घर में रह रहा है। बीबी को रात में अक्सर कुछ अवांछनीय चीज़ें दिखाई और अपने साथ होती हुई महसूस होती हैं। पति इन्हें उसका भ्रम बताता है। एक पत्रकार है जिसने इन भूतों की सच्ची घटनाओं पर किताब भी लिखी है।
बाबा है जो भूत प्रेत भगाने का दावा करता है। इधर फिल्म के नायक नायिका रक्षित और आंचल अपनी बढ़िया प्रेम भरी जिंदगी जी रहे हैं। इसके बीच में कोई तीसरा व्यक्ति आ गया है जो आंचल को हर कीमत पर अपनी दुनिया का हिस्सा नहीं बनाना चाहता। कौन है वह और इसके इरादे क्या हैं? ऐसे ही कुछ रहस्यों को दर्शकों के लिए अनसुलझा रखा गया है, जिसमें यह अतृप्त आत्मा जो आम इंसानों की तरह वासनाओं से भरी है। विकास बहल के डायरेक्शन में बनी शैतान का ये रोंगटे खड़े कर देने वाला डायलॉग सुनकर आप समझ ही गए होंगे कि ये फिल्म हॉरर के साथ साथ काफ़ी एक्साइटिंग भी होने वाली है। फिल्म का टीजर 25 जनवरी को रिलीज हो गया है, जिसे देखते ही आपके दिमाग के पुर्जे हिल जाएंगे, आपका सिर चकराने लगेगा और आप भी ये बोल पड़ेंगे कि ये फिल्म तो बाजा फाड़ है बॉस। फिल्म में Ajay devgan और ज्योतिका लीड रोल में हैं, तो वही दर्शकों को दांतों तले उंगलियां दबाने पर मजबूर करने के लिए आर माधवन आएंगे। ये अपकमिंग फिल्म 8 मार्च 2024 को सिनेमाघरों में दहशत फैलाने आ रही है। वह इसके टीजर को शेयर करते हुए Ajay devgan ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि वो पूछेगा एक खेल है खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Shaitaan 1 minute 31 second का टीजर है, आपको तंत्र मंत्र की दुनिया में ले जाएगा, जिसमें Ajay devgan और ज्योतिका काफ़ी डरे सहमे नजर आ रहे हैं। वही आर माधवन विलन का किरदार निभा रहे हैं। टीजर की शुरुआत इसके डरावने डायलॉग से होती है और टीजर के आखिर में यह डरावनी हंसी हंसते और आपको फुल ऑन गूस बम्स देने वाले हैं। टीजर को देखकर मालूम पड़ता है कि यह फिल्म काला जादू यानी ब्लैक मैजिक पर आधारित है। बता दें कि शैतान साल 2023 में रिलीज हुई Gujarati Film वश का रीमेक है, जिसका डायरेक्शन कृष्णदेव याग्निक ने किया है। फिल्म शैतान की खास बात यह है कि लीड एक्ट्रेस ज्योतिका पूरे 20 साल बाद पर्दे पर वापसी करेंगी। शैतान के बाद एक्टर Ajay devgan की लगातार फिल्में लाइन अप में हैं। इसमें सिंघम अगेन, रेड टू और मैदान शामिल है। Ajay devgan, R Madhavan और ज्योतिका की फिल्म शैतान का टीजर आखिरकार रिलीज हो गया है। ये फिल्म 8 मार्च को सिनेमाघरों में आने के लिए तैयार है। इस फिल्म में ज्योतिका पूरे 20 साल के लंबे अंतराल के बाद हिंदी सिनेमा में वापसी करेंगी। 25 जनवरी को शैतान के मेकर्स ने आखिरकार Ajay devgan, Madhavan और ज्योतिका की फिल्म का टीजर रिलीज कर दिया। सोशल मीडिया पर इसके कैप्शन में लिखा, वो पूछेगा तुमसे एक खेल है खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Teaser शुरू होते ही आर माधवन का वॉइस ओवर सुनाई देता है। कहते हैं यह पूरी दुनिया बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, भय का मीठा प्याला मैं, मालिक हूँ मैं नौ लोगों का, जहर भी मैं दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से देखता एक खामोश गवाह भी मैं। मैं रात हूँ, मैं शाम हूँ, मैं तमाम हूँ, मैं बनाता हूँ, मैं बिगाड़ता हूँ, समेटता हूँ, मरोड़ता हूँ। लोग कहते हैं कि मैं किसी को नहीं छोड़ता। एक खेल है खेलोगे, एक खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ मेरे बहकावे में मत आना। इससे पहले इसका फर्स्ट लुक पोस्टर आउट हुआ था। इसमें Ajay devgan, R Madhavan और ज्योतिका को विकराल रूप में दिखाया गया था। विकास बहल के डायरेक्शन में बनी फिल्म का टीजर बेहद खौफनाक लग रहा है। Ajay devgan ने इंस्टाग्राम पर फर्स्ट लुक पोस्टर शेयर किया है। शैतान से एक्ट्रेस जानकी बोदीवाला भी बॉलीवुड में डेब्यू करेंगी। Jio studios, Ajay devgan, F films और Panorama studio international की यह फिल्म Ajay devgan, Jyoti Deshpande, Kumar Mangat pathak और abhishek pathak की बनाई है और Vikash Bahl ने इसे डायरेक्ट किया है। टीजर देखने के बाद माधवन के फैंस बहुत एक्साइटेड हो गए हैं। comment सेक्शन उनकी तारीफों से भर गया है। अजय फिलहाल रेड टू की शूटिंग कर रहे हैं। फिल्म में नितेश देशमुख खलनायक की भूमिका में हैं। इसके अलावा उन्होंने आधिकारिक तौर पर कॉप यूनिवर्स की पांचवीं किस्त और सिंघम रिटर्न्स के बहुप्रतीक्षित सीक्वल सिंघम अगेन की घोषणा की है, जो 2024 को रिलीज होगी। कुछ फिल्में ऐसी होती हैं जिनकी कास्टिंग से ही फिल्म फैंस में एक्साइटमेंट बढ़ जाती है। डायरेक्टर Vikash Bahl की Shaitaan भी ऐसी ही फिल्म है। Ajay devgan, Jyotika और आर माधवन जैसे तीन धुरंधर एक्टर्स का एक साथ आना ही इस बात का इशारा था कि Shaitaan की कहानी बहुत वजनदार होने वाली है। अब इस फिल्म का टीजर आ गया है। Supernatural थ्रिलर Shaitaan की पहली झलक देखने के बाद ही फिल्म देखने के जिज्ञासा हिलोरे मारने लगेगी। माधवन नेगेटिव रोल में नजर आ रहे हैं। टीजर के आधे से ज़्यादा हिस्से में माधवन की सिर्फ आवाज़ सुनाई देती है और उनका अंदाज ही एक सुपरनेचुरल माहौल बना देता है। Shaitaan के टीजर में माधवन बोल रहे हैं, कहते हैं कि ये दुनिया पूरी बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, बहकावे का प्याला मैं, तंत्र से लेकर श्लोक का मालिक हूँ मैं नौ लोकों का। जहर भी मैं, दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से सब कुछ देखता एक खामोश गवाह भी मैं। Shaitaan के टीजर में Ajay devgan माधवन के नरेशन के साथ स्क्रीन पर जो इमेज नजर आती है, उनमें शैतान के स्केच, तंत्र सिद्धि के अनुष्ठान की तैयारी का सामना और वुड डॉल्स नजर आती हैं। काले जादू से जुड़ी ये सारी चीज़ें जो माहौल बनाती हैं, उसमें आगे Ajay devgan और ज्योतिका के चेहरे की बस एक झलक मिलती है। दोनों के चेहरे पर भयानक खौफ पसरा हुआ है। Shaitaan के टीजर में ज्योतिका माधवन की आवाज़ में नरेशन आगे बढ़ाता है, एक खेल खेलोगे, इस खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ, मेरे बहकावे में मत आना। अंत में माधवन के आधे चेहरे का क्लोजअप, जो कि डर की लहर दौड़ा देने वाली हंसी हंसते नजर आते हैं। डायरेक्टर Vikash Bahl की Supernatural थ्रिलर Shaitaan 8 मार्च को थिएटर्स में रिलीज हो रही है। इस फिल्म को दृश्यम बनाने वाले मेकर्स ही लेकर आ रहे हैं, जहां अजय Shaitaan में अपने रेगुलर मसाला किरदारों से अलग अंदाज में दिखेंगे, वहीं ज्योतिका लंबे समय बाद हिंदी फिल्मों में वापसी कर रही हैं। इस बीच उन्होंने साउथ में जमकर काम किया है। माधवन खुद अच्छे खासे गैप के बाद हिंदी फिल्म में काम कर रहे हैं और उन्हें देखकर ही लग रहा है कि वो एक और यादगार परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। Ajay devgan की Shaitaan film Gujarati film Vash का रीमेक है। तो आइए जानते हैं कि ये फिल्म कैसी है। फिल्म एक परिवार की कहानी है, विशेष रूप से बेटी आर्या की, जो 20 साल की है, जो जादू के जादू में पड़ जाती है या किसी आदमी के जादू में आ जाती है। पूरी फिल्म उस पल के इर्द गिर्द घूमती है जब वह जादू के जादू में आती है। वह वश में हो जाता है और अपने इरादों को सुलझाना शुरू कर देता है।
कि यह आदमी किस तरह से प्रतिक्रिया करता है और इस इसी बारे में फिल्म है। यदि आप अलौकिक हॉरर के प्रशंसक हैं या सिर्फ एक बेहतरीन सिनेमाई अनुभव की तलाश में हैं तो यह फिल्म देखने लायक है। कृष्णदेव याज्ञिक रहस्य और मोड़ से भरा एक शक्तिशाली मनोवैज्ञानिक नाटक प्रस्तुत करते हैं। आर्थो एक पारिवारिक व्यक्ति है जो पायलट के रूप में काम करता है और जब वह घर पर होता है तो चार लोगों का पूरा परिवार, वह, उसकी पत्नी, उसका सबसे छोटा बेटा और उसकी बेटी आर्या, परिवार के फार्म पर जाते हैं और आनंद लेने की योजना बनाकर कुछ दिन बिताते हैं। खेत के रास्ते में परिवार एक ढाबे पर दोपहर के भोजन के लिए रुकता है, जहां उनकी मुलाकात प्रताप नाम के एक व्यक्ति से होती है, जो पहले तो कुछ मिलनसार लगता है, लेकिन खेत में उसके अचानक आगमन से आर्या के बाद परिवार क्रोधित हो जाता है। उसकी बेटी की खोज उसे परेशान कर देती है। उथल पुथल इस आदमी के जादू के तहत और वह जो भी कहता है उसका पालन करता है और इस तरह खेल शुरू होता है। उस आदमी का केवल एक ही लक्ष्य है, आर्या को परिवार में हमेशा के लिए दूर ले जाना, और वह बस इतना चाहता है कि परिवार स्वेच्छा से उसके साथ रहे, क्योंकि वह उन पर लगातार अत्याचार करना शुरू कर देता है। आर्या को काम करने के लिए मजबूर करता है, आपको मजबूर करता है कि परिवार प्रताड़ना का शिकार हो जाता है और अंत में क्या हो जाता है, ये फिल्म उसी के बारे में है। फिल्म की शुरुआत निर्देशक की चेतावनी से होती है कि यह फिल्म कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है और गर्भवती महिलाओं या दिल की समस्याओं वाले लोगों को इसे देखने से बचना चाहिए, जो इस फिल्म के लिए काफ़ी ठीक है। वह जैसा कि वह स्थानीय गुजराती हिंदी परंपरा में सुझाव देते हैं, नाम ही आपको यह विश्वास दिलाने के लिए पर्याप्त है कि यह कुछ अलग होगा और जानकी वाला पोस्टर उस संदेह की पुष्टि करता है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है। इतना कहना काफ़ी होगा कि फिल्म लगभग दो घंटे लंबी है और हमें रोमांचित करने में कोई समय बर्बाद नहीं करती। फिल्म कहानी के निर्माण के साथ शुरू होती है, फिर हमें पात्रों से परिचित किया कराया जाता है, विशेष रूप से आर्या से, और जैसे जैसे यह सब कुछ आगे बढ़ता है, ठीक है, इसे हज़ार गुना बढ़ा दिया जाता है। फिल्म में मनोवैज्ञानिक तत्व का बहुत अच्छे से इस्तेमाल किया गया है और यह आपको लगातार अनुमान लगाने पर मजबूर कर देता है। लेखन अद्भुत है और पटकथा के साथ साथ छायांकन आपको स्क्रीन से बांधे रखता है। फिल्म में कोई संगीत नहीं है, इसलिए अंत में आपको पूरे दो घंटे का मनोरंजन मिलता है क्योंकि आपका दिल नहीं टूटा है। मनोवैज्ञानिक हॉरर का बहुत बड़ा प्रशंसक होने के नाते इसे देखना एक परम आनंददायक था। अभिनय शानदार और समय का पाबंद है। जानकी बेदीवाला ने हेतु कनोडिया और हितेन कुमार के साथ शानदार काम किया है। हालांकि बाद वाले दो को किसी परिचय की आवश्यकता नहीं है क्योंकि वे हॉलीवुड के सुपरस्टार हैं। गुजराती फिल्मों की मुख्यधारा में उनके प्रवेश ने उन्हें और हमें शानदार प्रदर्शन से अच्छी तरह लाभान्वित किया है। कुछ घटनाएं अपनी कहानी खुद लिखती हैं और कई बार ये कहानियाँ इतनी रोमांचक, इतनी असामान्य होती हैं कि उन पर तब तक यकीन नहीं होता जब तक इंसान इन्हें अपनी आँखों से ना देख ले। कभी कभी हमारा ऐसी शक्तियों से वास्ता पड़ता है जो खुद की समझ से भी परे होती हैं। कई बार ये शक्तियाँ बुरी ज़रूर होती हैं, पर फिर भी इंसान अपनी हिम्मत और समझ से इन पर अक्सर जीत हासिल कर लेता है। इस दुनिया में रातों का बावजूद इसी वजह से है कि उनका सफ़र अगली सुबह उजालों की बाहों में जाकर ही ख़त्म होगा। शक्तियाँ इस संसार में सकारात्मक और नकारात्मक सदा से हो रही हैं। हम इंसानों पर जब भी नकारात्मक शक्तियाँ हावी होने लगती हैं, तब अधिकांश अध्यात्म की ओर चलते हैं। यदि वे भूत प्रेत और सुवासनाओं से भरी हों, तब हम सकारात्मक यानी ईश्वर की शरण में जाते हैं। इस फिल्म का सार भी यही है। हिमाचल के एक गांव परागपुर में एक के बाद एक मर्डर हो रहे हैं। कौन मार रहा है इन्हें, क्यों मार रहा है, क्या कुछ साफ हो पाएगी स्थिति? इन सवालों से यह फिल्म वश दो चार होती हुई आपको तकनीकी तथा अन्य कारणों में वश में करती है। हर कहानी की तरह फिल्म में भी मर्डर की वजह है। एक प्रेमी जोड़ा वहां शादी के बाद अपने घर में रह रहा है। बीबी को रात में अक्सर कुछ अवांछनीय चीज़ें दिखाई और अपने साथ होती हुई महसूस होती हैं। पति इन्हें उसका भ्रम बताता है। एक पत्रकार है जिसने इन भूतों की सच्ची घटनाओं पर किताब भी लिखी है। बाबा है जो भूत प्रेत भगाने का दावा करता है। इधर फिल्म के नायक नायिका रक्षित और आंचल अपनी बढ़िया प्रेम भरी जिंदगी जी रहे हैं। इसके बीच में कोई तीसरा व्यक्ति आ गया है जो आंचल को हर कीमत पर अपनी दुनिया का हिस्सा नहीं बनाना चाहता। कौन है वह और इसके इरादे क्या हैं? ऐसे ही कुछ रहस्यों को दर्शकों के लिए अनसुलझा रखा गया है, जिसमें यह अतृप्त आत्मा जो आम इंसानों की तरह वासनाओं से भरी है। विकास बहल के डायरेक्शन में बनी शैतान का ये रोंगटे खड़े कर देने वाला डायलॉग सुनकर आप समझ ही गए होंगे कि ये फिल्म हॉरर के साथ साथ काफ़ी एक्साइटिंग भी होने वाली है। फिल्म का टीजर 25 जनवरी को रिलीज हो गया है, जिसे देखते ही आपके दिमाग के पुर्जे हिल जाएंगे, आपका सिर चकराने लगेगा और आप भी ये बोल पड़ेंगे कि ये फिल्म तो बाजा फाड़ है बॉस। फिल्म में Ajay devgan और ज्योतिका लीड रोल में हैं, तो वही दर्शकों को दांतों तले उंगलियां दबाने पर मजबूर करने के लिए आर माधवन आएंगे। ये अपकमिंग फिल्म 8 मार्च 2024 को सिनेमाघरों में दहशत फैलाने आ रही है। वह इसके टीजर को शेयर करते हुए Ajay devgan ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि वो पूछेगा, एक खेल है, खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Shaitaan एक मिनट इकतीस सेकंड का टीजर है, आपको तंत्र मंत्र की दुनिया में ले जाएगा, जिसमें Ajay devgan और ज्योतिका काफ़ी डरे सहमे नजर आ रहे हैं। वही आर माधवन विलन का किरदार निभा रहे हैं। टीजर की शुरुआत इसके डरावने डायलॉग से होती है और टीजर के आखिर में यह डरावनी हंसी हंसते और आपको फुल ऑन गूस बम्स देने वाले हैं। टीजर को देखकर मालूम पड़ता है कि यह फिल्म काला जादू यानी ब्लैक मैजिक पर आधारित है। बता दें कि शैतान साल 2023 में रिलीज हुई Gujarati Film वश का रीमेक है, जिसका डायरेक्शन कृष्णदेव याज्ञिक ने किया है। फिल्म शैतान की खास बात यह है कि लीड एक्ट्रेस ज्योतिका पूरे 20 साल बाद पर्दे पर वापसी करेंगी। शैतान के बाद एक्टर Ajay devgan की लगातार फिल्में लाइन अप में हैं। इसमें सिंघम अगेन, रेड टू और मैदान शामिल है। Ajay devgan, R Madhavan और ज्योतिका की फिल्म शैतान का टीजर आखिरकार रिलीज हो गया है। ये फिल्म 8 मार्च को सिनेमाघरों में आने के लिए तैयार है।
इस फिल्म में ज्योतिका पूरे 20 साल के लंबे अंतराल के बाद हिंदी सिनेमा में वापसी करेंगी। 25 जनवरी को शैतान के मेकर्स ने आखिरकार Ajay devgan, माधवन और ज्योतिका की फिल्म का टीजर रिलीज कर दिया। सोशल मीडिया पर इसके कैप्शन में लिखा, वो पूछेगा तुमसे एक खेल है खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Teaser शुरू होते ही आर माधवन का वॉइस ओवर सुनाई देता है। कहते हैं यह पूरी दुनिया बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, भय का मीठा प्याला मैं, मालिक हूँ मैं नौ लोगों का, जहर भी मैं दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से देखता एक खामोश गवाह भी मैं। मैं रात हूँ, मैं शाम हूँ, मैं तमाम हूँ, मैं बनाता हूँ, मैं बिगाड़ता हूँ, समेटता हूँ, मरोड़ता हूँ। लोग कहते हैं कि मैं किसी को नहीं छोड़ता। एक खेल है खेलोगे, एक खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ मेरे बहकावे में मत आना। इससे पहले इसका फर्स्ट लुक पोस्टर आउट हुआ था। इसमें Ajay devgan, आर माधवन और ज्योतिका को विकराल रूप में दिखाया गया था। विकास बहल के डायरेक्शन में बनी फिल्म का टीजर बेहद खौफनाक लग रहा है। Ajay devgan ने इंस्टाग्राम पर फर्स्ट लुक पोस्टर शेयर किया है। शैतान से एक्ट्रेस जानकी बोदीवाला भी बॉलीवुड में डेब्यू करेंगी। Jio studios, Ajay Devgn, F films और पैनोरमा स्टूडियो इंटरनेशनल की यह फिल्म Ajay devgan, Jyoti Deshpande, कुमार मंगत पाठक और abhishek pathak की बनाई है और विकास बहल ने इसे डायरेक्ट किया है। टीजर देखने के बाद माधवन के फैंस बहुत एक्साइटेड हो गए हैं। comment सेक्शन उनकी तारीफों से भर गया है। अजय फिलहाल रेड टू की शूटिंग कर रहे हैं। फिल्म में नितेश देशमुख खलनायक की भूमिका में हैं। इसके अलावा उन्होंने आधिकारिक तौर पर कॉप यूनिवर्स की पांचवीं किस्त और सिंघम रिटर्न्स के बहुप्रतीक्षित सीक्वल सिंघम अगेन की घोषणा की है, जो 2024 को रिलीज होगी। कुछ फिल्में ऐसी होती हैं जिनकी कास्टिंग से ही फिल्म फैंस में एक्साइटमेंट बढ़ जाती है। डायरेक्टर विकास बहल की शैतान भी ऐसी ही फिल्म है। Ajay devgan, Jyotika और आर माधवन जैसे तीन धुरंधर एक्टर्स का एक साथ आना ही इस बात का इशारा था कि शैतान की कहानी बहुत वजनदार होने वाली है। अब इस फिल्म का टीजर आ गया है। Supernatural थ्रिलर शैतान की पहली झलक देखने के बाद ही फिल्म देखने के जिज्ञासा हिलोरे मारने लगेगी। माधवन नेगेटिव रोल में नजर आ रहे हैं। टीजर के आधे से ज़्यादा हिस्से में माधवन की सिर्फ आवाज़ सुनाई देती है और उनका अंदाज ही एक सुपरनेचुरल माहौल बना देता है। शैतान के टीजर में माधवन बोल रहे हैं, कहते हैं कि ये दुनिया पूरी बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, बहकावे का प्याला मैं, तंत्र से लेकर श्लोक का मालिक हूँ मैं नौ लोकों का, जहर भी मैं दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से सब कुछ देखता एक खामोश गवाह भी मैं। शैतान के टीजर में Ajay devgan माधवन के नरेशन के साथ स्क्रीन पर जो इमेज नजर आती है, उनमें शैतान के स्केच, तंत्र सिद्धि के अनुष्ठान की तैयारी का सामना और वुड डॉल्स नजर आती हैं। काले जादू से जुड़ी ये सारी चीज़ें जो माहौल बनाती हैं, उसमें आगे Ajay devgan और ज्योतिका के चेहरे की बस एक झलक मिलती है। दोनों के चेहरे पर भयानक खौफ पसरा हुआ है। शैतान के टीजर में ज्योतिका माधवन की आवाज़ में नरेशन आगे बढ़ाता है, एक खेल खेलोगे, इस खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ, मेरे बहकावे में मत आना। अंत में माधवन के आधे चेहरे का क्लोजअप, जो कि डर की लहर दौड़ा देने वाली हंसी हंसते नजर आते हैं। डायरेक्टर विकास बहल की Supernatural thriller Shaitaan 8 मार्च को थिएटर्स में रिलीज हो रही है। इस फिल्म को दृश्यम बनाने वाले मेकर्स ही लेकर आ रहे हैं, जहां अजय शैतान में अपने रेगुलर मसाला किरदारों से अलग अंदाज में दिखेंगे, वहीं ज्योतिका लंबे समय बाद हिंदी फिल्मों में वापसी कर रही हैं। इस बीच उन्होंने साउथ में जमकर काम किया है। माधवन खुद अच्छे खासे गैप के बाद हिंदी फिल्म में काम कर रहे हैं और उन्हें देखकर ही लग रहा है कि वो एक और यादगार परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। Ajay devgan की Shaitaan film Gujarati film Vash का रीमेक है। तो आइए जानते हैं कि ये फिल्म कैसी है। फिल्म एक परिवार की कहानी है, विशेष रूप से बेटी आर्या की, जो 20 साल की है, जो जादू के जादू में पड़ जाती है या किसी आदमी के जादू में आ जाती है। पूरी फिल्म उस पल के इर्द गिर्द घूमती है जब वह जादू के जादू में आती है। वह वश में हो जाता है और अपने इरादों को सुलझाना शुरू कर देता है कि यह आदमी किस तरह से प्रतिक्रिया करता है और इस इसी बारे में फिल्म है। यदि आप अलौकिक हॉरर के प्रशंसक हैं या सिर्फ एक बेहतरीन सिनेमाई अनुभव की तलाश में हैं तो यह फिल्म देखने लायक है। कृष्णदेव याज्ञिक रहस्य और मोड़ से भरा एक शक्तिशाली मनोवैज्ञानिक नाटक प्रस्तुत करते हैं। आर्थो एक पारिवारिक व्यक्ति है जो पायलट के रूप में काम करता है और जब वह घर पर होता है तो चार लोगों का पूरा परिवार, वह, उसकी पत्नी, उसका सबसे छोटा बेटा और उसकी बेटी आर्या परिवार के फार्म पर जाते हैं और आनंद लेने की योजना बनाकर कुछ दिन बिताते हैं। खेत के रास्ते में परिवार एक ढाबे पर दोपहर के भोजन के लिए रुकता है, जहां उनकी मुलाकात प्रताप नाम के एक व्यक्ति से होती है, जो पहले तो कुछ मिलनसार लगता है, लेकिन खेत में उसके अचानक आगमन से आर्या के बाद परिवार क्रोधित हो जाता है। उसकी बेटी की खोज उसे परेशान कर देती है। उथल पुथल इस आदमी के जादू के तहत और वह जो भी कहता है उसका पालन करता है और इस तरह खेल शुरू होता है। उस आदमी का केवल एक ही लक्ष्य है, आर्या को परिवार में हमेशा के लिए दूर ले जाना, और वह बस इतना चाहता है कि परिवार स्वेच्छा से उसके साथ रहे, क्योंकि वह उन पर लगातार अत्याचार करना शुरू कर देता है। आर्या को काम करने के लिए मजबूर करता है, आपको मजबूर करता है कि परिवार प्रताड़ना का शिकार हो जाता है और अंत में क्या हो जाता है, ये फिल्म उसी के बारे में है। फिल्म की शुरुआत निर्देशक की चेतावनी से होती है कि यह फिल्म कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है और गर्भवती महिलाओं या दिल की समस्याओं वाले लोगों को इसे देखने से बचना चाहिए, जो इस फिल्म के लिए काफ़ी ठीक है। वह जैसा कि वह स्थानीय गुजराती हिंदी परंपरा में सुझाव देते हैं, नाम ही आपको यह विश्वास दिलाने के लिए पर्याप्त है कि यह कुछ अलग होगा और जानकी वाला पोस्टर उस संदेह की पुष्टि करता है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है। इतना कहना काफ़ी होगा कि फिल्म लगभग दो घंटे लंबी है और हमें रोमांचित करने में कोई समय बर्बाद नहीं करती।
फिल्म कहानी के निर्माण के साथ शुरू होती है, फिर हमें पात्रों से परिचित किया कराया जाता है, विशेष रूप से आर्या से, और जैसे जैसे यह सब कुछ आगे बढ़ता है, ठीक है, इसे हजार गुना बढ़ा दिया जाता है। फिल्म में मनोवैज्ञानिक तत्व का बहुत अच्छे से इस्तेमाल किया गया है और यह आपको लगातार अनुमान लगाने पर मजबूर कर देता है। लेखन अद्भुत है और पटकथा के साथ साथ छायांकन आपको स्क्रीन से बांधे रखता है। फिल्म में कोई संगीत नहीं है, इसलिए अंत में आपको पूरे दो घंटे का मनोरंजन मिलता है क्योंकि आपका दिल नहीं टूटा है। मनोवैज्ञानिक हॉरर का बहुत बड़ा प्रशंसक होने के नाते इसे देखना एक परम आनंददायक था। अभिनय शानदार और समय का पाबंद है। जानकी बेदीवाला ने हेतु कनोडिया और हितेन कुमार के साथ शानदार काम किया है। हालांकि बाद वाले दो को किसी परिचय की आवश्यकता नहीं है क्योंकि वे हॉलीवुड के सुपरस्टार हैं। गुजराती फिल्मों की मुख्यधारा में उनके प्रवेश ने उन्हें और हमें शानदार प्रदर्शन से अच्छी तरह लाभान्वित किया है। कुछ घटनाएं अपनी कहानी खुद लिखती हैं और कई बार ये कहानियाँ इतनी रोमांचक, इतनी असामान्य होती हैं कि उन पर तब तक यकीन नहीं होता जब तक इंसान इन्हें अपनी आंखों से ना देख ले। कभी कभी हमारा ऐसी शक्तियों से वास्ता पड़ता है जो खुद की समझ से भी परे होती हैं। कई बार ये शक्तियाँ बुरी ज़रूर होती हैं, पर फिर भी इंसान अपनी हिम्मत और समझ से इन पर अक्सर जीत हासिल कर लेता है। इस दुनिया में रातों का बावजूद इसी वजह से है कि उनका सफ़र अगली सुबह उजालों की बाहों में जाकर ही ख़त्म होगा। शक्तियाँ इस संसार में सकारात्मक और नकारात्मक सदा से हो रही हैं। हम इंसानों पर जब भी नकारात्मक शक्तियाँ हावी होने लगती हैं तब अधिकांश अध्यात्म की ओर चलते हैं। यदि वे भूत प्रेत और सुवासनाओं से भरी हों तब हम सकारात्मक यानी ईश्वर की शरण में जाते हैं। इस फिल्म का सार भी यही है। हिमाचल के एक गांव परागपुर में एक के बाद एक मर्डर हो रहे हैं। कौन मार रहा है इन्हें, क्यों मार रहा है, क्या कुछ साफ हो पाएगी स्थिति? इन सवालों से यह फिल्म वश दो चार होती हुई आपको तकनीकी तथा अन्य कारणों में वश में करती है। हर कहानी की तरह फिल्म में भी मर्डर की वजह है। एक प्रेमी जोड़ा वहां शादी के बाद अपने घर में रह रहा है। बीबी को रात में अक्सर कुछ अवांछनीय चीज़ें दिखाई और अपने साथ होती हुई महसूस होती हैं। पति इन्हें उसका भ्रम बताता है। एक पत्रकार है जिसने इन भूतों की सच्ची घटनाओं पर किताब भी लिखी है। बाबा है जो भूत प्रेत भगाने का दावा करता है। इधर फिल्म के नायक नायिका रक्षित और आंचल अपनी बढ़िया प्रेम भरी जिंदगी जी रहे हैं। इसके बीच में कोई तीसरा व्यक्ति आ गया है जो आंचल को हर कीमत पर अपनी दुनिया का हिस्सा नहीं बनाना चाहता। कौन है वह और इसके इरादे क्या हैं? ऐसे ही कुछ रहस्यों को दर्शकों के लिए अनसुलझा रखा गया है, जिसमें यह अतृप्त आत्मा जो आम इंसानों की तरह वासनाओं से भरी है। विकास बहल के डायरेक्शन में बनी शैतान का ये रोंगटे खड़े कर देने वाला डायलॉग सुनकर आप समझ ही गए होंगे कि ये फिल्म हॉरर के साथ साथ काफ़ी एक्साइटिंग भी होने वाली है। फिल्म का टीजर 25 जनवरी को रिलीज हो गया है, जिसे देखते ही आपके दिमाग के पुर्जे हिल जाएंगे, आपका सिर चकराने लगेगा और आप भी ये बोल पड़ेंगे कि ये फिल्म तो बाजा फाड़ है बॉस। फिल्म में Ajay devgan और ज्योतिका लीड रोल में हैं, तो वही दर्शकों को दांतों तले उंगलियां दबाने पर मजबूर करने के लिए आर माधवन आएंगे। ये अपकमिंग फिल्म 8 मार्च 2024 को सिनेमाघरों में दहशत फैलाने आ रही है। वह इसके टीजर को शेयर करते हुए Ajay devgan ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि वो पूछेगा एक खेल है खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Shaitaan एक मिनट इकतीस सेकंड का टीजर है, आपको तंत्र मंत्र की दुनिया में ले जाएगा, जिसमें Ajay devgan और ज्योतिका काफ़ी डरे सहमे नजर आ रहे हैं। वहीं आर माधवन विलन का किरदार निभा रहे हैं। टीजर की शुरुआत इसके डरावने डायलॉग से होती है और टीजर के आखिर में यह डरावनी हंसी हंसते और आपको फुल ऑन गूस बम्स देने वाले हैं। टीजर को देखकर मालूम पड़ता है कि यह फिल्म काला जादू यानी ब्लैक मैजिक पर आधारित है। बता दें कि शैतान साल 2023 में रिलीज हुई Gujarati Film वश का रीमेक है, जिसका डायरेक्शन कृष्णदेव याग्निक ने किया है। फिल्म शैतान की खास बात यह है कि लीड एक्ट्रेस ज्योतिका पूरे 20 साल बाद पर्दे पर वापसी करेंगी। शैतान के बाद एक्टर Ajay devgan की लगातार फिल्में लाइन अप में हैं। इसमें सिंघम अगेन, रेड टू और मैदान शामिल है। Ajay devgan, आर माधवन और ज्योतिका की फिल्म शैतान का टीजर आखिरकार रिलीज हो गया है। यह फिल्म 8 मार्च को सिनेमाघरों में आने के लिए तैयार है। इस फिल्म में ज्योतिका पूरे 20 साल के लंबे अंतराल के बाद हिंदी सिनेमा में वापसी करेंगी। 25 जनवरी को शैतान के मेकर्स ने आखिरकार Ajay devgan, Madhavan और ज्योतिका की फिल्म का टीजर रिलीज कर दिया। सोशल मीडिया पर इसके कैप्शन में लिखा, वो पूछेगा तुमसे एक खेल है खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Teaser शुरू होते ही आर माधवन का वॉइस ओवर सुनाई देता है। कहते हैं पूरी दुनिया बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, भय का मीठा प्याला मैं, मालिक हूँ मैं नौ लोगों का, जहर भी मैं दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से देखता एक खामोश गवाह भी मैं। मैं रात हूँ, मैं शाम हूँ, मैं तमाम हूँ, मैं बनाता हूँ, मैं बिगाड़ता हूँ, समेटता हूँ, मरोड़ता हूँ। लोग कहते हैं कि मैं किसी को नहीं छोड़ता। एक खेल है खेलोगे, एक खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ मेरे बहकावे में मत आना। इससे पहले इसका फर्स्ट लुक पोस्टर आउट हुआ था। इसमें Ajay devgan, आर माधवन और ज्योतिका को विकराल रूप में दिखाया गया था। Vikash Bahl के डायरेक्शन में बनी फिल्म का टीजर बेहद खौफनाक लग रहा है। Ajay devgan ने इंस्टाग्राम पर फर्स्ट लुक पोस्टर शेयर किया है। शैतान से एक्ट्रेस जानकी बोदीवाला भी बॉलीवुड में डेब्यू करेंगी। Jio studios, Ajay devgan, F films और पैनोरमा स्टूडियो इंटरनेशनल की यह फिल्म Ajay devgan, Jyoti Deshpande, Kumar Mangat Pathak और abhishek pathak की बनाई है और Vikash Bahl ने इसे डायरेक्ट किया है। टीजर देखने के बाद माधवन के फैंस बहुत एक्साइटेड हो गए हैं। comment सेक्शन उनकी तारीफों से भर गया है। अजय फिलहाल रेड टू की शूटिंग कर रहे हैं। फिल्म में नितेश देशमुख खलनायक की भूमिका में हैं। इसके अलावा उन्होंने आधिकारिक तौर पर कॉप यूनिवर्स की पांचवीं किस्त और सिंघम रिटर्न्स के बहुप्रतीक्षित सीक्वल सिंघम अगेन की घोषणा की है, जो 2024 को रिलीज होगी। कुछ फिल्में ऐसी होती हैं जिनकी कास्टिंग से ही फिल्म फैंस में एक्साइटमेंट बढ़ जाती है। डायरेक्टर Vikash Bahl की शैतान भी ऐसी ही फिल्म है।
Ajay devgan, Jyotika और आर माधवन जैसे तीन धुरंधर एक्टर्स का एक साथ आना ही इस बात का इशारा था कि शैतान की कहानी बहुत वजनदार होने वाली है। अब इस फिल्म का टीजर आ गया है। Supernatural थ्रिलर शैतान की पहली झलक देखने के बाद ही फिल्म देखने के जिज्ञासा हिलोरे मारने लगेगी। माधवन नेगेटिव रोल में नजर आ रहे हैं। टीजर के आधे से ज़्यादा हिस्से में माधवन की सिर्फ आवाज़ सुनाई देती है और उनका अंदाज ही एक सुपर नेचुरल माहौल बना देता है। शैतान के टीजर में माधवन बोल रहे हैं, कहते हैं कि ये दुनिया पूरी बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, बहकावे का प्याला मैं, तंत्र से लेकर श्लोक का मालिक हूँ मैं नौ लोकों का। जहर भी मैं, दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से सब कुछ देखता एक खामोश गवाह भी मैं। शैतान के टीजर में Ajay devgan माधवन के नरेशन के साथ स्क्रीन पर जो इमेज नजर आती है, उनमें शैतान के स्केच, तंत्र सिद्धि के अनुष्ठान की तैयारी का सामना और वुड डॉल्स नजर आती हैं। काले जादू से जुड़ी ये सारी चीज़ें जो माहौल बनाती हैं, उसमें आगे Ajay devgan और ज्योतिका के चेहरे की बस एक झलक मिलती है। दोनों के चेहरे पर भयानक खौफ पसरा हुआ है। शैतान के टीजर में ज्योतिका माधवन की आवाज़ में नरेशन आगे बढ़ाता है, एक खेल खेलोगे, इस खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ, मेरे बहकावे में मत आना। अंत में माधवन के आधे चेहरे का क्लोजअप, जो कि डर की लहर दौड़ा देने वाली हंसी हंसते नजर आते हैं। डायरेक्टर विकास बहल की Supernatural थ्रिलर शैतान 8 मार्च को थिएटर्स में रिलीज हो रही है। इस फिल्म को दृश्यम बनाने वाले मेकर्स ही लेकर आ रहे हैं। जहां अजय शैतान में अपने रेगुलर मसाला किरदारों से अलग अंदाज में दिखेंगे, वहीं ज्योतिका लंबे समय बाद हिंदी फिल्मों में वापसी कर रही हैं। इस बीच उन्होंने साउथ में जमकर काम किया है। माधवन खुद अच्छे खासे गैप के बाद हिंदी फिल्म में काम कर रहे हैं और उन्हें देखकर ही लग रहा है कि वो एक और यादगार परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। Ajay devgan की Shaitaan film Gujarati film Vash का रीमेक है। तो आइए जानते हैं कि ये फिल्म कैसी है। फिल्म एक परिवार की कहानी है, विशेष रूप से बेटी आर्या की, जो 20 साल की है, जो जादू के जादू में पड़ जाती है या किसी आदमी के जादू में आ जाती है। पूरी फिल्म उस पल के इर्द गिर्द घूमती है जब वह जादू के जादू में आती है। वह वश में हो जाता है और अपने इरादों को सुलझाना शुरू कर देता है कि यह आदमी किस तरह से प्रतिक्रिया करता है और इस इसी बारे में फिल्म है। यदि आप अलौकिक हॉरर के प्रशंसक हैं या सिर्फ एक बेहतरीन सिनेमाई अनुभव की तलाश में हैं तो यह फिल्म देखने लायक है। कृष्णदेव याज्ञिक रहस्य और मोड़ से भरा एक शक्तिशाली मनोवैज्ञानिक नाटक प्रस्तुत करते हैं। आर्थो एक पारिवारिक व्यक्ति है जो पायलट के रूप में काम करता है और जब वह घर पर होता है तो चार लोगों का पूरा परिवार, वह, उसकी पत्नी, उसका सबसे छोटा बेटा और उसकी बेटी आर्या परिवार के फार्म पर जाते हैं और आनंद लेने की योजना बनाकर कुछ दिन बिताते हैं। खेत के रास्ते में परिवार एक ढाबे पर दोपहर के भोजन के लिए रुकता है।
जहां उनकी मुलाकात प्रताप नाम के एक व्यक्ति से होती है, जो पहले तो कुछ मिलनसार लगता है, लेकिन खेत में उसके अचानक आगमन से आर्या के बाद परिवार क्रोधित हो जाता है। उसकी बेटी की खोज उसे परेशान कर देती है। उथल पुथल इस आदमी के जादू के तहत और वह जो भी कहता है उसका पालन करता है और इस तरह खेल शुरू होता है। उस आदमी का केवल एक ही लक्ष्य है, आर्या को परिवार में हमेशा के लिए दूर ले जाना, और वह बस इतना चाहता है कि परिवार स्वेच्छा से उसके साथ रहे, क्योंकि वह उन पर लगातार अत्याचार करना शुरू कर देता है। आर्या को काम करने के लिए मजबूर करता है, आपको मजबूर करता है कि परिवार प्रताड़ना का शिकार हो जाता है और अंत में क्या हो जाता है, ये फिल्म उसी के बारे में है। फिल्म की शुरुआत निर्देशक की चेतावनी से होती है कि यह फिल्म कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है और गर्भवती महिलाओं या दिल की समस्याओं वाले लोगों को इसे देखने से बचना चाहिए, जो इस फिल्म के लिए काफ़ी ठीक है। वह जैसा कि वह स्थानीय गुजराती हिंदी परंपरा में सुझाव देते हैं, नाम ही आपको यह विश्वास दिलाने के लिए पर्याप्त है कि यह कुछ अलग होगा और जानकी वाला पोस्टर उस संदेह की पुष्टि करता है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है। इतना कहना काफ़ी होगा कि फिल्म लगभग दो घंटे लंबी है और हमें रोमांचित करने में कोई समय बर्बाद नहीं करती। फिल्म कहानी के निर्माण के साथ शुरू होती है, फिर हमें पात्रों से परिचित किया कराया जाता है, विशेष रूप से आर्या से, और जैसे जैसे यह सब कुछ आगे बढ़ता है, ठीक है, इसे हज़ार गुना बढ़ा दिया जाता है। फिल्म में मनोवैज्ञानिक तत्व का बहुत अच्छे से इस्तेमाल किया गया है और यह आपको लगातार अनुमान लगाने पर मजबूर कर देता है। लेखन अद्भुत है और पटकथा के साथ साथ छायांकन आपको स्क्रीन से बांधे रखता है। फिल्म में कोई संगीत नहीं है, इसलिए अंत में आपको पूरे दो घंटे का मनोरंजन मिलता है, क्योंकि आपका दिल नहीं टूटा है। मनोवैज्ञानिक हॉरर का बहुत बड़ा प्रशंसक होने के नाते इसे देखना एक परम आनंददायक था। अभिनय शानदार और समय का पाबंद है। जानकी बेदीवाला ने हेतु कनोडिया और हितेन कुमार के साथ शानदार काम किया है। हालांकि बाद वाले दो को किसी परिचय की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि वे हॉलीवुड के सुपरस्टार हैं। गुजराती फिल्मों की मुख्यधारा में उनके प्रवेश ने उन्हें और हमें शानदार प्रदर्शन से अच्छी तरह लाभान्वित किया है। कुछ घटनाएं अपनी कहानी खुद लिखती हैं और कई बार ये कहानियाँ इतनी रोमांचक, इतनी असामान्य होती हैं कि उन पर तब तक यकीन नहीं होता जब तक इंसान इन्हें अपनी आंखों से ना देख ले। कभी कभी हमारा ऐसी शक्तियों से वास्ता पड़ता है जो खुद की समझ से भी परे होती हैं। कई बार ये शक्तियाँ बुरी ज़रूर होती हैं, पर फिर भी इंसान अपनी हिम्मत और समझ से इन पर अक्सर जीत हासिल कर लेता है। इस दुनिया में रातों का बावजूद इसी वजह से है कि उनका सफ़र अगली सुबह उजालों की बाहों में जाकर ही ख़त्म होगा। शक्तियाँ इस संसार में सकारात्मक और नकारात्मक सदा से हो रही हैं। हम इंसानों पर जब भी नकारात्मक शक्तियाँ हावी होने लगती हैं, तब अधिकांश अध्यात्म की ओर चलते हैं। यदि वे भूत प्रेत और सुवासनाओं से भरी हों, तब हम सकारात्मक यानी ईश्वर की शरण में जाते हैं। इस फिल्म का सार भी यही है। हिमाचल के एक गांव परागपुर में एक के बाद एक मर्डर हो रहे हैं। कौन मार रहा है इन्हें, क्यों मार रहा है, क्या कुछ साफ हो पाएगी स्थिति? इन सवालों से यह फिल्म वश दो चार होती हुई आपको तकनीकी तथा अन्य कारणों में वश में करती है। हर कहानी की तरह फिल्म में भी मर्डर की वजह है। एक प्रेमी जोड़ा वहां शादी के बाद अपने घर में रह रहा है। बीबी को रात में अक्सर कुछ अवांछनीय चीजें दिखाई और अपने साथ होती हुई महसूस होती हैं। पति इन्हें उसका भ्रम बताता है। एक पत्रकार है जिसने इन भूतों की सच्ची घटनाओं पर किताब भी लिखी है। बाबा है जो भूत प्रेत भगाने का दावा करता है। इधर फिल्म के नायक नायिका रक्षित और आंचल अपनी बढ़िया प्रेम भरी जिंदगी जी रहे हैं। इसके बीच में कोई तीसरा व्यक्ति आ गया है जो आंचल को हर कीमत पर अपनी दुनिया का हिस्सा नहीं बनाना चाहता। कौन है वह और इसके इरादे क्या हैं? ऐसे ही कुछ रहस्यों को दर्शकों के लिए अनसुलझा रखा गया है, जिसमें यह अतृप्त आत्मा जो आम इंसानों की तरह वासनाओं से भरी है। विकास बहल के डायरेक्शन में बनी शैतान का ये रोंगटे खड़े कर देने वाला डायलॉग सुनकर आप समझ ही गए होंगे कि ये फिल्म हॉरर के साथ साथ काफ़ी एक्साइटिंग भी होने वाली है। फिल्म का टीजर 25 जनवरी को रिलीज हो गया है, जिसे देखते ही आपके दिमाग के पुर्जे हिल जाएंगे, आपका सिर चकराने लगेगा और आप भी ये बोल पड़ेंगे कि ये फिल्म तो बाजा फाड़ है बॉस। फिल्म में Ajay devgan और ज्योतिका लीड रोल में हैं, तो वही दर्शकों को दांतों तले उंगलियां दबाने पर मजबूर करने के लिए आर माधवन आएंगे। ये अपकमिंग फिल्म 8 मार्च 2024 को सिनेमाघरों में दहशत फैलाने आ रही है। वह इसके टीजर को शेयर करते हुए Ajay devgan ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि वो पूछेगा एक खेल है खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Shaitaan एक मिनट इकतीस सेकंड का टीजर है, आपको तंत्र मंत्र की दुनिया में ले जाएगा, जिसमें Ajay devgan और ज्योतिका काफ़ी डरे सहमे नजर आ रहे हैं। वही आर माधवन विलन का किरदार निभा रहे हैं। टीजर की शुरुआत इसके डरावने डायलॉग से होती है और टीजर के आखिर में यह डरावनी हंसी हंसते और आपको फुल ऑन गूस बम्स देने वाले हैं। टीजर को देखकर मालूम पड़ता है कि यह फिल्म काला जादू यानी ब्लैक मैजिक पर आधारित है। बता दें कि शैतान साल 2023 में रिलीज हुई Gujarati Film वश का रीमेक है, जिसका डायरेक्शन कृष्णदेव याग्निक ने किया है। फिल्म शैतान की खास बात यह है कि लीड एक्ट्रेस ज्योतिका पूरे 20 साल बाद पर्दे पर वापसी करेंगी। शैतान के बाद एक्टर Ajay devgan की लगातार फिल्में लाइन अप में हैं। इसमें सिंघम अगेन, रेड टू और मैदान शामिल है। Ajay devgan, आर माधवन और ज्योतिका की फिल्म शैतान का टीजर आखिरकार रिलीज हो गया है। ये फिल्म 8 मार्च को सिनेमाघरों में आने के लिए तैयार है। इस फिल्म में ज्योतिका पूरे 20 साल के लंबे अंतराल के बाद हिंदी सिनेमा में वापसी करेंगी। 25 जनवरी को शैतान के मेकर्स ने आखिरकार Ajay devgan, Madhavan और ज्योतिका की फिल्म का टीजर रिलीज कर दिया। सोशल मीडिया पर इसके कैप्शन में लिखा, वो पूछेगा तुमसे एक खेल है खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Teaser शुरू होते ही आर माधवन का वॉइस ओवर सुनाई देता है। कहते हैं पूरी दुनिया बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, भय का मीठा प्याला मैं, मालिक हूँ मैं नौ लोगों का, जहर भी मैं दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से देखता एक खामोश गवाह भी मैं। मैं रात हूँ, मैं शाम हूँ, मैं तमाम हूँ, मैं बनाता हूँ, मैं बिगाड़ता हूँ, समेटता हूँ, मरोड़ता हूँ। लोग कहते हैं कि मैं किसी को नहीं छोड़ता। एक खेल है खेलोगे, एक खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ, मेरे बहकावे में मत आना। इससे पहले इसका फर्स्ट लुक पोस्टर आउट हुआ था। इसमें Ajay devgan, R Madhavan और ज्योतिका को विकराल रूप में दिखाया गया था। विकास बहल के डायरेक्शन में बनी फिल्म का टीजर बेहद खौफनाक लग रहा है। Ajay devgan ने इंस्टाग्राम पर फर्स्ट लुक पोस्टर शेयर किया है। शैतान से एक्ट्रेस जानकी बोदीवाला भी बॉलीवुड में डेब्यू करेंगी। Jio studios, Ajay Devgn, F films और पैनोरमा स्टूडियो इंटरनेशनल की यह फिल्म Ajay devgan, Jyoti Deshpande, Kumar Mangat pathak और abhishek pathak की बनाई है और विकास बहल ने इसे डायरेक्ट किया है। टीजर देखने के बाद माधवन के फैंस बहुत एक्साइटेड हो गए हैं। comment सेक्शन उनकी तारीफों से भर गया है। अजय फिलहाल रेड टू की शूटिंग कर रहे हैं। फिल्म में नितेश देशमुख खलनायक की भूमिका में हैं। इसके अलावा उन्होंने आधिकारिक तौर पर कॉप यूनिवर्स की पांचवीं किस्त और सिंघम रिटर्न्स के बहुप्रतीक्षित सीक्वल सिंघम अगेन की घोषणा की है, जो 2024 को रिलीज होगी। कुछ फिल्में ऐसी होती हैं जिनकी कास्टिंग से ही फिल्म फैंस में एक्साइटमेंट बढ़ जाती है। डायरेक्टर विकास बहल की शैतान भी ऐसी ही फिल्म है। Ajay devgan, Jyotika और आर माधवन जैसे तीन धुरंधर एक्टर्स का एक साथ आना ही इस बात का इशारा था कि शैतान की कहानी बहुत वजनदार होने वाली है। अब इस फिल्म का टीजर आ गया है। Supernatural थ्रिलर शैतान की पहली झलक देखने के बाद ही फिल्म देखने के जिज्ञासा हिलोरे मारने लगेगी। माधवन नेगेटिव रोल में नजर आ रहे हैं। टीजर के आधे से ज़्यादा हिस्से में माधवन की सिर्फ आवाज़ सुनाई देती है और उनका अंदाज ही एक सुपरनेचुरल माहौल बना देता है। शैतान के टीजर में माधवन बोल रहे हैं, कहते हैं कि ये दुनिया पूरी बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, बहकावे का प्याला मैं, तंत्र से लेकर श्लोक का मालिक हूँ मैं नौ लोकों का। जहर भी मैं, दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से सब कुछ देखता एक खामोश गवाह भी मैं। शैतान के टीजर में Ajay devgan माधवन के नरेशन के साथ स्क्रीन पर जो इमेज नजर आती है, उनमें शैतान के स्केच, तंत्र सिद्धि के अनुष्ठान की तैयारी का सामना और वुड डॉल्स नजर आती हैं। काले जादू से जुड़ी ये सारी चीज़ें जो माहौल बनाती हैं, उसमें आगे Ajay devgan और ज्योतिका के चेहरे की बस एक झलक मिलती है। दोनों के चेहरे पर भयानक खौफ पसरा हुआ है। शैतान के टीजर में ज्योतिका माधवन की आवाज़ में नरेशन आगे बढ़ाता है, एक खेल खेलोगे, इस खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ, मेरे बहकावे में मत आना। अंत में माधवन के आधे चेहरे का क्लोजअप, जो कि डर की लहर दौड़ा देने वाली हंसी हंसते नजर आते हैं। डायरेक्टर विकास बहल की Supernatural थ्रिलर शैतान 8 मार्च को थिएटर्स में रिलीज हो रही है। इस फिल्म को दृश्यम बनाने वाले मेकर्स ही लेकर आ रहे हैं, जहां अजय शैतान में अपने रेगुलर मसाला किरदारों से अलग अंदाज में दिखेंगे, वहीं ज्योतिका लंबे समय बाद हिंदी फिल्मों में वापसी कर रही हैं। इस बीच उन्होंने साउथ में जमकर काम किया है। माधवन खुद अच्छे खासे गैप के बाद हिंदी फिल्म में काम कर रहे हैं और उन्हें देखकर ही लग रहा है कि वो एक और यादगार परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। Ajay devgan की Shaitaan film Gujarati film Vash का रीमेक है। तो आइए जानते हैं कि ये फिल्म कैसी है।
फिल्म एक परिवार की कहानी है, विशेष रूप से बेटी आर्या की, जो 20 साल की है, जो जादू के जादू में पड़ जाती है या किसी आदमी के जादू में आ जाती है। पूरी फिल्म उस पल के इर्द गिर्द घूमती है जब वह जादू के जादू में आती है। वह वश में हो जाता है और अपने इरादों को सुलझाना शुरू कर देता है कि यह आदमी किस तरह से प्रतिक्रिया करता है और इस इसी बारे में फिल्म है। यदि आप अलौकिक हॉरर के प्रशंसक हैं या सिर्फ एक बेहतरीन सिनेमाई अनुभव की तलाश में हैं तो यह फिल्म देखने लायक है। कृष्णदेव याज्ञिक रहस्य और मोड़ से भरा एक शक्तिशाली मनोवैज्ञानिक नाटक प्रस्तुत करते हैं। आर्थो एक पारिवारिक व्यक्ति है जो पायलट के रूप में काम करता है और जब वह घर पर होता है तो चार लोगों का पूरा परिवार, वह, उसकी पत्नी, उसका सबसे छोटा बेटा और उसकी बेटी आर्या परिवार के फार्म पर जाते हैं और आनंद लेने की योजना बनाकर कुछ दिन बिताते हैं। खेत के रास्ते में परिवार एक ढाबे पर दोपहर के भोजन के लिए रुकता है, जहां उनकी मुलाकात प्रताप नाम के एक व्यक्ति से होती है, जो पहले तो कुछ मिलनसार लगता है, लेकिन खेत में उसके अचानक आगमन से आर्या के बाद परिवार क्रोधित हो जाता है। उसकी बेटी की खोज उसे परेशान कर देती है। उथल पुथल इस आदमी के जादू के तहत और वह जो भी कहता है उसका पालन करता है और इस तरह खेल शुरू होता है। उस आदमी का केवल एक ही लक्ष्य है, आर्या को परिवार में हमेशा के लिए दूर ले जाना, और वह बस इतना चाहता है कि परिवार स्वेच्छा से उसके साथ रहे, क्योंकि वह उन पर लगातार अत्याचार करना शुरू कर देता है। आर्या को काम करने के लिए मजबूर करता है, आपको मजबूर करता है कि परिवार प्रताड़ना का शिकार हो जाता है और अंत में क्या हो जाता है, ये फिल्म उसी के बारे में है। फिल्म की शुरुआत निर्देशक की चेतावनी से होती है कि यह फिल्म कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है और गर्भवती महिलाओं या दिल की समस्याओं वाले लोगों को इसे देखने से बचना चाहिए, जो इस फिल्म के लिए काफ़ी ठीक है। वह जैसा कि वह स्थानीय गुजराती हिंदी परंपरा में सुझाव देते हैं, नाम ही आपको यह विश्वास दिलाने के लिए पर्याप्त है कि यह कुछ अलग होगा और जानकी वाला पोस्टर उस संदेह की पुष्टि करता है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है। इतना कहना काफ़ी होगा कि फिल्म लगभग दो घंटे लंबी है और हमें रोमांचित करने में कोई समय बर्बाद नहीं करती। फिल्म कहानी के निर्माण के साथ शुरू होती है, फिर हमें पात्रों से परिचित किया कराया जाता है, विशेष रूप से आर्या से, और जैसे जैसे यह सब कुछ आगे बढ़ता है, ठीक है, इसे हज़ार गुना बढ़ा दिया जाता है। फिल्म में मनोवैज्ञानिक तत्व का बहुत अच्छे से इस्तेमाल किया गया है और यह आपको लगातार अनुमान लगाने पर मजबूर कर देता है। लेखन अद्भुत है और पटकथा के साथ साथ छायांकन आपको स्क्रीन से बांधे रखता है। फिल्म में कोई संगीत नहीं है, इसलिए अंत में आपको पूरे दो घंटे का मनोरंजन मिलता है क्योंकि आपका दिल नहीं टूटा है। मनोवैज्ञानिक हॉरर का बहुत बड़ा प्रशंसक होने के नाते इसे देखना एक परम आनंददायक था। अभिनय शानदार और समय का पाबंद है। जानकी बेदीवाला ने हेतु कनोडिया और हितेन कुमार के साथ शानदार काम किया है। हालाँकि बाद वाले दो को किसी परिचय की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि वे हॉलीवुड के सुपरस्टार हैं। गुजराती फिल्मों की मुख्यधारा में उनके प्रवेश ने उन्हें और हमें शानदार प्रदर्शन से अच्छी तरह लाभान्वित किया है। कुछ घटनाएँ अपनी कहानी खुद लिखती हैं और कई बार ये कहानियाँ इतनी रोमांचक, इतनी असामान्य होती हैं कि उन पर तब तक यकीन नहीं होता जब तक इंसान इन्हें अपनी आँखों से ना देख ले। कभी-कभी हमारा ऐसी शक्तियों से वास्ता पड़ता है जो खुद की समझ से भी परे होती हैं। कई बार ये शक्तियाँ बुरी ज़रूर होती हैं, पर फिर भी इंसान अपनी हिम्मत और समझ से इन पर अक्सर जीत हासिल कर लेता है। इस दुनिया में रातों का बावजूद इसी वजह से है कि उनका सफ़र अगली सुबह उजालों की बाहों में जाकर ही ख़त्म होगा। शक्तियाँ इस संसार में सकारात्मक और नकारात्मक सदा से हो रही हैं। हम इंसानों पर जब भी नकारात्मक शक्तियाँ हावी होने लगती हैं, तब अधिकांश अध्यात्म की ओर चलते हैं। यदि वे भूत प्रेत और वासनाओं से भरी हों, तब हम सकारात्मक यानी ईश्वर की शरण में जाते हैं। इस फिल्म का सार भी यही है। हिमाचल के एक गाँव परागपुर में एक के बाद एक मर्डर हो रहे हैं। कौन मार रहा है इन्हें, क्यों मार रहा है, क्या कुछ साफ हो पाएगी स्थिति? इन सवालों से यह फिल्म वश दो चार होती हुई आपको तकनीकी तथा अन्य कारणों में वश में करती है। हर कहानी की तरह फिल्म में भी मर्डर की वजह है। एक प्रेमी जोड़ा वहाँ शादी के बाद अपने घर में रह रहा है। बीबी को रात में अक्सर कुछ अवांछनीय चीज़ें दिखाई और अपने साथ होती हुई महसूस होती हैं। पति इन्हें उसका भ्रम बताता है। एक पत्रकार है जिसने इन भूतों की सच्ची घटनाओं पर किताब भी लिखी है। बाबा है जो भूत प्रेत भगाने का दावा करता है। इधर फिल्म के नायक नायिका रक्षित और आंचल अपनी बढ़िया प्रेम भरी जिंदगी जी रहे हैं। इसके बीच में कोई तीसरा व्यक्ति आ गया है जो आंचल को हर कीमत पर अपनी दुनिया का हिस्सा नहीं बनाना चाहता। कौन है वह और इसके इरादे क्या हैं? ऐसे ही कुछ रहस्यों को दर्शकों के लिए अनसुलझा रखा गया है, जिसमें यह अतृप्त आत्मा जो आम इंसानों की तरह वासनाओं से भरी है। विकास बहल के डायरेक्शन में बनी शैतान का ये रोंगटे खड़े कर देने वाला डायलॉग सुनकर आप समझ ही गए होंगे कि यह फिल्म हॉरर के साथ साथ काफ़ी एक्साइटिंग भी होने वाली है। फिल्म का टीजर 25 जनवरी को रिलीज हो गया है, जिसे देखते ही आपके दिमाग के पुर्जे हिल जाएँगे, आपका सिर चकराने लगेगा और आप भी ये बोल पड़ेंगे कि ये फिल्म तो बाजा फाड़ है बॉस। फिल्म में Ajay devgan और ज्योतिका लीड रोल में हैं, तो वही दर्शकों को दांतों तले उंगलियाँ दबाने पर मजबूर करने के लिए आर माधवन आएँगे। ये अपकमिंग फिल्म 8 मार्च 2024 को सिनेमाघरों में दहशत फैलाने आ रही है। वह इसके टीजर को शेयर करते हुए Ajay devgan ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि वो पूछेगा, एक खेल है, खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। शैतान टीजर आउट। शैतान एक मिनट इकतीस सेकंड का टीजर है, आपको तंत्र मंत्र की दुनिया में ले जाएगा, जिसमें Ajay devgan और ज्योतिका काफ़ी डरे सहमे नजर आ रहे हैं। वही आर माधवन विलन का किरदार निभा रहे हैं। टीजर की शुरुआत इसके डरावने डायलॉग से होती है और टीजर के आखिर में यह डरावनी हँसी हँसते और आपको फुल ऑन गूस बम्स देने वाले हैं। टीजर को देखकर मालूम पड़ता है कि यह फिल्म काला जादू यानी ब्लैक मैजिक पर आधारित है। बता दें कि शैतान साल 2003 में रिलीज हुई Gujarati Film वश का रीमेक है, जिसका डायरेक्शन कृष्णदेव यज्ञिक ने किया है। फिल्म शैतान की खास बात यह है कि लीड एक्ट्रेस ज्योतिका पूरे 20 साल बाद पर्दे पर वापसी करेंगी। शैतान के बाद एक्टर Ajay devgan की लगातार फिल्में लाइन अप में हैं। इसमें सिंघम अगेन, रेड टू और मैदान शामिल है। Ajay devgan, R Madhavan और ज्योतिका की फिल्म शैतान का टीजर आखिरकार रिलीज हो गया है। यह फिल्म 8 मार्च को सिनेमाघरों में आने के लिए तैयार है। इस फिल्म में ज्योतिका पूरे 20 साल के लंबे अंतराल के बाद हिंदी सिनेमा में वापसी करेंगी। 25 जनवरी को शैतान के मेकर्स ने आखिरकार Ajay devgan, Madhavan और ज्योतिका की फिल्म का टीजर रिलीज कर दिया। सोशल मीडिया पर इसके कैप्शन में लिखा, वो पूछेगा तुमसे एक खेल है खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Teaser शुरू होते ही आर माधवन का वॉइस ओवर सुनाई देता है। कहते हैं यह पूरी दुनिया बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, भय का मीठा प्याला मैं, मालिक हूँ मैं नौ लोगों का, जहर भी मैं दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से देखता एक खामोश गवाह भी मैं। मैं रात हूँ, मैं शाम हूँ, मैं तमाम हूँ, मैं बनाता हूँ, मैं बिगाड़ता हूँ, समेटता हूँ, मरोड़ता हूँ। लोग कहते हैं कि मैं किसी को नहीं छोड़ता। एक खेल है खेलोगे, एक खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ मेरे बहकावे में मत आना। इससे पहले इसका फर्स्ट लुक पोस्टर आउट हुआ था। इसमें Ajay devgan, R Madhavan और ज्योतिका को विकराल रूप में दिखाया गया था। विकास बहल के डायरेक्शन में बनी फिल्म का टीजर बेहद खौफनाक लग रहा है। Ajay devgan ने इंस्टाग्राम पर फर्स्ट लुक पोस्टर शेयर किया है। शैतान से एक्ट्रेस जानकी बोदीवाला भी बॉलीवुड में डेब्यू करेंगी। Jio studios, Ajay devgan, F films और पैनोरमा स्टूडियो इंटरनेशनल की यह फिल्म Ajay devgan, Jyoti Deshpande, Kumar Mangat pathak और abhishek pathak की बनाई है और विकास बहल ने इसे डायरेक्ट किया है। टीजर देखने के बाद माधवन के फैंस बहुत एक्साइटेड हो गए हैं। comment सेक्शन उनकी तारीफों से भर गया है। अजय फिलहाल रेड टू की शूटिंग कर रहे हैं। फिल्म में नितेश देशमुख खलनायक की भूमिका में हैं। इसके अलावा उन्होंने आधिकारिक तौर पर कॉप यूनिवर्स की पांचवीं किस्त और सिंघम रिटर्न्स के बहुप्रतीक्षित सीक्वल सिंघम अगेन की घोषणा की है, जो 2024 को रिलीज होगी। कुछ फिल्में ऐसी होती हैं जिनकी कास्टिंग से ही फिल्म फैंस में एक्साइटमेंट बढ़ जाती है। डायरेक्टर विकास बहल की शैतान भी ऐसी ही फिल्म है। Ajay devgan, Jyotika और आर माधवन जैसे तीन धुरंधर एक्टर्स का एक साथ आना ही इस बात का इशारा था कि शैतान की कहानी बहुत वजनदार होने वाली है। अब इस फिल्म का टीजर आ गया है। Supernatural थ्रिलर शैतान की पहली झलक देखने के बाद ही फिल्म देखने के जिज्ञासा हिलोरे मारने लगेगी। माधवन नेगेटिव रोल में नजर आ रहे हैं। टीजर के आधे से ज़्यादा हिस्से में माधवन की सिर्फ आवाज़ सुनाई देती है और उनका अंदाज ही एक Supernatural माहौल बना देता है। शैतान के टीजर में माधवन बोल रहे हैं, कहते हैं कि ये दुनिया पूरी बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, बहकावे का प्याला मैं, तंत्र से लेकर श्लोक का मालिक हूँ मैं नौ लोकों का, जहर भी मैं दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से सब कुछ देखता एक खामोश गवाह भी मैं।
शैतान के टीजर में Ajay devgan माधवन के नरेशन के साथ स्क्रीन पर जो इमेज नजर आती है, उनमें शैतान के स्केच, तंत्र सिद्धि के अनुष्ठान की तैयारी का सामना और बोर्ड डॉल्स नजर आती हैं। काले जादू से जुड़ी ये सारी चीज़ें जो माहौल बनाती हैं, उसमें आगे Ajay devgan और ज्योतिका के चेहरे की बस एक झलक मिलती है। दोनों के चेहरे पर भयानक खौफ पसरा हुआ है। शैतान के टीजर में ज्योतिका माधवन की आवाज़ में नरेशन आगे बढ़ाता है, एक खेल खेलोगे, इस खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ, मेरे बहकावे में मत आना। अंत में माधवन के आधे चेहरे का क्लोजअप, जो कि डर की लहर दौड़ा देने वाली हंसी हंसते नजर आते हैं। डायरेक्टर विकास बहल की Supernatural Thriller Shaitaan 8 मार्च को थिएटर्स में रिलीज हो रही है। इस फिल्म को दृश्यम बनाने वाले मेकर्स ही लेकर आ रहे हैं, जहां अजय शैतान में अपने रेगुलर मसाला किरदारों से अलग अंदाज में दिखेंगे, वहीं ज्योतिका लंबे समय बाद हिंदी फिल्मों में वापसी कर रही हैं। इस बीच उन्होंने साउथ में जमकर काम किया है। माधवन खुद अच्छे खासे गैप के बाद हिंदी फिल्म में काम कर रहे हैं और उन्हें देखकर ही लग रहा है कि वो एक और यादगार परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। Ajay devgan की Shaitaan film Gujarati film Vash का रीमेक है। तो आइए जानते हैं कि ये फिल्म कैसी है। फिल्म एक परिवार की कहानी है, विशेष रूप से बेटी आर्या की, जो 20 साल की है, जो जादू के जादू में पड़ जाती है या किसी आदमी के जादू में आ जाती है। पूरी फिल्म उस पल के इर्द गिर्द घूमती है जब वह जादू के जादू में आती है। वह वश में हो जाता है और अपने इरादों को सुलझाना शुरू कर देता है कि यह आदमी किस तरह से प्रतिक्रिया करता है और इस इसी बारे में फिल्म है। यदि आप अलौकिक हॉरर के प्रशंसक हैं या सिर्फ एक बेहतरीन सिनेमाई अनुभव की तलाश में हैं तो यह फिल्म देखने लायक है। कृष्णदेव याज्ञिक रहस्य और मोड़ से भरा एक शक्तिशाली मनोवैज्ञानिक नाटक प्रस्तुत करते हैं। आर्थो एक पारिवारिक व्यक्ति है जो पायलट के रूप में काम करता है और जब वह घर पर होता है तो चार लोगों का पूरा परिवार, वह, उसकी पत्नी, उसका सबसे छोटा बेटा और उसकी बेटी आर्या परिवार के फार्म पर जाते हैं और आनंद लेने की योजना बनाकर कुछ दिन बिताते हैं। खेत के रास्ते में परिवार एक ढाबे पर दोपहर के भोजन के लिए रुकता है, जहां उनकी मुलाकात प्रताप नाम के एक व्यक्ति से होती है, जो पहले तो कुछ मिलनसार लगता है, लेकिन खेत में उसके अचानक आगमन से आर्या के बाद परिवार क्रोधित हो जाता है। उसकी बेटी की खोज उसे परेशान कर देती है। उथल पुथल इस आदमी के जादू के तहत और वह जो भी कहता है उसका पालन करता है और इस तरह खेल शुरू होता है। उस आदमी का केवल एक ही लक्ष्य है, आर्या को परिवार में हमेशा के लिए दूर ले जाना, और वह बस इतना चाहता है कि परिवार स्वेच्छा से उसके साथ रहे, क्योंकि वह उन पर लगातार अत्याचार करना शुरू कर देता है। आर्या को काम करने के लिए मजबूर करता है, आपको मजबूर करता है कि परिवार प्रताड़ना का शिकार हो जाता है और अंत में क्या हो जाता है, ये फिल्म उसी के बारे में है। फिल्म की शुरुआत निर्देशक की चेतावनी से होती है कि यह फिल्म कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है और गर्भवती महिलाओं या दिल की समस्याओं वाले लोगों को इसे देखने से बचना चाहिए।
जो इस फिल्म के लिए काफ़ी ठीक है। वह जैसा कि वह स्थानीय गुजराती हिंदी परंपरा में सुझाव देते हैं, नाम ही आपको यह विश्वास दिलाने के लिए पर्याप्त है कि यह कुछ अलग होगा, और जानकी वाला पोस्टर उस संदेह की पुष्टि करता है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है। इतना कहना काफ़ी होगा कि फिल्म लगभग दो घंटे लंबी है और हमें रोमांचित करने में कोई समय बर्बाद नहीं करती। फिल्म कहानी के निर्माण के साथ शुरू होती है, फिर हमें पात्रों से परिचित किया कराया जाता है, विशेष रूप से आर्या से, और जैसे जैसे यह सब कुछ आगे बढ़ता है, ठीक है, इसे हज़ार गुना बढ़ा दिया जाता है। फिल्म में मनोवैज्ञानिक तत्व का बहुत अच्छे से इस्तेमाल किया गया है और यह आपको लगातार अनुमान लगाने पर मजबूर कर देता है। लेखन अद्भुत है और पटकथा के साथ साथ छायांकन आपको स्क्रीन से बांधे रखता है। फिल्म में कोई संगीत नहीं है, इसलिए अंत में आपको पूरे दो घंटे का मनोरंजन मिलता है क्योंकि आपका दिल नहीं टूटा है। मनोवैज्ञानिक हॉरर का बहुत बड़ा प्रशंसक होने के नाते इसे देखना एक परम आनंददायक था। अभिनय शानदार और समय का पाबंद है। जानकी बेदीवाला ने हेतु कनोडिया और हितेन कुमार के साथ शानदार काम किया है। हालांकि बाद वाले दो को किसी परिचय की आवश्यकता नहीं है क्योंकि वे हॉलीवुड के सुपरस्टार हैं। गुजराती फिल्मों की मुख्यधारा में उनके प्रवेश ने उन्हें और हमें शानदार प्रदर्शन से अच्छी तरह लाभान्वित किया है। कुछ घटनाएं अपनी कहानी खुद लिखती हैं और कई बार ये कहानियाँ इतनी रोमांचक, इतनी असामान्य होती हैं कि उन पर तब तक यकीन नहीं होता जब तक इंसान इन्हें अपनी आंखों से ना देख ले। कभी-कभी हमारा ऐसी शक्तियों से वास्ता पड़ता है जो खुद की समझ से भी परे होती हैं। कई बार ये शक्तियाँ बुरी ज़रूर होती हैं, पर फिर भी इंसान अपनी हिम्मत और समझ से इन पर अक्सर जीत हासिल कर लेता है। इस दुनिया में रातों का बावजूद इसी वजह से है कि उनका सफ़र अगली सुबह उजालों की बाहों में जाकर ही ख़त्म होगा। शक्तियाँ इस संसार में सकारात्मक और नकारात्मक सदा से हो रही हैं। हम इंसानों पर जब भी नकारात्मक शक्तियाँ हावी होने लगती हैं तब अधिकांश अध्यात्म की ओर चलते हैं। यदि वे भूत प्रेत और सुवासनाओं से भरी हों तब हम सकारात्मक यानी ईश्वर की शरण में जाते हैं। इस फिल्म का सार भी यही है। हिमाचल के एक गांव परागपुर में एक के बाद एक मर्डर हो रहे हैं। कौन मार रहा है इन्हें, क्यों मार रहा है, क्या कुछ साफ हो पाएगी स्थिति? इन सवालों से यह फिल्म वश दो चार होती हुई आपको तकनीकी तथा अन्य कारणों में वश में करती है। हर कहानी की तरह फिल्म में भी मर्डर की वजह है। एक प्रेमी जोड़ा वहां शादी के बाद अपने घर में रह रहा है। बीबी को रात में अक्सर कुछ अवांछनीय चीज़ें दिखाई और अपने साथ होती हुई महसूस होती हैं। पति इन्हें उसका भ्रम बताता है। एक पत्रकार है जिसने इन भूतों की सच्ची घटनाओं पर किताब भी लिखी है। बाबा है जो भूत प्रेत भगाने का दावा करता है। इधर फिल्म के नायक नायिका रक्षित और आंचल अपनी बढ़िया प्रेम भरी जिंदगी जी रहे हैं। इसके बीच में कोई तीसरा व्यक्ति आ गया है जो आंचल को हर कीमत पर अपनी दुनिया का हिस्सा नहीं बनाना चाहता। कौन है वह और इसके इरादे क्या हैं? ऐसे ही कुछ रहस्यों को दर्शकों के लिए अनसुलझा रखा गया है, जिसमें यह अतृप्त आत्मा जो आम इंसानों की तरह वासनाओं से भरी है, विकास बहल के डायरेक्शन में बनी शैतान का ये रोंगटे खड़े कर देने वाला डायलॉग सुनकर आप समझ ही गए होंगे कि ये फिल्म हॉरर के साथ साथ काफ़ी एक्साइटिंग भी होने वाली है। फिल्म का टीजर 25 जनवरी को रिलीज हो गया है, जिसे देखते ही आपके दिमाग के पुर्जे हिल जाएंगे, आपका सिर चकराने लगेगा और आप भी ये बोल पड़ेंगे कि ये फिल्म तो बाजा फाड़ है बॉस। फिल्म में Ajay devgan और ज्योतिका लीड रोल में हैं, तो वही दर्शकों को दांतों तले उंगलियां दबाने पर मजबूर करने के लिए आर माधवन आएंगे। ये अपकमिंग फिल्म 8 मार्च 2024 को सिनेमाघरों में दहशत फैलाने आ रही है। वह इसके टीजर को शेयर करते हुए Ajay devgan ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि वो पूछेगा एक खेल है खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Shaitaan 1 minute 31 second का टीजर है, आपको तंत्र मंत्र की दुनिया में ले जाएगा, जिसमें Ajay devgan और ज्योतिका काफ़ी डरे सहमे नजर आ रहे हैं। वही आर माधवन विलन का किरदार निभा रहे हैं। टीजर की शुरुआत इसके डरावने डायलॉग से होती है और टीजर के आखिर में यह डरावनी हंसी हंसते और आपको फुल ऑन गूस बम्स देने वाले हैं। टीजर को देखकर मालूम पड़ता है कि यह फिल्म काला जादू यानी ब्लैक मैजिक पर आधारित है। बता दें कि शैतान साल 2023 में रिलीज हुई Gujarati Film वश का रीमेक है, जिसका डायरेक्शन कृष्णदेव याग्निक ने किया है। फिल्म शैतान की खास बात यह है कि लीड एक्ट्रेस ज्योतिका पूरे 20 साल बाद पर्दे पर वापसी करेंगी। शैतान के बाद एक्टर Ajay devgan की लगातार फिल्में लाइन अप में हैं। इसमें सिंघम अगेन, रेड टू और मैदान शामिल है। Ajay devgan, आर माधवन और ज्योतिका की फिल्म शैतान का टीजर आखिरकार रिलीज हो गया है। यह फिल्म 8 मार्च को सिनेमाघरों में आने के लिए तैयार है। इस फिल्म में ज्योतिका पूरे 20 साल के लंबे अंतराल के बाद हिंदी सिनेमा में वापसी करेंगी। 25 जनवरी को शैतान के मेकर्स ने आखिरकार Ajay devgan, Madhavan और ज्योतिका की फिल्म का टीजर रिलीज कर दिया। सोशल मीडिया पर इसके कैप्शन में लिखा, वो पूछेगा तुमसे एक खेल है खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Teaser शुरू होते ही आर माधवन का वॉइस ओवर सुनाई देता है। कहते हैं पूरी दुनिया बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, भय का मीठा प्याला मैं, मालिक हूँ मैं नौ लोगों का, जहर भी मैं दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से देखता एक खामोश गवाह भी मैं। मैं रात हूँ, मैं शाम हूँ, मैं तमाम हूँ, मैं बनाता हूँ, मैं बिगाड़ता हूँ, समेटता हूँ, मरोड़ता हूँ। लोग कहते हैं कि मैं किसी को नहीं छोड़ता। एक खेल है खेलोगे, एक खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ मेरे बहकावे में मत आना। इससे पहले इसका फर्स्ट लुक पोस्टर आउट हुआ था। इसमें Ajay devgan, आर माधवन और ज्योतिका को विकराल रूप में दिखाया गया था। विकास बहल के डायरेक्शन में बनी फिल्म का टीजर बेहद खौफनाक लग रहा है। Ajay devgan ने इंस्टाग्राम पर फर्स्ट लुक पोस्टर शेयर किया है। शैतान से एक्ट्रेस जानकी बोदीवाला भी बॉलीवुड में डेब्यू करेंगी। Jio studios, Ajay devgan, F films और पैनोरमा स्टूडियो इंटरनेशनल की यह फिल्म Ajay devgan, Jyoti Deshpande, Kumar Mangat Pathak और abhishek pathak की बनाई है और विकास बहल ने इसे डायरेक्ट किया है। टीजर देखने के बाद माधवन के फैंस बहुत एक्साइटेड हो गए हैं। comment सेक्शन उनकी तारीफों से भर गया है। अजय फिलहाल रेड टू की शूटिंग कर रहे हैं। फिल्म में नितेश देशमुख खलनायक की भूमिका में हैं। इसके अलावा उन्होंने आधिकारिक तौर पर कॉप यूनिवर्स की पांचवीं किस्त और सिंघम रिटर्न्स के बहुप्रतीक्षित सीक्वल सिंघम अगेन की घोषणा की है, जो दो को रिलीज होगी। कुछ फिल्में ऐसी होती हैं जिनकी कास्टिंग से ही फिल्म फैंस में एक्साइटमेंट बढ़ जाती है। डायरेक्टर विकास बहल की शैतान भी ऐसी ही फिल्म है। Ajay devgan, Jyotika और आर माधवन जैसे तीन धुरंधर एक्टर्स का एक साथ आना ही इस बात का इशारा था कि शैतान की कहानी बहुत वजनदार होने वाली है। अब इस फिल्म का टीजर आ गया है। Supernatural थ्रिलर शैतान की पहली झलक देखने के बाद ही फिल्म देखने के जिज्ञासा हिलोरे मारने लगेगी। माधवन नेगेटिव रोल में नजर आ रहे हैं। टीजर के आधे से ज़्यादा हिस्से में माधवन की सिर्फ आवाज़ सुनाई देती है और उनका अंदाज ही एक Supernatural माहौल बना देता है। शैतान के टीजर में माधवन बोल रहे हैं, कहते हैं कि ये दुनिया पूरी बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, बहकावे का प्याला मैं, तंत्र से लेकर श्लोक का मालिक हूँ मैं नौ लोकों का। जहर भी मैं, दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से सब कुछ देखता एक खामोश गवाह भी मैं। शैतान के टीजर में Ajay devgan माधवन के नरेशन के साथ स्क्रीन पर जो इमेज नजर आती है, उनमें शैतान के स्केच, तंत्र सिद्धि के अनुष्ठान की तैयारी का सामना और वुड डॉल्स नजर आती हैं। काले जादू से जुड़ी ये सारी चीज़ें जो माहौल बनाती हैं, उसमें आगे Ajay devgan और ज्योतिका के चेहरे की बस एक झलक मिलती है। दोनों के चेहरे पर भयानक खौफ पसरा हुआ है। शैतान के टीजर में ज्योतिका माधवन की आवाज़ में नरेशन आगे बढ़ाता है, एक खेल खेलोगे, इस खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ, मेरे बहकावे में मत आना। अंत में माधवन के आधे चेहरे का क्लोजअप, जो कि डर की लहर दौड़ा देने वाली हंसी हंसते नजर आते हैं। डायरेक्टर विकास बहल की Supernatural थ्रिलर शैतान 8 मार्च को थिएटर्स में रिलीज हो रही है। इस फिल्म को दृश्यम बनाने वाले मेकर्स ही लेकर आ रहे हैं। जहां अजय शैतान में अपने रेगुलर मसाला किरदारों से अलग अंदाज में दिखेंगे, वहीं ज्योतिका लंबे समय बाद हिंदी फिल्मों में वापसी कर रही हैं। इस बीच उन्होंने साउथ में जमकर काम किया है। माधवन खुद अच्छे खासे गैप के बाद हिंदी फिल्म में काम कर रहे हैं और उन्हें देखकर ही लग रहा है कि वो एक और यादगार परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। Ajay devgan की Shaitaan film Gujarati film Vash का रीमेक है। तो आइए जानते हैं कि ये फिल्म कैसी है। फिल्म एक परिवार की कहानी है, विशेष रूप से बेटी आर्या की, जो 20 साल की है, जो जादू के जादू में पड़ जाती है या किसी आदमी के जादू में आ जाती है। पूरी फिल्म उस पल के इर्द गिर्द घूमती है जब वह जादू के जादू में आती है। वह वश में हो जाता है और अपने इरादों को सुलझाना शुरू कर देता है कि यह आदमी किस तरह से प्रतिक्रिया करता है और इस इसी बारे में फिल्म है। यदि आप अलौकिक हॉरर के प्रशंसक हैं या सिर्फ एक बेहतरीन सिनेमाई अनुभव की तलाश में हैं तो यह फिल्म देखने लायक है। कृष्णदेव याज्ञिक रहस्य और मोड़ से भरा एक शक्तिशाली मनोवैज्ञानिक नाटक प्रस्तुत करते हैं। आर्थो एक पारिवारिक व्यक्ति है जो पायलट के रूप में काम करता है और जब वह घर पर होता है तो चार लोगों का पूरा परिवार, वह, उसकी पत्नी, उसका सबसे छोटा बेटा और उसकी बेटी आर्या परिवार के फार्म पर जाते हैं और आनंद लेने की योजना बनाकर कुछ दिन बिताते हैं। खेत के रास्ते में परिवार एक ढाबे पर दोपहर के भोजन के लिए रुकता है।
जहां उनकी मुलाकात प्रताप नाम के एक व्यक्ति से होती है, जो पहले तो कुछ मिलनसार लगता है, लेकिन खेत में उसके अचानक आगमन से आर्या के बाद परिवार क्रोधित हो जाता है। उसकी बेटी की खोज उसे परेशान कर देती है। उथल पुथल इस आदमी के जादू के तहत और वह जो भी कहता है उसका पालन करता है और इस तरह खेल शुरू होता है। उस आदमी का केवल एक ही लक्ष्य है, आर्या को परिवार में हमेशा के लिए दूर ले जाना, और वह बस इतना चाहता है कि परिवार स्वेच्छा से उसके साथ रहे, क्योंकि वह उन पर लगातार अत्याचार करना शुरू कर देता है। आर्या को काम करने के लिए मजबूर करता है, आपको मजबूर करता है कि परिवार प्रताड़ना का शिकार हो जाता है और अंत में क्या हो जाता है, ये फिल्म उसी के बारे में है। फिल्म की शुरुआत निर्देशक की चेतावनी से होती है कि यह फिल्म कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है और गर्भवती महिलाओं या दिल की समस्याओं वाले लोगों को इसे देखने से बचना चाहिए, जो इस फिल्म के लिए काफ़ी ठीक है। वह जैसा कि वह स्थानीय गुजराती हिंदी परंपरा में सुझाव देते हैं, नाम ही आपको यह विश्वास दिलाने के लिए पर्याप्त है कि यह कुछ अलग होगा और जानकी वाला पोस्टर उस संदेह की पुष्टि करता है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है। इतना कहना काफ़ी होगा कि फिल्म लगभग दो घंटे लंबी है और हमें रोमांचित करने में कोई समय बर्बाद नहीं करती। फिल्म कहानी के निर्माण के साथ शुरू होती है, फिर हमें पात्रों से परिचित किया कराया जाता है, विशेष रूप से आर्या से, और जैसे जैसे यह सब कुछ आगे बढ़ता है, ठीक है, इसे हज़ार गुना बढ़ा दिया जाता है। फिल्म में मनोवैज्ञानिक तत्व का बहुत अच्छे से इस्तेमाल किया गया है और यह आपको लगातार अनुमान लगाने पर मजबूर कर देता है। लेखन अद्भुत है और पटकथा के साथ साथ छायांकन आपको स्क्रीन से बांधे रखता है। फिल्म में कोई संगीत नहीं है, इसलिए अंत में आपको पूरे दो घंटे का मनोरंजन मिलता है, क्योंकि आपका दिल नहीं टूटा है। मनोवैज्ञानिक हॉरर का बहुत बड़ा प्रशंसक होने के नाते इसे देखना एक परम आनंददायक था। अभिनय शानदार और समय का पाबंद है। जानकी बेदीवाला ने हेतु कनोडिया और हितेन कुमार के साथ शानदार काम किया है। हालांकि बाद वाले दो को किसी परिचय की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि वे हॉलीवुड के सुपरस्टार हैं। गुजराती फिल्मों की मुख्यधारा में उनके प्रवेश ने उन्हें और हमें शानदार प्रदर्शन से अच्छी तरह लाभान्वित किया है। कुछ घटनाएं अपनी कहानी खुद लिखती हैं और कई बार ये कहानियाँ इतनी रोमांचक, इतनी असामान्य होती हैं कि उन पर तब तक यकीन नहीं होता जब तक इंसान इन्हें अपनी आंखों से ना देख ले। कभी कभी हमारा ऐसी शक्तियों से वास्ता पड़ता है जो खुद की समझ से भी परे होती हैं। कई बार ये शक्तियाँ बुरी ज़रूर होती हैं, पर फिर भी इंसान अपनी हिम्मत और समझ से इन पर अक्सर जीत हासिल कर लेता है। इस दुनिया में रातों का बावजूद इसी वजह से है कि उनका सफ़र अगली सुबह उजालों की बाहों में जाकर ही ख़त्म होगा। शक्तियाँ इस संसार में सकारात्मक और नकारात्मक सदा से हो रही हैं। हम इंसानों पर जब भी नकारात्मक शक्तियाँ हावी होने लगती हैं, तब अधिकांश अध्यात्म की ओर चलते हैं। यदि वे भूत प्रेत और सुवासनाओं से भरी हों, तब हम सकारात्मक यानी ईश्वर की शरण में जाते हैं। इस फिल्म का सार भी यही है। हिमाचल के एक गांव परागपुर में एक के बाद एक मर्डर हो रहे हैं। कौन मार रहा है इन्हें, क्यों मार रहा है? क्या कुछ साफ हो पाएगी स्थिति? इन सवालों से यह फिल्म वश दो चार होती हुई आपको तकनीकी तथा अन्य कारणों में वश में करती है। हर कहानी की तरह फिल्म में भी मर्डर की वजह है। एक प्रेमी जोड़ा वहां शादी के बाद अपने घर में रह रहा है। बीबी को रात में अक्सर कुछ अवांछनीय चीजें दिखाई और अपने साथ होती हुई महसूस होती हैं। पति इन्हें उसका भ्रम बताता है। एक पत्रकार है जिसने इन भूतों की सच्ची घटनाओं पर किताब भी लिखी है। बाबा है जो भूत प्रेत भगाने का दावा करता है। इधर फिल्म के नायक नायिका रक्षित और आंचल अपनी बढ़िया प्रेम भरी जिंदगी जी रहे हैं। इसके बीच में कोई तीसरा व्यक्ति आ गया है जो आंचल को हर कीमत पर अपनी दुनिया का हिस्सा नहीं बनाना चाहता। कौन है वह और इसके इरादे क्या हैं? ऐसे ही कुछ रहस्यों को दर्शकों के लिए अनसुलझा रखा गया है, जिसमें यह अतृप्त आत्मा जो आम इंसानों की तरह वासनाओं से भरी है। विकास बहल के डायरेक्शन में बनी शैतान का ये रोंगटे खड़े कर देने वाला डायलॉग सुनकर आप समझ ही गए होंगे कि ये फिल्म हॉरर के साथ साथ काफ़ी एक्साइटिंग भी होने वाली है। फिल्म का टीजर 25 जनवरी को रिलीज हो गया है, जिसे देखते ही आपके दिमाग के पुर्जे हिल जाएंगे, आपका सिर चकराने लगेगा और आप भी ये बोल पड़ेंगे कि ये फिल्म तो बाजा फाड़ है बॉस। फिल्म में Ajay devgan और ज्योतिका लीड रोल में हैं, तो वही दर्शकों को दांतों तले उंगलियां दबाने पर मजबूर करने के लिए आर माधवन आएंगे। ये अपकमिंग फिल्म 8 मार्च 2024 को सिनेमाघरों में दहशत फैलाने आ रही है। वह इसके टीजर को शेयर करते हुए Ajay devgan ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि वो पूछेगा एक खेल है खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Shaitaan एक मिनट इकतीस सेकंड का टीजर है, आपको तंत्र मंत्र की दुनिया में ले जाएगा, जिसमें Ajay devgan और ज्योतिका काफ़ी डरे सहमे नजर आ रहे हैं। वही आर माधवन विलन का किरदार निभा रहे हैं। टीजर की शुरुआत इसके डरावने डायलॉग से होती है और टीजर के आखिर में यह डरावनी हंसी हंसते और आपको फुल ऑन गूस बम्स देने वाले हैं। टीजर को देखकर मालूम पड़ता है कि यह फिल्म काला जादू यानी ब्लैक मैजिक पर आधारित है। बता दें कि शैतान साल 2023 में रिलीज हुई Gujarati Film वश का रीमेक है, जिसका डायरेक्शन कृष्णदेव याग्निक ने किया है। फिल्म शैतान की खास बात यह है कि लीड एक्ट्रेस ज्योतिका पूरे 20 साल बाद पर्दे पर वापसी करेंगी। शैतान के बाद एक्टर Ajay devgan की लगातार फिल्में लाइन अप में हैं। इसमें सिंघम अगेन, रेड टू और मैदान शामिल है। Ajay devgan, आर माधवन और ज्योतिका की फिल्म शैतान का टीजर आखिरकार रिलीज हो गया है। ये फिल्म 8 मार्च को सिनेमाघरों में आने के लिए तैयार है। इस फिल्म में ज्योतिका पूरे 20 साल के लंबे अंतराल के बाद हिंदी सिनेमा में वापसी करेंगी। 25 जनवरी को शैतान के मेकर्स ने आखिरकार Ajay devgan, Madhavan और ज्योतिका की फिल्म का टीजर रिलीज कर दिया। सोशल मीडिया पर इसके कैप्शन में लिखा, वो पूछेगा तुमसे एक खेल है खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Teaser शुरू होते ही आर माधवन का वॉइस ओवर सुनाई देता है। कहते हैं पूरी दुनिया बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, भय का मीठा प्याला मैं, मालिक हूँ मैं नौ लोगों का, जहर भी मैं दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से देखता एक खामोश गवाह भी मैं। मैं रात हूँ, मैं शाम हूँ, मैं तमाम हूँ, मैं बनाता हूँ, मैं बिगाड़ता हूँ, समेटता हूँ, मरोड़ता हूँ। लोग कहते हैं कि मैं किसी को नहीं छोड़ता। एक खेल है खेलोगे, एक खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ, मेरे बहकावे में मत आना। इससे पहले इसका फर्स्ट लुक पोस्टर आउट हुआ था। इसमें Ajay devgan, R Madhavan और ज्योतिका को विकराल रूप में दिखाया गया था। विकास बहल के डायरेक्शन में बनी फिल्म का टीजर बेहद खौफनाक लग रहा है। Ajay devgan ने इंस्टाग्राम पर फर्स्ट लुक पोस्टर शेयर किया है। शैतान से एक्ट्रेस जानकी बोदीवाला भी बॉलीवुड में डेब्यू करेंगी। Jio studios, Ajay Devgn, F films और पैनोरमा स्टूडियो इंटरनेशनल की यह फिल्म Ajay devgan, Jyoti Deshpande, Kumar Mangat pathak और abhishek pathak की बनाई है और विकास बहल ने इसे डायरेक्ट किया है। टीजर देखने के बाद माधवन के फैंस बहुत एक्साइटेड हो गए हैं। comment सेक्शन उनकी तारीफों से भर गया है। अजय फिलहाल रेड टू की शूटिंग कर रहे हैं। फिल्म में नितेश देशमुख खलनायक की भूमिका में हैं। इसके अलावा उन्होंने आधिकारिक तौर पर कॉप यूनिवर्स की पांचवीं किस्त और सिंघम रिटर्न्स के बहुप्रतीक्षित सीक्वल सिंघम अगेन की घोषणा की है, जो 2024 को रिलीज होगी। कुछ फिल्में ऐसी होती हैं जिनकी कास्टिंग से ही फिल्म फैंस में एक्साइटमेंट बढ़ जाती है। डायरेक्टर विकास बहल की शैतान भी ऐसी ही फिल्म है। Ajay devgan, Jyotika और आर माधवन जैसे तीन धुरंधर एक्टर्स का एक साथ आना ही इस बात का इशारा था कि शैतान की कहानी बहुत वजनदार होने वाली है। अब इस फिल्म का टीजर आ गया है। Supernatural थ्रिलर शैतान की पहली झलक देखने के बाद ही फिल्म देखने के जिज्ञासा हिलोरे मारने लगेगी। माधवन नेगेटिव रोल में नजर आ रहे हैं। टीजर के आधे से ज़्यादा हिस्से में माधवन की सिर्फ आवाज़ सुनाई देती है और उनका अंदाज ही एक सुपरनेचुरल माहौल बना देता है। शैतान के टीजर में माधवन बोल रहे हैं, कहते हैं कि ये दुनिया पूरी बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, बहकावे का प्याला मैं, तंत्र से लेकर श्लोक का मालिक हूँ मैं नौ लोकों का। जहर भी मैं, दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से सब कुछ देखता एक खामोश गवाह भी मैं। शैतान के टीजर में Ajay devgan माधवन के नरेशन के साथ स्क्रीन पर जो इमेज नजर आती है, उनमें शैतान के स्केच, तंत्र सिद्धि के अनुष्ठान की तैयारी का सामना और वुड डॉल्स नजर आती हैं। काले जादू से जुड़ी ये सारी चीज़ें जो माहौल बनाती हैं, उसमें आगे Ajay devgan और ज्योतिका के चेहरे की बस एक झलक मिलती है। दोनों के चेहरे पर भयानक खौफ पसरा हुआ है। शैतान के टीजर में ज्योतिका माधवन की आवाज़ में नरेशन आगे बढ़ाता है, एक खेल खेलोगे, इस खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ, मेरे बहकावे में मत आना। अंत में माधवन के आधे चेहरे का क्लोजअप, जो कि डर की लहर दौड़ा देने वाली हंसी हंसते नजर आते हैं। डायरेक्टर विकास बहल की Supernatural थ्रिलर शैतान 8 मार्च को थिएटर्स में रिलीज हो रही है। इस फिल्म को दृश्यम बनाने वाले मेकर्स ही लेकर आ रहे हैं, जहां अजय शैतान में अपने रेगुलर मसाला किरदारों से अलग अंदाज में दिखेंगे, वहीं ज्योतिका लंबे समय बाद हिंदी फिल्मों में वापसी कर रही हैं। इस बीच उन्होंने साउथ में जमकर काम किया है। माधवन खुद अच्छे खासे गैप के बाद हिंदी फिल्म में काम कर रहे हैं और उन्हें देखकर ही लग रहा है कि वो एक और यादगार परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। Ajay devgan की Shaitaan film Gujarati film Vash का रीमेक है। तो आइए जानते हैं कि ये फिल्म कैसी है।
फिल्म एक परिवार की कहानी है, विशेष रूप से बेटी आर्या की, जो 20 साल की है, जो जादू के जादू में पड़ जाती है या किसी आदमी के जादू में आ जाती है। पूरी फिल्म उस पल के इर्द गिर्द घूमती है जब वह जादू के जादू में आती है। वह वश में हो जाता है और अपने इरादों को सुलझाना शुरू कर देता है कि यह आदमी किस तरह से प्रतिक्रिया करता है और इस इसी बारे में फिल्म है। यदि आप अलौकिक हॉरर के प्रशंसक हैं या सिर्फ एक बेहतरीन सिनेमाई अनुभव की तलाश में हैं तो यह फिल्म देखने लायक है। कृष्णदेव याज्ञिक रहस्य और मोड़ से भरा एक शक्तिशाली मनोवैज्ञानिक नाटक प्रस्तुत करते हैं। आर्थो एक पारिवारिक व्यक्ति है जो पायलट के रूप में काम करता है और जब वह घर पर होता है तो चार लोगों का पूरा परिवार, वह, उसकी पत्नी, उसका सबसे छोटा बेटा और उसकी बेटी आर्या परिवार के फार्म पर जाते हैं और आनंद लेने की योजना बनाकर कुछ दिन बिताते हैं। खेत के रास्ते में परिवार एक ढाबे पर दोपहर के भोजन के लिए रुकता है, जहां उनकी मुलाकात प्रताप नाम के एक व्यक्ति से होती है, जो पहले तो कुछ मिलनसार लगता है, लेकिन खेत में उसके अचानक आगमन से आर्या के बाद परिवार क्रोधित हो जाता है। उसकी बेटी की खोज उसे परेशान कर देती है। उथल पुथल इस आदमी के जादू के तहत और वह जो भी कहता है उसका पालन करता है और इस तरह खेल शुरू होता है। उस आदमी का केवल एक ही लक्ष्य है, आर्या को परिवार में हमेशा के लिए दूर ले जाना, और वह बस इतना चाहता है कि परिवार स्वेच्छा से उसके साथ रहे, क्योंकि वह उन पर लगातार अत्याचार करना शुरू कर देता है। आर्या को काम करने के लिए मजबूर करता है, आपको मजबूर करता है कि परिवार प्रताड़ना का शिकार हो जाता है और अंत में क्या हो जाता है, ये फिल्म उसी के बारे में है। फिल्म की शुरुआत निर्देशक की चेतावनी से होती है कि यह फिल्म कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है और गर्भवती महिलाओं या दिल की समस्याओं वाले लोगों को इसे देखने से बचना चाहिए, जो इस फिल्म के लिए काफ़ी ठीक है। वह जैसा कि वह स्थानीय गुजराती हिंदी परंपरा में सुझाव देते हैं, नाम ही आपको यह विश्वास दिलाने के लिए पर्याप्त है कि यह कुछ अलग होगा और जानकी वाला पोस्टर उस संदेह की पुष्टि करता है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है। इतना कहना काफ़ी होगा कि फिल्म लगभग दो घंटे लंबी है और हमें रोमांचित करने में कोई समय बर्बाद नहीं करती। फिल्म कहानी के निर्माण के साथ शुरू होती है, फिर हमें पात्रों से परिचित किया कराया जाता है, विशेष रूप से आर्या से, और जैसे जैसे यह सब कुछ आगे बढ़ता है, ठीक है, इसे हज़ार गुना बढ़ा दिया जाता है। फिल्म में मनोवैज्ञानिक तत्व का बहुत अच्छे से इस्तेमाल किया गया है और यह आपको लगातार अनुमान लगाने पर मजबूर कर देता है। लेखन अद्भुत है और पटकथा के साथ साथ छायांकन आपको स्क्रीन से बांधे रखता है। फिल्म में कोई संगीत नहीं है, इसलिए अंत में आपको पूरे दो घंटे का मनोरंजन मिलता है क्योंकि आपका दिल नहीं टूटा है। मनोवैज्ञानिक हॉरर का बहुत बड़ा प्रशंसक होने के नाते इसे देखना एक परम आनंददायक था। अभिनय शानदार और समय का पाबंद है। जानकी बेदीवाला ने हेतु कनोडिया और हितेन कुमार के साथ शानदार काम किया है। हालाँकि बाद वाले दो को किसी परिचय की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि वे हॉलीवुड के सुपरस्टार हैं। गुजराती फिल्मों की मुख्यधारा में उनके प्रवेश ने उन्हें और हमें शानदार प्रदर्शन से अच्छी तरह लाभान्वित किया है। कुछ घटनाएँ अपनी कहानी खुद लिखती हैं और कई बार ये कहानियाँ इतनी रोमांचक, इतनी असामान्य होती हैं कि उन पर तब तक यकीन नहीं होता जब तक इंसान इन्हें अपनी आँखों से ना देख ले। कभी-कभी हमारा ऐसी शक्तियों से वास्ता पड़ता है जो खुद की समझ से भी परे होती हैं। कई बार ये शक्तियाँ बुरी ज़रूर होती हैं, पर फिर भी इंसान अपनी हिम्मत और समझ से इन पर अक्सर जीत हासिल कर लेता है। इस दुनिया में रातों का बावजूद इसी वजह से है कि उनका सफ़र अगली सुबह उजालों की बाहों में जाकर ही ख़त्म होगा। शक्तियाँ इस संसार में सकारात्मक और नकारात्मक सदा से हो रही हैं। हम इंसानों पर जब भी नकारात्मक शक्तियाँ हावी होने लगती हैं, तब अधिकांश अध्यात्म की ओर चलते हैं। यदि वे भूत प्रेत और वासनाओं से भरी हों, तब हम सकारात्मक यानी ईश्वर की शरण में जाते हैं। इस फिल्म का सार भी यही है। हिमाचल के एक गाँव परागपुर में एक के बाद एक मर्डर हो रहे हैं। कौन मार रहा है इन्हें, क्यों मार रहा है, क्या कुछ साफ हो पाएगी स्थिति? इन सवालों से यह फिल्म वश दो चार होती हुई आपको तकनीकी तथा अन्य कारणों में वश में करती है। हर कहानी की तरह फिल्म में भी मर्डर की वजह है। एक प्रेमी जोड़ा वहाँ शादी के बाद अपने घर में रह रहा है। बीबी को रात में अक्सर कुछ अवांछनीय चीज़ें दिखाई और अपने साथ होती हुई महसूस होती हैं। पति इन्हें उसका भ्रम बताता है। एक पत्रकार है जिसने इन भूतों की सच्ची घटनाओं पर किताब भी लिखी है। बाबा है जो भूत प्रेत भगाने का दावा करता है। इधर फिल्म के नायक नायिका रक्षित और आंचल अपनी बढ़िया प्रेम भरी जिंदगी जी रहे हैं। इसके बीच में कोई तीसरा व्यक्ति आ गया है जो आंचल को हर कीमत पर अपनी दुनिया का हिस्सा नहीं बनाना चाहता। कौन है वह और इसके इरादे क्या हैं? ऐसे ही कुछ रहस्यों को दर्शकों के लिए अनसुलझा रखा गया है, जिसमें यह अतृप्त आत्मा जो आम इंसानों की तरह वासनाओं से भरी है। विकास बहल के डायरेक्शन में बनी शैतान का ये रोंगटे खड़े कर देने वाला डायलॉग सुनकर आप समझ ही गए होंगे कि यह फिल्म हॉरर के साथ साथ काफ़ी एक्साइटिंग भी होने वाली है। फिल्म का टीजर 25 जनवरी को रिलीज हो गया है, जिसे देखते ही आपके दिमाग के पुर्जे हिल जाएँगे, आपका सिर चकराने लगेगा और आप भी ये बोल पड़ेंगे कि ये फिल्म तो बाजा फाड़ है बॉस। फिल्म में Ajay devgan और ज्योतिका लीड रोल में हैं, तो वही दर्शकों को दांतों तले उंगलियाँ दबाने पर मजबूर करने के लिए आर माधवन आएँगे। ये अपकमिंग फिल्म 8 मार्च 2024 को सिनेमाघरों में दहशत फैलाने आ रही है। वह इसके टीजर को शेयर करते हुए Ajay devgan ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि वो पूछेगा, एक खेल है, खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। शैतान टीजर आउट। शैतान एक मिनट इकतीस सेकंड का टीजर है, आपको तंत्र मंत्र की दुनिया में ले जाएगा, जिसमें Ajay devgan और ज्योतिका काफ़ी डरे सहमे नजर आ रहे हैं। वही आर माधवन विलन का किरदार निभा रहे हैं। टीजर की शुरुआत इसके डरावने डायलॉग से होती है और टीजर के आखिर में यह डरावनी हँसी हँसते और आपको फुल ऑन गूस बम्स देने वाले हैं। टीजर को देखकर मालूम पड़ता है कि यह फिल्म काला जादू यानी ब्लैक मैजिक पर आधारित है। बता दें कि शैतान साल 2003 में रिलीज हुई Gujarati Film वश का रीमेक है, जिसका डायरेक्शन कृष्णदेव यज्ञिक ने किया है। फिल्म शैतान की खास बात यह है कि लीड एक्ट्रेस ज्योतिका पूरे 20 साल बाद पर्दे पर वापसी करेंगी। शैतान के बाद एक्टर Ajay devgan की लगातार फिल्में लाइन अप में हैं। इसमें सिंघम अगेन, रेड टू और मैदान शामिल है। Ajay devgan, R Madhavan और ज्योतिका की फिल्म शैतान का टीजर आखिरकार रिलीज हो गया है। ये फिल्म 8 मार्च को सिनेमाघरों में आने के लिए तैयार है। इस फिल्म में ज्योतिका पूरे 20 साल के लंबे अंतराल के बाद हिंदी सिनेमा में वापसी करेंगी। 25 जनवरी को शैतान के मेकर्स ने आखिरकार Ajay devgan, Madhavan और ज्योतिका की फिल्म का टीजर रिलीज कर दिया। सोशल मीडिया पर इसके कैप्शन में लिखा, वो पूछेगा तुमसे एक खेल है खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। शैतान टीजर आउट। टीजर शुरू होते ही आर माधवन का वॉइस ओवर सुनाई देता है। कहते हैं यह पूरी दुनिया बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, भय का मीठा प्याला मैं, मालिक हूँ मैं नौ लोगों का, जहर भी मैं दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से देखता एक खामोश गवाह भी मैं। मैं रात हूँ, मैं शाम हूँ, मैं तमाम हूँ, मैं बनाता हूँ, मैं बिगाड़ता हूँ, समेटता हूँ, मरोड़ता हूँ। लोग कहते हैं कि मैं किसी को नहीं छोड़ता। एक खेल है खेलोगे, एक खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ मेरे बहकावे में मत आना। इससे पहले इसका फर्स्ट लुक पोस्टर आउट हुआ था। इसमें Ajay devgan, R Madhavan और ज्योतिका को विकराल रूप में दिखाया गया था। Vikash Bahl के डायरेक्शन में बनी फिल्म का टीजर बेहद खौफनाक लग रहा है। Ajay devgan ने इंस्टाग्राम पर फर्स्ट लुक पोस्टर शेयर किया है। शैतान से एक्ट्रेस जानकी बोदीवाला भी बॉलीवुड में डेब्यू करेंगी। Jio studios, Ajay devgan, F films और पैनोरमा स्टूडियो इंटरनेशनल की यह फिल्म Ajay devgan, Jyoti Deshpande, Kumar Mangat pathak और abhishek pathak की बनाई है और Vikash Bahl ने इसे डायरेक्ट किया है। टीजर देखने के बाद माधवन के फैंस बहुत एक्साइटेड हो गए हैं। comment सेक्शन उनकी तारीफों से भर गया है। अजय फिलहाल रेड टू की शूटिंग कर रहे हैं। फिल्म में नितेश देशमुख खलनायक की भूमिका में हैं। इसके अलावा उन्होंने आधिकारिक तौर पर कॉप यूनिवर्स की पांचवीं किस्त और सिंघम रिटर्न्स के बहुप्रतीक्षित सीक्वल सिंघम अगेन की घोषणा की है, जो 2024 को रिलीज होगी। कुछ फिल्में ऐसी होती हैं जिनकी कास्टिंग से ही फिल्म फैंस में एक्साइटमेंट बढ़ जाती है। डायरेक्टर Vikash Bahl की शैतान भी ऐसी ही फिल्म है। Ajay devgan, Jyotika और आर माधवन जैसे तीन धुरंधर एक्टर्स का एक साथ आना ही इस बात का इशारा था कि शैतान की कहानी बहुत वजनदार होने वाली है। अब इस फिल्म का टीजर आ गया है। Supernatural thriller शैतान की पहली झलक देखने के बाद ही फिल्म देखने के जिज्ञासा हिलोरे मारने लगेगी। माधवन नेगेटिव रोल में नजर आ रहे हैं। टीजर के आधे से ज़्यादा हिस्से में माधवन की सिर्फ आवाज़ सुनाई देती है और उनका अंदाज ही एक Supernatural माहौल बना देता है। शैतान के टीजर में माधवन बोल रहे हैं, कहते हैं कि ये दुनिया पूरी बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, बहकावे का प्याला मैं, तंत्र से लेकर श्लोक का मालिक हूँ मैं नौ लोकों का, जहर भी मैं दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से सब कुछ देखता एक खामोश गवाह भी मैं।
शैतान के टीजर में Ajay devgan माधवन के नरेशन के साथ स्क्रीन पर जो इमेज नजर आती है, उनमें शैतान के स्केच, तंत्र सिद्धि के अनुष्ठान की तैयारी का सामना और बोर्ड डॉल्स नजर आती हैं। काले जादू से जुड़ी ये सारी चीज़ें जो माहौल बनाती हैं, उसमें आगे Ajay devgan और ज्योतिका के चेहरे की बस एक झलक मिलती है। दोनों के चेहरे पर भयानक खौफ पसरा हुआ है। शैतान के टीजर में ज्योतिका माधवन की आवाज़ में नरेशन आगे बढ़ाता है, एक खेल खेलोगे, इस खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ, मेरे बहकावे में मत आना। अंत में माधवन के आधे चेहरे का क्लोजअप, जो कि डर की लहर दौड़ा देने वाली हंसी हंसते नजर आते हैं। डायरेक्टर विकास बहल की Supernatural Thriller Shaitaan 8 मार्च को थिएटर्स में रिलीज हो रही है। इस फिल्म को दृश्यम बनाने वाले मेकर्स ही लेकर आ रहे हैं, जहां अजय शैतान में अपने रेगुलर मसाला किरदारों से अलग अंदाज में दिखेंगे, वहीं ज्योतिका लंबे समय बाद हिंदी फिल्मों में वापसी कर रही हैं। इस बीच उन्होंने साउथ में जमकर काम किया है। माधवन खुद अच्छे खासे गैप के बाद हिंदी फिल्म में काम कर रहे हैं और उन्हें देखकर ही लग रहा है कि वो एक और यादगार परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। Ajay devgan की Shaitaan film Gujarati film Vash का रीमेक है। तो आइए जानते हैं कि ये फिल्म कैसी है। फिल्म एक परिवार की कहानी है, विशेष रूप से बेटी आर्या की, जो 20 साल की है, जो जादू के जादू में पड़ जाती है या किसी आदमी के जादू में आ जाती है। पूरी फिल्म उस पल के इर्द गिर्द घूमती है जब वह जादू के जादू में आती है। वह वश में हो जाता है और अपने इरादों को सुलझाना शुरू कर देता है कि यह आदमी किस तरह से प्रतिक्रिया करता है और इस इसी बारे में फिल्म है। यदि आप अलौकिक हॉरर के प्रशंसक हैं या सिर्फ एक बेहतरीन सिनेमाई अनुभव की तलाश में हैं तो यह फिल्म देखने लायक है। कृष्णदेव याज्ञिक रहस्य और मोड़ से भरा एक शक्तिशाली मनोवैज्ञानिक नाटक प्रस्तुत करते हैं। आर्थो एक पारिवारिक व्यक्ति है जो पायलट के रूप में काम करता है और जब वह घर पर होता है तो चार लोगों का पूरा परिवार, वह, उसकी पत्नी, उसका सबसे छोटा बेटा और उसकी बेटी आर्या परिवार के फार्म पर जाते हैं और आनंद लेने की योजना बनाकर कुछ दिन बिताते हैं। खेत के रास्ते में परिवार एक ढाबे पर दोपहर के भोजन के लिए रुकता है, जहां उनकी मुलाकात प्रताप नाम के एक व्यक्ति से होती है, जो पहले तो कुछ मिलनसार लगता है, लेकिन खेत में उसके अचानक आगमन से आर्या के बाद परिवार क्रोधित हो जाता है। उसकी बेटी की खोज उसे परेशान कर देती है। उथल पुथल इस आदमी के जादू के तहत और वह जो भी कहता है उसका पालन करता है और इस तरह खेल शुरू होता है। उस आदमी का केवल एक ही लक्ष्य है, आर्या को परिवार में हमेशा के लिए दूर ले जाना, और वह बस इतना चाहता है कि परिवार स्वेच्छा से उसके साथ रहे, क्योंकि वह उन पर लगातार अत्याचार करना शुरू कर देता है। आर्या को काम करने के लिए मजबूर करता है, आपको मजबूर करता है कि परिवार प्रताड़ना का शिकार हो जाता है और अंत में क्या हो जाता है, ये फिल्म उसी के बारे में है। फिल्म की शुरुआत निर्देशक की चेतावनी से होती है कि यह फिल्म कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है और गर्भवती महिलाओं या दिल की समस्याओं वाले लोगों को इसे देखने से बचना चाहिए, जो इस फिल्म के लिए काफ़ी ठीक है। वह जैसा कि वह स्थानीय गुजराती हिंदी परंपरा में सुझाव देते हैं, नाम ही आपको यह विश्वास दिलाने के लिए पर्याप्त है कि यह कुछ अलग होगा, और जानकी वाला पोस्टर उस संदेह की पुष्टि करता है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है। इतना कहना काफ़ी होगा कि फिल्म लगभग दो घंटे लंबी है और हमें रोमांचित करने में कोई समय बर्बाद नहीं करती। फिल्म कहानी के निर्माण के साथ शुरू होती है, फिर हमें पात्रों से परिचित किया कराया जाता है, विशेष रूप से आर्या से, और जैसे जैसे यह सब कुछ आगे बढ़ता है, ठीक है, इसे हज़ार गुना बढ़ा दिया जाता है। फिल्म में मनोवैज्ञानिक तत्व का बहुत अच्छे से इस्तेमाल किया गया है और यह आपको लगातार अनुमान लगाने पर मजबूर कर देता है। लेखन अद्भुत है और पटकथा के साथ साथ छायांकन आपको स्क्रीन से बांधे रखता है। फिल्म में कोई संगीत नहीं है, इसलिए अंत में आपको पूरे दो घंटे का मनोरंजन मिलता है क्योंकि आपका दिल नहीं टूटा है। मनोवैज्ञानिक हॉरर का बहुत बड़ा प्रशंसक होने के नाते इसे देखना एक परम आनंददायक था। अभिनय शानदार और समय का पाबंद है। जानकी बेदीवाला ने हेतु कनोडिया और हितेन कुमार के साथ शानदार काम किया है। हालांकि बाद वाले दो को किसी परिचय की आवश्यकता नहीं है क्योंकि वे हॉलीवुड के सुपरस्टार हैं। गुजराती फिल्मों की मुख्यधारा में उनके प्रवेश ने उन्हें और हमें शानदार प्रदर्शन से अच्छी तरह लाभान्वित किया है। कुछ घटनाएं अपनी कहानी खुद लिखती हैं और कई बार ये कहानियाँ इतनी रोमांचक, इतनी असामान्य होती हैं कि उन पर तब तक यकीन नहीं होता जब तक इंसान इन्हें अपनी आंखों से ना देख ले। कभी कभी हमारा ऐसी शक्तियों से वास्ता पड़ता है जो खुद की समझ से भी परे होती हैं। कई बार ये शक्तियाँ बुरी ज़रूर होती हैं, पर फिर भी इंसान अपनी हिम्मत और समझ से इन पर अक्सर जीत हासिल कर लेता है। इस दुनिया में रातों का बावजूद इसी वजह से है कि उनका सफ़र अगली सुबह उजालों की बाहों में जाकर ही ख़त्म होगा। शक्तियाँ इस संसार में सकारात्मक और नकारात्मक सदा से हो रही हैं। हम इंसानों पर जब भी नकारात्मक शक्तियाँ हावी होने लगती हैं तब अधिकांश अध्यात्म की ओर चलते हैं। यदि वे भूत प्रेत और वासनाओं से भरी हों तब हम सकारात्मक यानी ईश्वर की शरण में जाते हैं। इस फिल्म का सार भी यही है। हिमाचल के एक गांव परागपुर में एक के बाद एक मर्डर हो रहे हैं। कौन मार रहा है इन्हें, क्यों मार रहा है, क्या कुछ साफ हो पाएगी स्थिति? इन सवालों से यह फिल्म वश दो चार होती हुई आपको तकनीकी तथा अन्य कारणों में वश में करती है। हर कहानी की तरह फिल्म में भी मर्डर की वजह है। एक प्रेमी जोड़ा वहां शादी के बाद अपने घर में रह रहा है। बीबी को रात में अक्सर कुछ अवांछनीय चीज़ें दिखाई और अपने साथ होती हुई महसूस होती हैं। पति इन्हें उसका भ्रम बताता है। एक पत्रकार है जिसने इन भूतों की सच्ची घटनाओं पर किताब भी लिखी है। बाबा है जो भूत प्रेत भगाने का दावा करता है। इधर फिल्म के नायक नायिका रक्षित और आंचल अपनी बढ़िया प्रेम भरी जिंदगी जी रहे हैं। इसके बीच में कोई तीसरा व्यक्ति आ गया है जो आंचल को हर कीमत पर अपनी दुनिया का हिस्सा नहीं बनाना चाहता। कौन है वह और इसके इरादे क्या हैं? ऐसे ही कुछ रहस्यों को दर्शकों के लिए अनसुलझा रखा गया है, जिसमें यह अतृप्त आत्मा जो आम इंसानों की तरह वासनाओं से भरी है, विकास बहल के डायरेक्शन में बनी शैतान का ये रोंगटे खड़े कर देने वाला डायलॉग सुनकर आप समझ ही गए होंगे कि ये फिल्म हॉरर के साथ साथ काफ़ी एक्साइटिंग भी होने वाली है। फिल्म का टीजर 25 जनवरी को रिलीज हो गया है, जिसे देखते ही आपके दिमाग के पुर्जे हिल जाएंगे, आपका सिर चकराने लगेगा और आप भी ये बोल पड़ेंगे कि ये फिल्म तो बाजा फाड़ है बॉस। फिल्म में Ajay devgan और ज्योतिका लीड रोल में हैं, तो वही दर्शकों को दांतों तले उंगलियां दबाने पर मजबूर करने के लिए आर माधवन आएंगे। ये अपकमिंग फिल्म 8 मार्च 2024 को सिनेमाघरों में दहशत फैलाने आ रही है। वह इसके टीजर को शेयर करते हुए Ajay devgan ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि वो पूछेगा एक खेल है खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Shaitaan 1 minute 31 second का टीजर है, आपको तंत्र मंत्र की दुनिया में ले जाएगा, जिसमें Ajay devgan और ज्योतिका काफ़ी डरे सहमे नजर आ रहे हैं। वही आर माधवन विलन का किरदार निभा रहे हैं। टीजर की शुरुआत इसके डरावने डायलॉग से होती है और टीजर के आखिर में यह डरावनी हंसी हंसते और आपको फुल ऑन गूस बम्स देने वाले हैं। टीजर को देखकर मालूम पड़ता है कि यह फिल्म काला जादू यानी ब्लैक मैजिक पर आधारित है। बता दें कि शैतान साल 2023 में रिलीज हुई Gujarati Film वश का रीमेक है, जिसका डायरेक्शन कृष्णदेव याग्निक ने किया है। फिल्म शैतान की खास बात यह है कि लीड एक्ट्रेस ज्योतिका पूरे 20 साल बाद पर्दे पर वापसी करेंगी। शैतान के बाद एक्टर Ajay devgan की लगातार फिल्में लाइन अप में हैं। इसमें सिंघम अगेन, रेड टू और मैदान शामिल है। Ajay devgan, आर माधवन और ज्योतिका की फिल्म शैतान का टीजर आखिरकार रिलीज हो गया है। यह फिल्म 8 मार्च को सिनेमाघरों में आने के लिए तैयार है। इस फिल्म में ज्योतिका पूरे 20 साल के लंबे अंतराल के बाद हिंदी सिनेमा में वापसी करेंगी। 25 जनवरी को शैतान के मेकर्स ने आखिरकार Ajay devgan, Madhavan और ज्योतिका की फिल्म का टीजर रिलीज कर दिया। सोशल मीडिया पर इसके कैप्शन में लिखा, वो पूछेगा तुमसे एक खेल है खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Teaser शुरू होते ही आर माधवन का वॉइस ओवर सुनाई देता है। कहते हैं पूरी दुनिया बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, भय का मीठा प्याला मैं, मालिक हूँ मैं नौ लोगों का, जहर भी मैं दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से देखता एक खामोश गवाह भी मैं। मैं रात हूँ, मैं शाम हूँ, मैं तमाम हूँ, मैं बनाता हूँ, मैं बिगाड़ता हूँ, समेटता हूँ, मरोड़ता हूँ। लोग कहते हैं कि मैं किसी को नहीं छोड़ता। एक खेल है खेलोगे, एक खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ मेरे बहकावे में मत आना। इससे पहले इसका फर्स्ट लुक पोस्टर आउट हुआ था। इसमें Ajay devgan, आर माधवन और ज्योतिका को विकराल रूप में दिखाया गया था। विकास बहल के डायरेक्शन में बनी फिल्म का टीजर बेहद खौफनाक लग रहा है। Ajay devgan ने इंस्टाग्राम पर फर्स्ट लुक पोस्टर शेयर किया है। शैतान से एक्ट्रेस जानकी बोदीवाला भी बॉलीवुड में डेब्यू करेंगी। Jio studios, Ajay devgan, F films और पैनोरमा स्टूडियो इंटरनेशनल की यह फिल्म Ajay devgan, Jyoti Deshpande, Kumar Mangat Pathak और abhishek pathak की बनाई है और विकास बहल ने इसे डायरेक्ट किया है। टीजर देखने के बाद माधवन के फैंस बहुत एक्साइटेड हो गए हैं। comment सेक्शन उनकी तारीफों से भर गया है। अजय फिलहाल रेड टू की शूटिंग कर रहे हैं। फिल्म में नितेश देशमुख खलनायक की भूमिका में हैं। इसके अलावा उन्होंने आधिकारिक तौर पर कॉप यूनिवर्स की पांचवीं किस्त और सिंघम रिटर्न्स के बहुप्रतीक्षित सीक्वल सिंघम अगेन की घोषणा की है, जो दो को रिलीज होगी। कुछ फिल्में ऐसी होती हैं जिनकी कास्टिंग से ही फिल्म फैंस में एक्साइटमेंट बढ़ जाती है। डायरेक्टर विकास बहल की शैतान भी ऐसी ही फिल्म है। Ajay devgan, Jyotika और आर माधवन जैसे तीन धुरंधर एक्टर्स का एक साथ आना ही इस बात का इशारा था कि शैतान की कहानी बहुत वजनदार होने वाली है। अब इस फिल्म का टीजर आ गया है। Supernatural थ्रिलर शैतान की पहली झलक देखने के बाद ही फिल्म देखने के जिज्ञासा हिलोरे मारने लगेगी। माधवन नेगेटिव रोल में नजर आ रहे हैं। टीजर के आधे से ज़्यादा हिस्से में माधवन की सिर्फ आवाज़ सुनाई देती है और उनका अंदाज ही एक सुपर नेचुरल माहौल बना देता है। शैतान के टीजर में माधवन बोल रहे हैं, कहते हैं कि ये दुनिया पूरी बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, बहकावे का प्याला मैं, तंत्र से लेकर श्लोक का मालिक हूँ मैं नौ लोकों का। जहर भी मैं, दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से सब कुछ देखता एक खामोश गवाह भी मैं। शैतान के टीजर में Ajay devgan माधवन के नरेशन के साथ स्क्रीन पर जो इमेज नजर आती है, उनमें शैतान के स्केच, तंत्र सिद्धि के अनुष्ठान की तैयारी का सामना और वुड डॉल्स नजर आती हैं। काले जादू से जुड़ी ये सारी चीज़ें जो माहौल बनाती हैं, उसमें आगे Ajay devgan और ज्योतिका के चेहरे की बस एक झलक मिलती है। दोनों के चेहरे पर भयानक खौफ पसरा हुआ है। शैतान के टीजर में ज्योतिका माधवन की आवाज़ में नरेशन आगे बढ़ाता है, एक खेल खेलोगे, इस खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ, मेरे बहकावे में मत आना। अंत में माधवन के आधे चेहरे का क्लोजअप, जो कि डर की लहर दौड़ा देने वाली हंसी हंसते नजर आते हैं। डायरेक्टर विकास बहल की Supernatural थ्रिलर शैतान 8 मार्च को थिएटर्स में रिलीज हो रही है। इस फिल्म को दृश्यम बनाने वाले मेकर्स ही लेकर आ रहे हैं। जहां अजय शैतान में अपने रेगुलर मसाला किरदारों से अलग अंदाज में दिखेंगे, वहीं ज्योतिका लंबे समय बाद हिंदी फिल्मों में वापसी कर रही हैं। इस बीच उन्होंने साउथ में जमकर काम किया है। माधवन खुद अच्छे खासे गैप के बाद हिंदी फिल्म में काम कर रहे हैं और उन्हें देखकर ही लग रहा है कि वो एक और यादगार परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। Ajay devgan की Shaitaan film Gujarati film Vash का रीमेक है। तो आइए जानते हैं कि ये फिल्म कैसी है। फिल्म एक परिवार की कहानी है, विशेष रूप से बेटी आर्या की, जो 20 साल की है, जो जादू के जादू में पड़ जाती है या किसी आदमी के जादू में आ जाती है। पूरी फिल्म उस पल के इर्द गिर्द घूमती है जब वह जादू के जादू में आती है। वह वश में हो जाता है और अपने इरादों को सुलझाना शुरू कर देता है कि यह आदमी किस तरह से प्रतिक्रिया करता है और इस इसी बारे में फिल्म है। यदि आप अलौकिक हॉरर के प्रशंसक हैं या सिर्फ एक बेहतरीन सिनेमाई अनुभव की तलाश में हैं तो यह फिल्म देखने लायक है। कृष्णदेव याज्ञिक रहस्य और मोड़ से भरा एक शक्तिशाली मनोवैज्ञानिक नाटक प्रस्तुत करते हैं। आर्थो एक पारिवारिक व्यक्ति है जो पायलट के रूप में काम करता है और जब वह घर पर होता है तो चार लोगों का पूरा परिवार, वह, उसकी पत्नी, उसका सबसे छोटा बेटा और उसकी बेटी आर्या परिवार के फार्म पर जाते हैं और आनंद लेने की योजना बनाकर कुछ दिन बिताते हैं। खेत के रास्ते में परिवार एक ढाबे पर दोपहर के भोजन के लिए रुकता है, जहां उनकी मुलाकात प्रताप नाम के एक व्यक्ति से होती है, जो पहले तो कुछ मिलनसार लगता है, लेकिन खेत में उसके अचानक आगमन से आर्या के बाद परिवार क्रोधित हो जाता है। उसकी बेटी की खोज उसे परेशान कर देती है। उथल पुथल इस आदमी के जादू के तहत और वह जो भी कहता है उसका पालन करता है और इस तरह खेल शुरू होता है। उस आदमी का केवल एक ही लक्ष्य है, आर्या को परिवार में हमेशा के लिए दूर ले जाना, और वह बस इतना चाहता है कि परिवार स्वेच्छा से उसके साथ रहे, क्योंकि वह उन पर लगातार अत्याचार करना शुरू कर देता है। आर्या को काम करने के लिए मजबूर करता है, आपको मजबूर करता है कि परिवार प्रताड़ना का शिकार हो जाता है और अंत में क्या हो जाता है, ये फिल्म उसी के बारे में है। फिल्म की शुरुआत निर्देशक की चेतावनी से होती है कि यह फिल्म कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है और गर्भवती महिलाओं या दिल की समस्याओं वाले लोगों को इसे देखने से बचना चाहिए, जो इस फिल्म के लिए काफ़ी ठीक है। वह जैसा कि वह स्थानीय गुजराती हिंदी परंपरा में सुझाव देते हैं, नाम ही आपको यह विश्वास दिलाने के लिए पर्याप्त है कि यह कुछ अलग होगा और जानकी वाला पोस्टर उस संदेह की पुष्टि करता है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है। इतना कहना काफ़ी होगा कि फिल्म लगभग दो घंटे लंबी है और हमें रोमांचित करने में कोई समय बर्बाद नहीं करती। फिल्म कहानी के निर्माण के साथ शुरू होती है, फिर हमें पात्रों से परिचित किया कराया जाता है, विशेष रूप से आर्या से, और जैसे जैसे यह सब कुछ आगे बढ़ता है, ठीक है, इसे हज़ार गुना बढ़ा दिया जाता है। फिल्म में मनोवैज्ञानिक तत्व का बहुत अच्छे से इस्तेमाल किया गया है और यह आपको लगातार अनुमान लगाने पर मजबूर कर देता है। लेखन अद्भुत है और पटकथा के साथ साथ छायांकन आपको स्क्रीन से बांधे रखता है। फिल्म में कोई संगीत नहीं है, इसलिए अंत में आपको पूरे दो घंटे का मनोरंजन मिलता है क्योंकि आपका दिल नहीं टूटा है। मनोवैज्ञानिक हॉरर का बहुत बड़ा प्रशंसक होने के नाते इसे देखना एक परम आनंददायक था। अभिनय शानदार और समय का पाबंद है। जानकी बेदीवाला ने हेतु कनोडिया और हितेन कुमार के साथ शानदार काम किया है। हालांकि बाद वाले दो को किसी परिचय की आवश्यकता नहीं है क्योंकि वे हॉलीवुड के सुपरस्टार हैं। गुजराती फिल्मों की मुख्यधारा में उनके प्रवेश ने उन्हें और हमें शानदार प्रदर्शन से अच्छी तरह लाभान्वित किया है। कुछ घटनाएं अपनी कहानी खुद लिखती हैं और कई बार ये कहानियाँ इतनी रोमांचक, इतनी असामान्य होती हैं कि उन पर तब तक यकीन नहीं होता जब तक इंसान इन्हें अपनी आंखों से ना देख ले। कभी कभी हमारा ऐसी शक्तियों से वास्ता पड़ता है जो खुद की समझ से भी परे होती हैं। कई बार ये शक्तियाँ बुरी ज़रूर होती हैं, पर फिर भी इंसान अपनी हिम्मत और समझ से इन पर अक्सर जीत हासिल कर लेता है। इस दुनिया में रातों का बावजूद इसी वजह से है कि उनका सफ़र अगली सुबह उजालों की बाहों में जाकर ही ख़त्म होगा। शक्तियाँ इस संसार में सकारात्मक और नकारात्मक सदा से हो रही हैं। हम इंसानों पर जब भी नकारात्मक शक्तियाँ हावी होने लगती हैं तब अधिकांश अध्यात्म की ओर चलते हैं। यदि वे भूत प्रेत और सुवासनाओं से भरी हों तब हम सकारात्मक यानी ईश्वर की शरण में जाते हैं। इस फिल्म का सार भी यही है। हिमाचल के एक गांव परागपुर में एक के बाद एक मर्डर हो रहे हैं। कौन मार रहा है इन्हें, क्यों मार रहा है, क्या कुछ साफ हो पाएगी स्थिति? इन सवालों से यह फिल्म वश दो चार होती हुई आपको तकनीकी तथा अन्य कारणों में वश में करती है।
हर कहानी की तरह फिल्म में भी मर्डर की वजह है। एक प्रेमी जोड़ा वहां शादी के बाद अपने घर में रह रहा है। बीबी को रात में अक्सर कुछ अवांछनीय चीजें दिखाई और अपने साथ होती हुई महसूस होती हैं। पति इन्हें उसका भ्रम बताता है। एक पत्रकार है जिसने इन भूतों की सच्ची घटनाओं पर किताब भी लिखी है। बाबा है जो भूत प्रेत भगाने का दावा करता है। इधर फिल्म के नायक नायिका रक्षित और आंचल अपनी बढ़िया प्रेम भरी जिंदगी जी रहे हैं। इसके बीच में कोई तीसरा व्यक्ति आ गया है जो आंचल को हर कीमत पर अपनी दुनिया का हिस्सा नहीं बनाना चाहता। कौन है वह और इसके इरादे क्या हैं? ऐसे ही कुछ रहस्यों को दर्शकों के लिए अनसुलझा रखा गया है, जिसमें यह अतृप्त आत्मा जो आम इंसानों की तरह वासनाओं से भरी है। विकास बहल के डायरेक्शन में बनी शैतान का ये रोंगटे खड़े कर देने वाला डायलॉग सुनकर आप समझ ही गए होंगे कि ये फिल्म हॉरर के साथ साथ काफ़ी एक्साइटिंग भी होने वाली है। फिल्म का टीजर 25 जनवरी को रिलीज हो गया है, जिसे देखते ही आपके दिमाग के पुर्जे हिल जाएंगे, आपका सिर चकराने लगेगा और आप भी ये बोल पड़ेंगे कि ये फिल्म तो बाजा फाड़ है बॉस। फिल्म में Ajay devgan और ज्योतिका लीड रोल में हैं, तो वही दर्शकों को दांतों तले उंगलियां दबाने पर मजबूर करने के लिए आर माधवन आएंगे। ये अपकमिंग फिल्म 8 मार्च 2024 को सिनेमाघरों में दहशत फैलाने आ रही है। वह इसके टीजर को शेयर करते हुए Ajay devgan ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि वो पूछेगा एक खेल है खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Shaitaan 1 minute 31 second का टीजर है, आपको तंत्र मंत्र की दुनिया में ले जाएगा, जिसमें Ajay devgan और ज्योतिका काफ़ी डरे सहमे नजर आ रहे हैं। वही आर माधवन विलन का किरदार निभा रहे हैं। टीजर की शुरुआत इसके डरावने डायलॉग से होती है और टीजर के आखिर में यह डरावनी हंसी हंसते और आपको फुल ऑन गूस बम्स देने वाले हैं। टीजर को देखकर मालूम पड़ता है कि यह फिल्म काला जादू यानी ब्लैक मैजिक पर आधारित है। बता दें कि शैतान साल 2023 में रिलीज हुई Gujarati Film वश का रीमेक है, जिसका डायरेक्शन कृष्णदेव याग्निक ने किया है। फिल्म शैतान की खास बात यह है कि लीड एक्ट्रेस ज्योतिका पूरे 20 साल बाद पर्दे पर वापसी करेंगी। शैतान के बाद एक्टर Ajay devgan की लगातार फिल्में लाइन अप में हैं। इसमें सिंघम अगेन, रेड टू और मैदान शामिल है। Ajay devgan, आर माधवन और ज्योतिका की फिल्म शैतान का टीजर आखिरकार रिलीज हो गया है। ये फिल्म 8 मार्च को सिनेमाघरों में आने के लिए तैयार है। इस फिल्म में ज्योतिका पूरे 20 साल के लंबे अंतराल के बाद हिंदी सिनेमा में वापसी करेंगी। 25 जनवरी को शैतान के मेकर्स ने आखिरकार Ajay devgan, Madhavan और ज्योतिका की फिल्म का टीजर रिलीज कर दिया। सोशल मीडिया पर इसके कैप्शन में लिखा, वो पूछेगा तुमसे एक खेल है खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Teaser शुरू होते ही आर माधवन का वॉइस ओवर सुनाई देता है। कहते हैं यह पूरी दुनिया बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, भय का मीठा प्याला मैं, मालिक हूँ मैं नौ लोगों का, जहर भी मैं दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से देखता एक खामोश गवाह भी मैं। मैं रात हूँ, मैं शाम हूँ, मैं तमाम हूँ, मैं बनाता हूँ, मैं बिगाड़ता हूँ, समेटता हूँ, मरोड़ता हूँ। लोग कहते हैं कि मैं किसी को नहीं छोड़ता। एक खेल है खेलोगे, एक खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ, मेरे बहकावे में मत आना। इससे पहले इसका फर्स्ट लुक पोस्टर आउट हुआ था। इसमें Ajay devgan, R Madhavan और ज्योतिका को विकराल रूप में दिखाया गया था। विकास बहल के डायरेक्शन में बनी फिल्म का टीजर बेहद खौफनाक लग रहा है। Ajay devgan ने इंस्टाग्राम पर फर्स्ट लुक पोस्टर शेयर किया है। शैतान से एक्ट्रेस जानकी बोदीवाला भी बॉलीवुड में डेब्यू करेंगी। Jio studios, Ajay Devgn, F films और पैनोरमा स्टूडियो इंटरनेशनल की यह फिल्म Ajay devgan, Jyoti Deshpande, Kumar Mangat pathak और abhishek pathak की बनाई है और विकास बहल ने इसे डायरेक्ट किया है। टीजर देखने के बाद माधवन के फैंस बहुत एक्साइटेड हो गए हैं। comment सेक्शन उनकी तारीफों से भर गया है। अजय फिलहाल रेड टू की शूटिंग कर रहे हैं। फिल्म में नितेश देशमुख खलनायक की भूमिका में हैं। इसके अलावा उन्होंने आधिकारिक तौर पर कॉप यूनिवर्स की पांचवीं किस्त और सिंघम रिटर्न्स के बहुप्रतीक्षित सीक्वल सिंघम अगेन की घोषणा की है, जो 2024 को रिलीज होगी। कुछ फिल्में ऐसी होती हैं जिनकी कास्टिंग से ही फिल्म फैंस में एक्साइटमेंट बढ़ जाती है। डायरेक्टर विकास बहल की शैतान भी ऐसी ही फिल्म है। Ajay devgan, Jyotika और आर माधवन जैसे तीन धुरंधर एक्टर्स का एक साथ आना ही इस बात का इशारा था कि शैतान की कहानी बहुत वजनदार होने वाली है। अब इस फिल्म का टीजर आ गया है। Supernatural थ्रिलर शैतान की पहली झलक देखने के बाद ही फिल्म देखने के जिज्ञासा हिलोरे मारने लगेगी। माधवन नेगेटिव रोल में नजर आ रहे हैं। टीजर के आधे से ज़्यादा हिस्से में माधवन की सिर्फ आवाज़ सुनाई देती है और उनका अंदाज ही एक सुपरनेचुरल माहौल बना देता है। शैतान के टीजर में माधवन बोल रहे हैं, कहते हैं कि ये दुनिया पूरी बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, बहकावे का प्याला मैं, तंत्र से लेकर श्लोक का मालिक हूँ मैं नौ लोकों का। जहर भी मैं, दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से सब कुछ देखता एक खामोश गवाह भी मैं। शैतान के टीजर में Ajay devgan माधवन के नरेशन के साथ स्क्रीन पर जो इमेज नजर आती है, उनमें शैतान के स्केच, तंत्र सिद्धि के अनुष्ठान की तैयारी का सामना और वुड डॉल्स नजर आती हैं। काले जादू से जुड़ी ये सारी चीज़ें जो माहौल बनाती हैं, उसमें आगे Ajay devgan और ज्योतिका के चेहरे की बस एक झलक मिलती है। दोनों के चेहरे पर भयानक खौफ पसरा हुआ है। शैतान के टीजर में ज्योतिका माधवन की आवाज़ में नरेशन आगे बढ़ाता है, एक खेल खेलोगे, इस खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ, मेरे बहकावे में मत आना। अंत में माधवन के आधे चेहरे का क्लोजअप, जो कि डर की लहर दौड़ा देने वाली हंसी हंसते नजर आते हैं। डायरेक्टर विकास बहल की Supernatural थ्रिलर शैतान 8 मार्च को थिएटर्स में रिलीज हो रही है। इस फिल्म को दृश्यम बनाने वाले मेकर्स ही लेकर आ रहे हैं, जहां अजय शैतान में अपने रेगुलर मसाला किरदारों से अलग अंदाज में दिखेंगे, वहीं ज्योतिका लंबे समय बाद हिंदी फिल्मों में वापसी कर रही हैं। इस बीच उन्होंने साउथ में जमकर काम किया है। माधवन खुद अच्छे खासे गैप के बाद हिंदी फिल्म में काम कर रहे हैं और उन्हें देखकर ही लग रहा है कि वो एक और यादगार परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। Ajay devgan की Shaitaan film Gujarati film Vash का रीमेक है। तो आइए जानते हैं कि ये फिल्म कैसी है।
फिल्म एक परिवार की कहानी है, विशेष रूप से बेटी आर्या की, जो 20 साल की है, जो जादू के जादू में पड़ जाती है या किसी आदमी के जादू में आ जाती है। पूरी फिल्म उस पल के इर्द गिर्द घूमती है जब वह जादू के जादू में आती है। वह वश में हो जाता है और अपने इरादों को सुलझाना शुरू कर देता है कि यह आदमी किस तरह से प्रतिक्रिया करता है और इस इसी बारे में फिल्म है। यदि आप अलौकिक हॉरर के प्रशंसक हैं या सिर्फ एक बेहतरीन सिनेमाई अनुभव की तलाश में हैं तो यह फिल्म देखने लायक है। कृष्णदेव याज्ञिक रहस्य और मोड़ से भरा एक शक्तिशाली मनोवैज्ञानिक नाटक प्रस्तुत करते हैं। आर्थो एक पारिवारिक व्यक्ति है जो पायलट के रूप में काम करता है और जब वह घर पर होता है तो चार लोगों का पूरा परिवार, वह, उसकी पत्नी, उसका सबसे छोटा बेटा और उसकी बेटी आर्या परिवार के फार्म पर जाते हैं और आनंद लेने की योजना बनाकर कुछ दिन बिताते हैं। खेत के रास्ते में परिवार एक ढाबे पर दोपहर के भोजन के लिए रुकता है, जहां उनकी मुलाकात प्रताप नाम के एक व्यक्ति से होती है, जो पहले तो कुछ मिलनसार लगता है, लेकिन खेत में उसके अचानक आगमन से आर्या के बाद परिवार क्रोधित हो जाता है। उसकी बेटी की खोज उसे परेशान कर देती है। उथल पुथल इस आदमी के जादू के तहत और वह जो भी कहता है उसका पालन करता है और इस तरह खेल शुरू होता है। उस आदमी का केवल एक ही लक्ष्य है, आर्या को परिवार में हमेशा के लिए दूर ले जाना, और वह बस इतना चाहता है कि परिवार स्वेच्छा से उसके साथ रहे, क्योंकि वह उन पर लगातार अत्याचार करना शुरू कर देता है। आर्या को काम करने के लिए मजबूर करता है, आपको मजबूर करता है कि परिवार प्रताड़ना का शिकार हो जाता है और अंत में क्या हो जाता है, ये फिल्म उसी के बारे में है। फिल्म की शुरुआत निर्देशक की चेतावनी से होती है कि यह फिल्म कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है और गर्भवती महिलाओं या दिल की समस्याओं वाले लोगों को इसे देखने से बचना चाहिए, जो इस फिल्म के लिए काफ़ी ठीक है। वह जैसा कि वह स्थानीय गुजराती हिंदी परंपरा में सुझाव देते हैं, नाम ही आपको यह विश्वास दिलाने के लिए पर्याप्त है कि यह कुछ अलग होगा और जानकी वाला पोस्टर उस संदेह की पुष्टि करता है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है। इतना कहना काफ़ी होगा कि फिल्म लगभग दो घंटे लंबी है और हमें रोमांचित करने में कोई समय बर्बाद नहीं करती। फिल्म कहानी के निर्माण के साथ शुरू होती है, फिर हमें पात्रों से परिचित किया कराया जाता है, विशेष रूप से आर्या से, और जैसे जैसे यह सब कुछ आगे बढ़ता है, ठीक है, इसे हज़ार गुना बढ़ा दिया जाता है। फिल्म में मनोवैज्ञानिक तत्व का बहुत अच्छे से इस्तेमाल किया गया है और यह आपको लगातार अनुमान लगाने पर मजबूर कर देता है। लेखन अद्भुत है और पटकथा के साथ साथ छायांकन आपको स्क्रीन से बांधे रखता है। फिल्म में कोई संगीत नहीं है, इसलिए अंत में आपको पूरे दो घंटे का मनोरंजन मिलता है क्योंकि आपका दिल नहीं टूटा है। मनोवैज्ञानिक हॉरर का बहुत बड़ा प्रशंसक होने के नाते इसे देखना एक परम आनंददायक था। अभिनय शानदार और समय का पाबंद है। जानकी बेदीवाला ने हेतु कनोडिया और हितेन कुमार के साथ शानदार काम किया है। हालांकि बाद वाले दो को किसी परिचय की आवश्यकता नहीं है क्योंकि वे हॉलीवुड के सुपरस्टार हैं। गुजराती फिल्मों की मुख्यधारा में उनके प्रवेश ने उन्हें और हमें शानदार प्रदर्शन से अच्छी तरह लाभान्वित किया है। कुछ घटनाएँ अपनी कहानी खुद लिखती हैं और कई बार ये कहानियाँ इतनी रोमांचक, इतनी असामान्य होती हैं कि उन पर तब तक यकीन नहीं होता जब तक इंसान इन्हें अपनी आँखों से ना देख ले। कभी-कभी हमारा ऐसी शक्तियों से वास्ता पड़ता है जो खुद की समझ से भी परे होती हैं। कई बार ये शक्तियाँ बुरी ज़रूर होती हैं, पर फिर भी इंसान अपनी हिम्मत और समझ से इन पर अक्सर जीत हासिल कर लेता है। इस दुनिया में रातों का बावजूद इसी वजह से है कि उनका सफ़र अगली सुबह उजालों की बाहों में जाकर ही ख़त्म होगा। शक्तियाँ इस संसार में सकारात्मक और नकारात्मक सदा से हो रही हैं। हम इंसानों पर जब भी नकारात्मक शक्तियाँ हावी होने लगती हैं, तब अधिकांश अध्यात्म की ओर चलते हैं। यदि वे भूत प्रेत और वासनाओं से भरी हों, तब हम सकारात्मक यानी ईश्वर की शरण में जाते हैं। इस फिल्म का सार भी यही है। हिमाचल के एक गांव परागपुर में एक के बाद एक मर्डर हो रहे हैं। कौन मार रहा है इन्हें, क्यों मार रहा है, क्या कुछ साफ हो पाएगी स्थिति? इन सवालों से यह फिल्म वश दो चार होती हुई आपको तकनीकी तथा अन्य कारणों में वश में करती है। हर कहानी की तरह फिल्म में भी मर्डर की वजह है। एक प्रेमी जोड़ा वहां शादी के बाद अपने घर में रह रहा है। बीबी को रात में अक्सर कुछ अवांछनीय चीज़ें दिखाई और अपने साथ होती हुई महसूस होती हैं। पति इन्हें उसका भ्रम बताता है। एक पत्रकार है जिसने इन भूतों की सच्ची घटनाओं पर किताब भी लिखी है। बाबा है जो भूत प्रेत भगाने का दावा करता है। इधर फिल्म के नायक नायिका रक्षित और आंचल अपनी बढ़िया प्रेम भरी जिंदगी जी रहे हैं। इसके बीच में कोई तीसरा व्यक्ति आ गया है जो आंचल को हर कीमत पर अपनी दुनिया का हिस्सा नहीं बनाना चाहता। कौन है वह और इसके इरादे क्या हैं? ऐसे ही कुछ रहस्यों को दर्शकों के लिए अनसुलझा रखा गया है, जिसमें यह अतृप्त आत्मा जो आम इंसानों की तरह वासनाओं से भरी है। विकास बहल के डायरेक्शन में बनी शैतान का ये रोंगटे खड़े कर देने वाला डायलॉग सुनकर आप समझ ही गए होंगे कि ये फिल्म हॉरर के साथ साथ काफ़ी एक्साइटिंग भी होने वाली है। फिल्म का टीजर 25 जनवरी को रिलीज हो गया है, जिसे देखते ही आपके दिमाग के पुर्जे हिल जाएंगे, आपका सिर चकराने लगेगा और आप भी ये बोल पड़ेंगे कि ये फिल्म तो बाजा फाड़ है बॉस। फिल्म में Ajay devgan और ज्योतिका लीड रोल में हैं, तो वही दर्शकों को दांतों तले उंगलियां दबाने पर मजबूर करने के लिए आर माधवन आएंगे। ये अपकमिंग फिल्म 8 मार्च 2024 को सिनेमाघरों में दहशत फैलाने आ रही है। वह इसके टीजर को शेयर करते हुए Ajay devgan ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि वो पूछेगा, एक खेल है, खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Shaitaan एक मिनट इकतीस सेकंड का टीजर है, आपको तंत्र मंत्र की दुनिया में ले जाएगा, जिसमें Ajay devgan और ज्योतिका काफ़ी डरे सहमे नजर आ रहे हैं। वही आर माधवन विलन का किरदार निभा रहे हैं। टीजर की शुरुआत इसके डरावने डायलॉग से होती है और टीजर के आखिर में यह डरावनी हंसी हंसते और आपको फुल ऑन गूस बम्स देने वाले हैं। टीजर को देखकर मालूम पड़ता है कि यह फिल्म काला जादू यानी ब्लैक मैजिक पर आधारित है। बता दें कि शैतान साल 2003।
में रिलीज हुई Gujarati Film वश का रीमेक है, जिसका डायरेक्शन कृष्णदेव यज्ञिक ने किया है। फिल्म शैतान की खास बात यह है कि लीड एक्ट्रेस ज्योतिका पूरे 20 साल बाद पर्दे पर वापसी करेंगी। शैतान के बाद एक्टर Ajay devgan की लगातार फिल्में लाइन अप में हैं। इसमें सिंघम अगेन, रेड टू और मैदान शामिल है। Ajay devgan, R Madhavan और ज्योतिका की फिल्म शैतान का टीजर आखिरकार रिलीज हो गया है। ये फिल्म 8 मार्च को सिनेमाघरों में आने के लिए तैयार है। इस फिल्म में ज्योतिका पूरे 20 साल के लंबे अंतराल के बाद हिंदी सिनेमा में वापसी करेंगी। 25 जनवरी को शैतान के मेकर्स ने आखिरकार Ajay devgan, Madhavan और ज्योतिका की फिल्म का टीजर रिलीज कर दिया। सोशल मीडिया पर इसके कैप्शन में लिखा, वो पूछेगा तुमसे एक खेल है खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Teaser शुरू होते ही आर माधवन का वॉइस ओवर सुनाई देता है। कहते हैं यह पूरी दुनिया बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, भय का मीठा प्याला मैं, मालिक हूँ मैं नौ लोगों का, जहर भी मैं दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से देखता एक खामोश गवाह भी मैं। मैं रात हूँ, मैं शाम हूँ, मैं तमाम हूँ, मैं बनाता हूँ, मैं बिगाड़ता हूँ, समेटता हूँ, मरोड़ता हूँ। लोग कहते हैं कि मैं किसी को नहीं छोड़ता। एक खेल है खेलोगे, एक खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ मेरे बहकावे में मत आना। इससे पहले इसका फर्स्ट लुक पोस्टर आउट हुआ था। इसमें Ajay devgan, R Madhavan और ज्योतिका को विकराल रूप में दिखाया गया था। विकास बहल के डायरेक्शन में बनी फिल्म का टीजर बेहद खौफनाक लग रहा है। Ajay devgan ने इंस्टाग्राम पर फर्स्ट लुक पोस्टर शेयर किया है। शैतान से एक्ट्रेस जानकी बोदीवाला भी बॉलीवुड में डेब्यू करेंगी। Jio studios, Ajay devgan, F films और पैनोरमा स्टूडियो इंटरनेशनल की यह फिल्म Ajay devgan, Jyoti Deshpande, Kumar Mangat pathak और abhishek pathak की बनाई है और विकास बहल ने इसे डायरेक्ट किया है। टीजर देखने के बाद माधवन के फैंस बहुत एक्साइटेड हो गए हैं। comment सेक्शन उनकी तारीफों से भर गया है। अजय फिलहाल रेड टू की शूटिंग कर रहे हैं। फिल्म में नितेश देशमुख खलनायक की भूमिका में हैं। इसके अलावा उन्होंने आधिकारिक तौर पर कॉप यूनिवर्स की पांचवीं किस्त और सिंघम रिटर्न्स के बहुप्रतीक्षित सीक्वल सिंघम अगेन की घोषणा की है, जो 2024 को रिलीज होगी। कुछ फिल्में ऐसी होती हैं जिनकी कास्टिंग से ही फिल्म फैंस में एक्साइटमेंट बढ़ जाती है। डायरेक्टर विकास बहल की शैतान भी ऐसी ही फिल्म है। Ajay devgan, Jyotika और आर माधवन जैसे तीन धुरंधर एक्टर्स का एक साथ आना ही इस बात का इशारा था कि शैतान की कहानी बहुत वजनदार होने वाली है। अब इस फिल्म का टीजर आ गया है। Supernatural थ्रिलर शैतान की पहली झलक देखने के बाद ही फिल्म देखने के जिज्ञासा हिलोरे मारने लगेगी। माधवन नेगेटिव रोल में नजर आ रहे हैं। टीजर के आधे से ज़्यादा हिस्से में माधवन की सिर्फ आवाज़ सुनाई देती है और उनका अंदाज ही एक सुपरनेचुरल माहौल बना देता है। शैतान के टीजर में माधवन बोल रहे हैं, कहते हैं कि ये दुनिया पूरी बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, बहकावे का प्याला मैं, तंत्र से लेकर श्लोक का मालिक हूँ मैं नौ लोकों का, जहर भी मैं दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से सब कुछ देखता एक खामोश गवाह भी मैं।
शैतान के टीजर में Ajay devgan माधवन के नरेशन के साथ स्क्रीन पर जो इमेज नजर आती है, उनमें शैतान के स्केच, तंत्र सिद्धि के अनुष्ठान की तैयारी का सामना और बोर्ड डॉल्स नजर आती हैं। काले जादू से जुड़ी ये सारी चीज़ें जो माहौल बनाती हैं, उसमें आगे Ajay devgan और ज्योतिका के चेहरे की बस एक झलक मिलती है। दोनों के चेहरे पर भयानक खौफ पसरा हुआ है। शैतान के टीजर में ज्योतिका माधवन की आवाज़ में नरेशन आगे बढ़ाता है, एक खेल खेलोगे, इस खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ, मेरे बहकावे में मत आना। अंत में माधवन के आधे चेहरे का क्लोजअप, जो कि डर की लहर दौड़ा देने वाली हंसी हंसते नजर आते हैं। डायरेक्टर विकास बहल की Supernatural thriller Shaitaan 8 मार्च को थिएटर्स में रिलीज हो रही है। इस फिल्म को दृश्यम बनाने वाले मेकर्स ही लेकर आ रहे हैं, जहां अजय शैतान में अपने रेगुलर मसाला किरदारों से अलग अंदाज में दिखेंगे, वहीं ज्योतिका लंबे समय बाद हिंदी फिल्मों में वापसी कर रही हैं। इस बीच उन्होंने साउथ में जमकर काम किया है। माधवन खुद अच्छे खासे गैप के बाद हिंदी फिल्म में काम कर रहे हैं और उन्हें देखकर ही लग रहा है कि वो एक और यादगार परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। Ajay devgan की Shaitaan film Gujarati film Vash का रीमेक है। तो आइए जानते हैं कि ये फिल्म कैसी है। फिल्म एक परिवार की कहानी है, विशेष रूप से बेटी आर्या की, जो 20 साल की है, जो जादू के जादू में पड़ जाती है या किसी आदमी के जादू में आ जाती है। पूरी फिल्म उस पल के इर्द गिर्द घूमती है जब वह जादू के जादू में आती है। वह वश में हो जाता है और अपने इरादों को सुलझाना शुरू कर देता है कि यह आदमी किस तरह से प्रतिक्रिया करता है और इस इसी बारे में फिल्म है। यदि आप अलौकिक हॉरर के प्रशंसक हैं या सिर्फ एक बेहतरीन सिनेमाई अनुभव की तलाश में हैं तो यह फिल्म देखने लायक है। कृष्णदेव याज्ञिक रहस्य और मोड़ से भरा एक शक्तिशाली मनोवैज्ञानिक नाटक प्रस्तुत करते हैं। आर्थो एक पारिवारिक व्यक्ति है जो पायलट के रूप में काम करता है और जब वह घर पर होता है तो चार लोगों का पूरा परिवार, वह, उसकी पत्नी, उसका सबसे छोटा बेटा और उसकी बेटी आर्या परिवार के फार्म पर जाते हैं और आनंद लेने की योजना बनाकर कुछ दिन बिताते हैं। खेत के रास्ते में परिवार एक ढाबे पर दोपहर के भोजन के लिए रुकता है, जहां उनकी मुलाकात प्रताप नाम के एक व्यक्ति से होती है, जो पहले तो कुछ मिलनसार लगता है, लेकिन खेत में उसके अचानक आगमन से आर्या के बाद परिवार क्रोधित हो जाता है। उसकी बेटी की खोज उसे परेशान कर देती है। उथल पुथल इस आदमी के जादू के तहत और वह जो भी कहता है उसका पालन करता है और इस तरह खेल शुरू होता है। उस आदमी का केवल एक ही लक्ष्य है, आर्या को परिवार में हमेशा के लिए दूर ले जाना, और वह बस इतना चाहता है कि परिवार स्वेच्छा से उसके साथ रहे, क्योंकि वह उन पर लगातार अत्याचार करना शुरू कर देता है। आर्या को काम करने के लिए मजबूर करता है, आपको मजबूर करता है कि परिवार प्रताड़ना का शिकार हो जाता है और अंत में क्या हो जाता है, ये फिल्म उसी के बारे में है। फिल्म की शुरुआत निर्देशक की चेतावनी से होती है कि यह फिल्म कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है और गर्भवती महिलाओं या दिल की समस्याओं वाले लोगों को इसे देखने से बचना चाहिए, जो इस फिल्म के लिए काफ़ी ठीक है। वह जैसा कि वह स्थानीय गुजराती हिंदी परंपरा में सुझाव देते हैं। नाम ही आपको यह विश्वास दिलाने के लिए पर्याप्त है कि यह कुछ अलग होगा और जानकी वाला पोस्टर उस संदेह की पुष्टि करता है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है। इतना कहना काफ़ी होगा कि फिल्म लगभग दो घंटे लंबी है और हमें रोमांचित करने में कोई समय बर्बाद नहीं करती। फिल्म कहानी के निर्माण के साथ शुरू होती है, फिर हमें पात्रों से परिचित किया कराया जाता है, विशेष रूप से आर्या से, और जैसे जैसे यह सब कुछ आगे बढ़ता है, ठीक है, इसे हज़ार गुना बढ़ा दिया जाता है। फिल्म में मनोवैज्ञानिक तत्व का बहुत अच्छे से इस्तेमाल किया गया है और यह आपको लगातार अनुमान लगाने पर मजबूर कर देता है। लेखन अद्भुत है और पटकथा के साथ साथ छायांकन आपको स्क्रीन से बांधे रखता है। फिल्म में कोई संगीत नहीं है, इसलिए अंत में आपको पूरे दो घंटे का मनोरंजन मिलता है क्योंकि आपका दिल नहीं टूटा है। मनोवैज्ञानिक हॉरर का बहुत बड़ा प्रशंसक होने के नाते इसे देखना एक परम आनंददायक था। अभिनय शानदार और समय का पाबंद है। जानकी बेदीवाला ने हेतु कनोडिया और हितेन कुमार के साथ शानदार काम किया है। हालांकि बाद वाले दो को किसी परिचय की आवश्यकता नहीं है क्योंकि वे हॉलीवुड के सुपरस्टार हैं। गुजराती फिल्मों की मुख्यधारा में उनके प्रवेश ने उन्हें और हमें शानदार प्रदर्शन से अच्छी तरह लाभान्वित किया है। कुछ घटनाएं अपनी कहानी खुद लिखती हैं और कई बार ये कहानियाँ इतनी रोमांचक, इतनी असामान्य होती हैं कि उन पर तब तक यकीन नहीं होता जब तक इंसान इन्हें अपनी आंखों से ना देख ले। कभी कभी हमारा ऐसी शक्तियों से वास्ता पड़ता है जो खुद की समझ से भी परे होती हैं। कई बार ये शक्तियाँ बुरी ज़रूर होती हैं, पर फिर भी इंसान अपनी हिम्मत और समझ से इन पर अक्सर जीत हासिल कर लेता है। इस दुनिया में रातों का बावजूद इसी वजह से है कि उनका सफ़र अगली सुबह उजालों की बाहों में जाकर ही ख़त्म होगा। शक्तियाँ इस संसार में सकारात्मक और नकारात्मक सदा से हो रही हैं। हम इंसानों पर जब भी नकारात्मक शक्तियाँ हावी होने लगती हैं तब अधिकांश अध्यात्म की ओर चलते हैं। यदि वे भूत प्रेत और वासनाओं से भरी हों तब हम सकारात्मक यानी ईश्वर की शरण में जाते हैं। इस फिल्म का सार भी यही है। हिमाचल के एक गांव परागपुर में एक के बाद एक मर्डर हो रहे हैं। कौन मार रहा है इन्हें, क्यों मार रहा है, क्या कुछ साफ हो पाएगी स्थिति? इन सवालों से यह फिल्म वश दो चार होती हुई आपको तकनीकी तथा अन्य कारणों में वश में करती है। हर कहानी की तरह फिल्म में भी मर्डर की वजह है। एक प्रेमी जोड़ा वहां शादी के बाद अपने घर में रह रहा है। बीबी को रात में अक्सर कुछ अवांछनीय चीज़ें दिखाई और अपने साथ होती हुई महसूस होती हैं। पति इन्हें उसका भ्रम बताता है। एक पत्रकार है जिसने इन भूतों की सच्ची घटनाओं पर किताब भी लिखी है। बाबा है जो भूत प्रेत भगाने का दावा करता है। इधर फिल्म के नायक नायिका रक्षित और आंचल अपनी बढ़िया प्रेम भरी जिंदगी जी रहे हैं। इसके बीच में कोई तीसरा व्यक्ति आ गया है जो आंचल को हर कीमत पर अपनी दुनिया का हिस्सा नहीं बनाना चाहता। कौन है वह और इसके इरादे क्या हैं? ऐसे ही कुछ रहस्यों को दर्शकों के लिए अनसुलझा रखा गया है, जिसमें यह अतृप्त आत्मा जो आम इंसानों की तरह वासनाओं से भरी है, विकास बहल के डायरेक्शन में बनी शैतान का ये रोंगटे खड़े कर देने वाला डायलॉग सुनकर आप समझ ही गए होंगे कि ये फिल्म हॉरर के साथ साथ काफ़ी एक्साइटिंग भी होने वाली है। फिल्म का टीजर 25 जनवरी को रिलीज हो गया है, जिसे देखते ही आपके दिमाग के पुर्जे हिल जाएंगे, आपका सिर चकराने लगेगा और आप भी ये बोल पड़ेंगे कि ये फिल्म तो बाजा फाड़ है बॉस। फिल्म में Ajay devgan और ज्योतिका लीड रोल में हैं, तो वही दर्शकों को दांतों तले उंगलियां दबाने पर मजबूर करने के लिए आर माधवन आएंगे। ये अपकमिंग फिल्म 8 मार्च 2024 को सिनेमाघरों में दहशत फैलाने आ रही है। वह इसके टीजर को शेयर करते हुए Ajay devgan ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि वो पूछेगा एक खेल है खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Shaitaan 1 minute 31 second का टीजर है, आपको तंत्र मंत्र की दुनिया में ले जाएगा, जिसमें Ajay devgan और ज्योतिका काफ़ी डरे सहमे नजर आ रहे हैं। वही आर माधवन विलन का किरदार निभा रहे हैं। टीजर की शुरुआत इसके डरावने डायलॉग से होती है और टीजर के आखिर में यह डरावनी हंसी हंसते और आपको फुल ऑन गूस बम्स देने वाले हैं। टीजर को देखकर मालूम पड़ता है कि यह फिल्म काला जादू यानी ब्लैक मैजिक पर आधारित है। बता दें कि शैतान साल 2023 में रिलीज हुई Gujarati Film वश का रीमेक है, जिसका डायरेक्शन कृष्णदेव याग्निक ने किया है। फिल्म शैतान की खास बात यह है कि लीड एक्ट्रेस ज्योतिका पूरे 20 साल बाद पर्दे पर वापसी करेंगी। शैतान के बाद एक्टर Ajay devgan की लगातार फिल्में लाइन अप में हैं। इसमें सिंघम अगेन, रेड टू और मैदान शामिल है। Ajay devgan, आर माधवन और ज्योतिका की फिल्म शैतान का टीजर आखिरकार रिलीज हो गया है। यह फिल्म 8 मार्च को सिनेमाघरों में आने के लिए तैयार है। इस फिल्म में ज्योतिका पूरे 20 साल के लंबे अंतराल के बाद हिंदी सिनेमा में वापसी करेंगी। 25 जनवरी को शैतान के मेकर्स ने आखिरकार Ajay devgan, Madhavan और ज्योतिका की फिल्म का टीजर रिलीज कर दिया। सोशल मीडिया पर इसके कैप्शन में लिखा, वो पूछेगा तुमसे एक खेल है खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Teaser शुरू होते ही आर माधवन का वॉइस ओवर सुनाई देता है। कहते हैं पूरी दुनिया बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, भय का मीठा प्याला मैं, मालिक हूँ मैं नौ लोगों का, जहर भी मैं दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से देखता एक खामोश गवाह भी मैं। मैं रात हूँ, मैं शाम हूँ, मैं तमाम हूँ, मैं बनाता हूँ, मैं बिगाड़ता हूँ, समेटता हूँ, मरोड़ता हूँ। लोग कहते हैं कि मैं किसी को नहीं छोड़ता। एक खेल है खेलोगे, एक खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ मेरे बहकावे में मत आना। इससे पहले इसका फर्स्ट लुक पोस्टर आउट हुआ था। इसमें Ajay devgan, आर माधवन और ज्योतिका को विकराल रूप में दिखाया गया था। विकास बहल के डायरेक्शन में बनी फिल्म का टीजर बेहद खौफनाक लग रहा है। Ajay devgan ने इंस्टाग्राम पर फर्स्ट लुक पोस्टर शेयर किया है। शैतान से एक्ट्रेस जानकी बोदीवाला भी बॉलीवुड में डेब्यू करेंगी। Jio studios, Ajay devgan, F films और पैनोरमा स्टूडियो इंटरनेशनल की यह फिल्म Ajay devgan, Jyoti Deshpande, Kumar Mangat pathak और abhishek pathak की बनाई है और विकास बहल ने इसे डायरेक्ट किया है। टीजर देखने के बाद माधवन के फैंस बहुत एक्साइटेड हो गए हैं। comment सेक्शन उनकी तारीफों से भर गया है। अजय फिलहाल रेड टू की शूटिंग कर रहे हैं। फिल्म में नितेश देशमुख खलनायक की भूमिका में हैं। इसके अलावा उन्होंने आधिकारिक तौर पर कॉप यूनिवर्स की पांचवीं किस्त और सिंघम रिटर्न्स के बहुप्रतीक्षित सीक्वल सिंघम अगेन की घोषणा की है, जो दो को रिलीज होगी। कुछ फिल्में ऐसी होती हैं जिनकी कास्टिंग से ही फिल्म फैंस में एक्साइटमेंट बढ़ जाती है। डायरेक्टर विकास बहल की शैतान भी ऐसी ही फिल्म है। Ajay devgan, Jyotika और आर माधवन जैसे तीन धुरंधर एक्टर्स का एक साथ आना ही इस बात का इशारा था कि शैतान की कहानी बहुत वजनदार होने वाली है। अब इस फिल्म का टीजर आ गया है। Supernatural थ्रिलर शैतान की पहली झलक देखने के बाद ही फिल्म देखने के जिज्ञासा हिलोरे मारने लगेगी। माधवन नेगेटिव रोल में नजर आ रहे हैं। टीजर के आधे से ज़्यादा हिस्से में माधवन की सिर्फ आवाज़ सुनाई देती है और उनका अंदाज ही एक सुपर नेचुरल माहौल बना देता है। शैतान के टीजर में माधवन बोल रहे हैं, कहते हैं कि ये दुनिया पूरी बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, बहकावे का प्याला मैं, तंत्र से लेकर श्लोक का मालिक हूँ मैं नौ लोकों का। जहर भी मैं, दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से सब कुछ देखता एक खामोश गवाह भी मैं। शैतान के टीजर में Ajay devgan माधवन के नरेशन के साथ स्क्रीन पर जो इमेज नजर आती है, उनमें शैतान के स्केच, तंत्र सिद्धि के अनुष्ठान की तैयारी का सामना और वुड डॉल्स नजर आती हैं। काले जादू से जुड़ी ये सारी चीज़ें जो माहौल बनाती हैं, उसमें आगे Ajay devgan और ज्योतिका के चेहरे की बस एक झलक मिलती है। दोनों के चेहरे पर भयानक खौफ पसरा हुआ है। शैतान के टीजर में ज्योतिका माधवन की आवाज़ में नरेशन आगे बढ़ाता है, एक खेल खेलोगे, इस खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ, मेरे बहकावे में मत आना। अंत में माधवन के आधे चेहरे का क्लोजअप, जो कि डर की लहर दौड़ा देने वाली हंसी हंसते नजर आते हैं। डायरेक्टर विकास बहल की Supernatural थ्रिलर शैतान 8 मार्च को थिएटर्स में रिलीज हो रही है। इस फिल्म को दृश्यम बनाने वाले मेकर्स ही लेकर आ रहे हैं। जहां अजय शैतान में अपने रेगुलर मसाला किरदारों से अलग अंदाज में दिखेंगे, वहीं ज्योतिका लंबे समय बाद हिंदी फिल्मों में वापसी कर रही हैं। इस बीच उन्होंने साउथ में जमकर काम किया है। माधवन खुद अच्छे खासे गैप के बाद हिंदी फिल्म में काम कर रहे हैं और उन्हें देखकर ही लग रहा है कि वो एक और यादगार परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। Ajay devgan की Shaitaan film Gujarati film Vash का रीमेक है। तो आइए जानते हैं कि ये फिल्म कैसी है। फिल्म एक परिवार की कहानी है, विशेष रूप से बेटी आर्या की, जो 20 साल की है, जो जादू के जादू में पड़ जाती है या किसी आदमी के जादू में आ जाती है। पूरी फिल्म उस पल के इर्द गिर्द घूमती है जब वह जादू के जादू में आती है। वह वश में हो जाता है और अपने इरादों को सुलझाना शुरू कर देता है कि यह आदमी किस तरह से प्रतिक्रिया करता है और इस इसी बारे में फिल्म है। यदि आप अलौकिक हॉरर के प्रशंसक हैं या सिर्फ एक बेहतरीन सिनेमाई अनुभव की तलाश में हैं तो यह फिल्म देखने लायक है। कृष्णदेव याज्ञिक रहस्य और मोड़ से भरा एक शक्तिशाली मनोवैज्ञानिक नाटक प्रस्तुत करते हैं। आर्थो एक पारिवारिक व्यक्ति है जो पायलट के रूप में काम करता है और जब वह घर पर होता है तो चार लोगों का पूरा परिवार, वह, उसकी पत्नी, उसका सबसे छोटा बेटा और उसकी बेटी आर्या परिवार के फार्म पर जाते हैं और आनंद लेने की योजना बनाकर कुछ दिन बिताते हैं। खेत के रास्ते में परिवार एक ढाबे पर दोपहर के भोजन के लिए रुकता है, जहां उनकी मुलाकात प्रताप नाम के एक व्यक्ति से होती है, जो पहले तो कुछ मिलनसार लगता है, लेकिन खेत में उसके अचानक आगमन से आर्या के बाद परिवार क्रोधित हो जाता है। उसकी बेटी की खोज उसे परेशान कर देती है। उथल पुथल इस आदमी के जादू के तहत और वह जो भी कहता है उसका पालन करता है और इस तरह खेल शुरू होता है। उस आदमी का केवल एक ही लक्ष्य है, आर्या को परिवार में हमेशा के लिए दूर ले जाना, और वह बस इतना चाहता है कि परिवार स्वेच्छा से उसके साथ रहे, क्योंकि वह उन पर लगातार अत्याचार करना शुरू कर देता है। आर्या को काम करने के लिए मजबूर करता है, आपको मजबूर करता है कि परिवार प्रताड़ना का शिकार हो जाता है और अंत में क्या हो जाता है, ये फिल्म उसी के बारे में है। फिल्म की शुरुआत निर्देशक की चेतावनी से होती है कि यह फिल्म कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है और गर्भवती महिलाओं या दिल की समस्याओं वाले लोगों को इसे देखने से बचना चाहिए, जो इस फिल्म के लिए काफ़ी ठीक है। वह जैसा कि वह स्थानीय गुजराती हिंदी परंपरा में सुझाव देते हैं, नाम ही आपको यह विश्वास दिलाने के लिए पर्याप्त है कि यह कुछ अलग होगा और जानकी वाला पोस्टर उस संदेह की पुष्टि करता है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है। इतना कहना काफ़ी होगा कि फिल्म लगभग दो घंटे लंबी है और हमें रोमांचित करने में कोई समय बर्बाद नहीं करती। फिल्म कहानी के निर्माण के साथ शुरू होती है, फिर हमें पात्रों से परिचित किया कराया जाता है, विशेष रूप से आर्या से, और जैसे जैसे यह सब कुछ आगे बढ़ता है, ठीक है, इसे हज़ार गुना बढ़ा दिया जाता है। फिल्म में मनोवैज्ञानिक तत्व का बहुत अच्छे से इस्तेमाल किया गया है और यह आपको लगातार अनुमान लगाने पर मजबूर कर देता है। लेखन अद्भुत है और पटकथा के साथ साथ छायांकन आपको स्क्रीन से बांधे रखता है। फिल्म में कोई संगीत नहीं है, इसलिए अंत में आपको पूरे दो घंटे का मनोरंजन मिलता है क्योंकि आपका दिल नहीं टूटा है। मनोवैज्ञानिक हॉरर का बहुत बड़ा प्रशंसक होने के नाते इसे देखना एक परम आनंददायक था। अभिनय शानदार और समय का पाबंद है। जानकी बेदीवाला ने हेतु कनोडिया और हितेन कुमार के साथ शानदार काम किया है। हालांकि बाद वाले दो को किसी परिचय की आवश्यकता नहीं है क्योंकि वे हॉलीवुड के सुपरस्टार हैं। गुजराती फिल्मों की मुख्यधारा में उनके प्रवेश ने उन्हें और हमें शानदार प्रदर्शन से अच्छी तरह लाभान्वित किया है। कुछ घटनाएं अपनी कहानी खुद लिखती हैं और कई बार ये कहानियाँ इतनी रोमांचक, इतनी असामान्य होती हैं कि उन पर तब तक यकीन नहीं होता जब तक इंसान इन्हें अपनी आंखों से ना देख ले। कभी-कभी हमारा ऐसी शक्तियों से वास्ता पड़ता है जो खुद की समझ से भी परे होती हैं। कई बार ये शक्तियाँ बुरी ज़रूर होती हैं, पर फिर भी इंसान अपनी हिम्मत और समझ से इन पर अक्सर जीत हासिल कर लेता है। इस दुनिया में रातों का बावजूद इसी वजह से है कि उनका सफ़र अगली सुबह उजालों की बाहों में जाकर ही ख़त्म होगा। शक्तियाँ इस संसार में सकारात्मक और नकारात्मक सदा से हो रही हैं। हम इंसानों पर जब भी नकारात्मक शक्तियाँ हावी होने लगती हैं तब अधिकांश अध्यात्म की ओर चलते हैं। यदि वे भूत प्रेत और सुवासनाओं से भरी हों तब हम सकारात्मक यानी ईश्वर की शरण में जाते हैं। इस फिल्म का सार भी यही है। हिमाचल के एक गांव परागपुर में एक के बाद एक मर्डर हो रहे हैं। कौन मार रहा है इन्हें, क्यों मार रहा है, क्या कुछ साफ हो पाएगी स्थिति? इन सवालों से यह फिल्म वश दो चार होती हुई आपको तकनीकी तथा अन्य कारणों में वश में करती है।
हर कहानी की तरह फिल्म में भी मर्डर की वजह है। एक प्रेमी जोड़ा वहां शादी के बाद अपने घर में रह रहा है। बीबी को रात में अक्सर कुछ अवांछनीय चीजें दिखाई और अपने साथ होती हुई महसूस होती हैं। पति इन्हें उसका भ्रम बताता है। एक पत्रकार है जिसने इन भूतों की सच्ची घटनाओं पर किताब भी लिखी है। बाबा है जो भूत प्रेत भगाने का दावा करता है। इधर फिल्म के नायक नायिका रक्षित और आंचल अपनी बढ़िया प्रेम भरी जिंदगी जी रहे हैं। इसके बीच में कोई तीसरा व्यक्ति आ गया है जो आंचल को हर कीमत पर अपनी दुनिया का हिस्सा नहीं बनाना चाहता। कौन है वह और इसके इरादे क्या हैं? ऐसे ही कुछ रहस्यों को दर्शकों के लिए अनसुलझा रखा गया है, जिसमें यह अतृप्त आत्मा जो आम इंसानों की तरह वासनाओं से भरी है। विकास बहल के डायरेक्शन में बनी शैतान का ये रोंगटे खड़े कर देने वाला डायलॉग सुनकर आप समझ ही गए होंगे कि ये फिल्म हॉरर के साथ साथ काफ़ी एक्साइटिंग भी होने वाली है। फिल्म का टीजर 25 जनवरी को रिलीज हो गया है, जिसे देखते ही आपके दिमाग के पुर्जे हिल जाएंगे, आपका सिर चकराने लगेगा और आप भी ये बोल पड़ेंगे कि ये फिल्म तो बाजा फाड़ है बॉस। फिल्म में Ajay devgan और ज्योतिका लीड रोल में हैं, तो वही दर्शकों को दांतों तले उंगलियां दबाने पर मजबूर करने के लिए आर माधवन आएंगे। ये अपकमिंग फिल्म 8 मार्च 2024 को सिनेमाघरों में दहशत फैलाने आ रही है। वह इसके टीजर को शेयर करते हुए Ajay devgan ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि वो पूछेगा एक खेल है खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Shaitaan एक मिनट इकतीस सेकंड का टीजर है, आपको तंत्र मंत्र की दुनिया में ले जाएगा, जिसमें Ajay devgan और ज्योतिका काफ़ी डरे सहमे नजर आ रहे हैं। वही आर माधवन विलन का किरदार निभा रहे हैं। टीजर की शुरुआत इसके डरावने डायलॉग से होती है और टीजर के आखिर में यह डरावनी हंसी हंसते और आपको फुल ऑन गूस बम्स देने वाले हैं। टीजर को देखकर मालूम पड़ता है कि यह फिल्म काला जादू यानी ब्लैक मैजिक पर आधारित है। बता दें कि शैतान साल 2023 में रिलीज हुई Gujarati Film वश का रीमेक है, जिसका डायरेक्शन कृष्णदेव याग्निक ने किया है। फिल्म शैतान की खास बात यह है कि लीड एक्ट्रेस ज्योतिका पूरे 20 साल बाद पर्दे पर वापसी करेंगी। शैतान के बाद एक्टर Ajay devgan की लगातार फिल्में लाइन अप में हैं। इसमें सिंघम अगेन, रेड टू और मैदान शामिल है। Ajay devgan, आर माधवन और ज्योतिका की फिल्म शैतान का टीजर आखिरकार रिलीज हो गया है। ये फिल्म 8 मार्च को सिनेमाघरों में आने के लिए तैयार है। इस फिल्म में ज्योतिका पूरे 20 साल के लंबे अंतराल के बाद हिंदी सिनेमा में वापसी करेंगी। 25 जनवरी को शैतान के मेकर्स ने आखिरकार Ajay devgan, Madhavan और ज्योतिका की फिल्म का टीजर रिलीज कर दिया। सोशल मीडिया पर इसके कैप्शन में लिखा, वो पूछेगा तुमसे एक खेल है खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Teaser शुरू होते ही आर माधवन का वॉइस ओवर सुनाई देता है। कहते हैं यह पूरी दुनिया बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, भय का मीठा प्याला मैं, मालिक हूँ मैं नौ लोगों का, जहर भी मैं दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से देखता एक खामोश गवाह भी मैं। मैं रात हूँ, मैं शाम हूँ, मैं तमाम हूँ, मैं बनाता हूँ, मैं बिगाड़ता हूँ, समेटता हूँ, मरोड़ता हूँ। लोग कहते हैं कि मैं किसी को नहीं छोड़ता। एक खेल है खेलोगे, एक खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ मेरे बहकावे में मत आना। इससे पहले इसका फर्स्ट लुक पोस्टर आउट हुआ था। इसमें Ajay devgan, आर माधवन और ज्योतिका को विकराल रूप में दिखाया गया था। विकास बहल के डायरेक्शन में बनी फिल्म का टीजर बेहद खौफनाक लग रहा है। अजय देवगन ने इंस्टाग्राम पर फर्स्ट लुक पोस्टर शेयर किया है। शैतान से एक्ट्रेस जानकी बोदीवाला भी बॉलीवुड में डेब्यू करेंगी। Jio studios, Ajay Devgn, F films और पैनोरमा स्टूडियो इंटरनेशनल की यह फिल्म Ajay devgan, Jyoti Deshpande, Kumar Mangat pathak और abhishek pathak की बनाई है और विकास बहल ने इसे डायरेक्ट किया है। टीजर देखने के बाद माधवन के फैंस बहुत एक्साइटेड हो गए हैं। comment सेक्शन उनकी तारीफों से भर गया है। अजय फिलहाल रेड टू की शूटिंग कर रहे हैं। फिल्म में नितेश देशमुख खलनायक की भूमिका में हैं। इसके अलावा उन्होंने आधिकारिक तौर पर कॉप यूनिवर्स की पांचवीं किस्त और सिंघम रिटर्न्स के बहुप्रतीक्षित सीक्वल सिंघम अगेन की घोषणा की है, जो 2024 को रिलीज होगी। कुछ फिल्में ऐसी होती हैं जिनकी कास्टिंग से ही फिल्म फैंस में एक्साइटमेंट बढ़ जाती है। डायरेक्टर विकास बहल की शैतान भी ऐसी ही फिल्म है। अजय देवगन, ज्योतिका और आर माधवन जैसे तीन धुरंधर एक्टर्स का एक साथ आना ही इस बात का इशारा था कि शैतान की कहानी बहुत वजनदार होने वाली है। अब इस फिल्म का टीजर आ गया है। Supernatural थ्रिलर शैतान की पहली झलक देखने के बाद ही फिल्म देखने के जिज्ञासा हिलोरे मारने लगेगी। माधवन नेगेटिव रोल में नजर आ रहे हैं। टीजर के आधे से ज़्यादा हिस्से में माधवन की सिर्फ आवाज़ सुनाई देती है और उनका अंदाज ही एक सुपरनेचुरल माहौल बना देता है। शैतान के टीजर में माधवन बोल रहे हैं, कहते हैं कि ये दुनिया पूरी बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, बहकावे का प्याला मैं, तंत्र से लेकर श्लोक का मालिक हूँ मैं नौ लोकों का। जहर भी मैं, दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से सब कुछ देखता एक खामोश गवाह भी मैं। शैतान के टीजर में अजय देवगन माधवन के नरेशन के साथ स्क्रीन पर जो इमेज नजर आती है, उनमें शैतान के स्केच, तंत्र सिद्धि के अनुष्ठान की तैयारी का सामना और वुड डॉल्स नजर आती हैं। काले जादू से जुड़ी ये सारी चीज़ें जो माहौल बनाती हैं, उसमें आगे अजय देवगन और ज्योतिका के चेहरे की बस एक झलक मिलती है। दोनों के चेहरे पर भयानक खौफ पसरा हुआ है। शैतान के टीजर में ज्योतिका माधवन की आवाज़ में नरेशन आगे बढ़ाता है, एक खेल खेलोगे, इस खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ, मेरे बहकावे में मत आना। अंत में माधवन के आधे चेहरे का क्लोजअप, जो कि डर की लहर दौड़ा देने वाली हंसी हंसते नजर आते हैं। डायरेक्टर विकास बहल की Supernatural थ्रिलर शैतान 8 मार्च को थिएटर्स में रिलीज हो रही है। इस फिल्म को दृश्यम बनाने वाले मेकर्स ही लेकर आ रहे हैं, जहां अजय शैतान में अपने रेगुलर मसाला किरदारों से अलग अंदाज में दिखेंगे, वहीं ज्योतिका लंबे समय बाद हिंदी फिल्मों में वापसी कर रही हैं। इस बीच उन्होंने साउथ में जमकर काम किया है। माधवन खुद अच्छे खासे गैप के बाद हिंदी फिल्म में काम कर रहे हैं और उन्हें देखकर ही लग रहा है कि वो एक और यादगार परफॉर्मेंस देने के लिए तैयार हैं। अजय देवगन की Shaitaan film Gujarati film Vash का रीमेक है। तो आइए जानते हैं कि ये फिल्म कैसी है।
फिल्म एक परिवार की कहानी है, विशेष रूप से बेटी आर्या की, जो 20 साल की है, जो जादू के जादू में पड़ जाती है या किसी आदमी के जादू में आ जाती है। पूरी फिल्म उस पल के इर्द गिर्द घूमती है जब वह जादू के जादू में आती है। वह वश में हो जाता है और अपने इरादों को सुलझाना शुरू कर देता है कि यह आदमी किस तरह से प्रतिक्रिया करता है और इस इसी बारे में फिल्म है। यदि आप अलौकिक हॉरर के प्रशंसक हैं या सिर्फ एक बेहतरीन सिनेमाई अनुभव की तलाश में हैं तो यह फिल्म देखने लायक है। कृष्णदेव याज्ञिक रहस्य और मोड़ से भरा एक शक्तिशाली मनोवैज्ञानिक नाटक प्रस्तुत करते हैं। आर्थो एक पारिवारिक व्यक्ति है जो पायलट के रूप में काम करता है और जब वह घर पर होता है तो चार लोगों का पूरा परिवार, वह, उसकी पत्नी, उसका सबसे छोटा बेटा और उसकी बेटी आर्या परिवार के फार्म पर जाते हैं और आनंद लेने की योजना बनाकर कुछ दिन बिताते हैं। खेत के रास्ते में परिवार एक ढाबे पर दोपहर के भोजन के लिए रुकता है, जहां उनकी मुलाकात प्रताप नाम के एक व्यक्ति से होती है, जो पहले तो कुछ मिलनसार लगता है, लेकिन खेत में उसके अचानक आगमन से आर्या के बाद परिवार क्रोधित हो जाता है। उसकी बेटी की खोज उसे परेशान कर देती है। उथल पुथल इस आदमी के जादू के तहत और वह जो भी कहता है उसका पालन करता है और इस तरह खेल शुरू होता है। उस आदमी का केवल एक ही लक्ष्य है, आर्या को परिवार में हमेशा के लिए दूर ले जाना, और वह बस इतना चाहता है कि परिवार स्वेच्छा से उसके साथ रहे, क्योंकि वह उन पर लगातार अत्याचार करना शुरू कर देता है। आर्या को काम करने के लिए मजबूर करता है, आपको मजबूर करता है कि परिवार प्रताड़ना का शिकार हो जाता है और अंत में क्या हो जाता है, ये फिल्म उसी के बारे में है। फिल्म की शुरुआत निर्देशक की चेतावनी से होती है कि यह फिल्म कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है और गर्भवती महिलाओं या दिल की समस्याओं वाले लोगों को इसे देखने से बचना चाहिए, जो इस फिल्म के लिए काफ़ी ठीक है। वह जैसा कि वह स्थानीय गुजराती हिंदी परंपरा में सुझाव देते हैं, नाम ही आपको यह विश्वास दिलाने के लिए पर्याप्त है कि यह कुछ अलग होगा और जानकी वाला पोस्टर उस संदेह की पुष्टि करता है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए है। यह फिल्म निश्चित रूप से कमज़ोर दिल वालों के लिए नहीं है। इतना कहना काफ़ी होगा कि फिल्म लगभग दो घंटे लंबी है और हमें रोमांचित करने में कोई समय बर्बाद नहीं करती। फिल्म कहानी के निर्माण के साथ शुरू होती है, फिर हमें पात्रों से परिचित किया कराया जाता है, विशेष रूप से आर्या से, और जैसे जैसे यह सब कुछ आगे बढ़ता है, ठीक है, इसे हज़ार गुना बढ़ा दिया जाता है। फिल्म में मनोवैज्ञानिक तत्व का बहुत अच्छे से इस्तेमाल किया गया है और यह आपको लगातार अनुमान लगाने पर मजबूर कर देता है। लेखन अद्भुत है और पटकथा के साथ साथ छायांकन आपको स्क्रीन से बांधे रखता है। फिल्म में कोई संगीत नहीं है, इसलिए अंत में आपको पूरे दो घंटे का मनोरंजन मिलता है क्योंकि आपका दिल नहीं टूटा है। मनोवैज्ञानिक हॉरर का बहुत बड़ा प्रशंसक होने के नाते इसे देखना एक परम आनंददायक था। अभिनय शानदार और समय का पाबंद है। जानकी बेदीवाला ने हेतु कनोडिया और हितेन कुमार के साथ शानदार काम किया है। हालाँकि बाद वाले दो को किसी परिचय की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि वे हॉलीवुड के सुपरस्टार हैं। गुजराती फिल्मों की मुख्यधारा में उनके प्रवेश ने उन्हें और हमें शानदार प्रदर्शन से अच्छी तरह लाभान्वित किया है। कुछ घटनाएँ अपनी कहानी खुद लिखती हैं और कई बार ये कहानियाँ इतनी रोमांचक, इतनी असामान्य होती हैं कि उन पर तब तक यकीन नहीं होता जब तक इंसान इन्हें अपनी आँखों से ना देख ले। कभी-कभी हमारा ऐसी शक्तियों से वास्ता पड़ता है जो खुद की समझ से भी परे होती हैं। कई बार ये शक्तियाँ बुरी ज़रूर होती हैं, पर फिर भी इंसान अपनी हिम्मत और समझ से इन पर अक्सर जीत हासिल कर लेता है। इस दुनिया में रातों का बावजूद इसी वजह से है कि उनका सफ़र अगली सुबह उजालों की बाहों में जाकर ही ख़त्म होगा। शक्तियाँ इस संसार में सकारात्मक और नकारात्मक सदा से हो रही हैं। हम इंसानों पर जब भी नकारात्मक शक्तियाँ हावी होने लगती हैं, तब अधिकांश अध्यात्म की ओर चलते हैं। यदि वे भूत प्रेत और वासनाओं से भरी हों, तब हम सकारात्मक यानी ईश्वर की शरण में जाते हैं। इस फिल्म का सार भी यही है। हिमाचल के एक गाँव परागपुर में एक के बाद एक मर्डर हो रहे हैं। कौन मार रहा है इन्हें, क्यों मार रहा है, क्या कुछ साफ हो पाएगी स्थिति? इन सवालों से यह फिल्म वश दो चार होती हुई आपको तकनीकी तथा अन्य कारणों में वश में करती है। हर कहानी की तरह फिल्म में भी मर्डर की वजह है। एक प्रेमी जोड़ा वहाँ शादी के बाद अपने घर में रह रहा है। बीबी को रात में अक्सर कुछ अवांछनीय चीज़ें दिखाई और अपने साथ होती हुई महसूस होती हैं। पति इन्हें उसका भ्रम बताता है। एक पत्रकार है जिसने इन भूतों की सच्ची घटनाओं पर किताब भी लिखी है। बाबा है जो भूत प्रेत भगाने का दावा करता है। इधर फिल्म के नायक नायिका रक्षित और आंचल अपनी बढ़िया प्रेम भरी जिंदगी जी रहे हैं। इसके बीच में कोई तीसरा व्यक्ति आ गया है जो आंचल को हर कीमत पर अपनी दुनिया का हिस्सा नहीं बनाना चाहता। कौन है वह और इसके इरादे क्या हैं? ऐसे ही कुछ रहस्यों को दर्शकों के लिए अनसुलझा रखा गया है, जिसमें यह अतृप्त आत्मा जो आम इंसानों की तरह वासनाओं से भरी है। विकास बहल के डायरेक्शन में बनी शैतान का ये रोंगटे खड़े कर देने वाला डायलॉग सुनकर आप समझ ही गए होंगे कि यह फिल्म हॉरर के साथ साथ काफ़ी एक्साइटिंग भी होने वाली है। फिल्म का टीजर 25 जनवरी को रिलीज हो गया है, जिसे देखते ही आपके दिमाग के पुर्जे हिल जाएँगे, आपका सिर चकराने लगेगा और आप भी ये बोल पड़ेंगे कि ये फिल्म तो बाजा फाड़ है बॉस। फिल्म में Ajay devgan और ज्योतिका लीड रोल में हैं, तो वही दर्शकों को दांतों तले उंगलियाँ दबाने पर मजबूर करने के लिए आर माधवन आएँगे। ये अपकमिंग फिल्म 8 मार्च 2024 को सिनेमाघरों में दहशत फैलाने आ रही है। वह इसके टीजर को शेयर करते हुए Ajay devgan ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि वो पूछेगा, एक खेल है, खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Shaitaan एक मिनट इकतीस सेकंड का टीजर है, आपको तंत्र मंत्र की दुनिया में ले जाएगा, जिसमें Ajay devgan और ज्योतिका काफ़ी डरे सहमे नजर आ रहे हैं। वही आर माधवन विलन का किरदार निभा रहे हैं। टीजर की शुरुआत इसके डरावने डायलॉग से होती है और टीजर के आखिर में यह डरावनी हँसी हँसते और आपको फुल ऑन गूस बम्स देने वाले हैं। टीजर को देखकर मालूम पड़ता है कि यह फिल्म काला जादू यानी ब्लैक मैजिक पर आधारित है। बता दें कि शैतान साल 2003 में रिलीज हुई Gujarati Film वश का रीमेक है, जिसका डायरेक्शन कृष्णदेव याग्निक ने किया है। फिल्म शैतान की खास बात यह है कि लीड एक्ट्रेस ज्योतिका पूरे 20 साल बाद पर्दे पर वापसी करेंगी। शैतान के बाद एक्टर Ajay devgan की लगातार फिल्में लाइन अप में हैं। इसमें सिंघम अगेन, रेड टू और मैदान शामिल है। Ajay devgan, R Madhavan और ज्योतिका की फिल्म शैतान का टीजर आखिरकार रिलीज हो गया है। ये फिल्म 8 मार्च को सिनेमाघरों में आने के लिए तैयार है। इस फिल्म में ज्योतिका पूरे 20 साल के लंबे अंतराल के बाद हिंदी सिनेमा में वापसी करेंगी। 25 जनवरी को शैतान के मेकर्स ने आखिरकार Ajay devgan, Madhavan और ज्योतिका की फिल्म का टीजर रिलीज कर दिया। सोशल मीडिया पर इसके कैप्शन में लिखा, वो पूछेगा तुमसे एक खेल है खेलोगे, पर उसके बहकावे में मत आना। Shaitaan teaser out. Teaser शुरू होते ही आर माधवन का वॉइस ओवर सुनाई देता है। कहते हैं यह पूरी दुनिया बहरी है, पर सुनते सब मेरी हैं। काले से भी काला मैं, भय का मीठा प्याला मैं, मालिक हूँ मैं नौ लोगों का, जहर भी मैं दवा भी मैं, चुपचाप सदियों से देखता एक खामोश गवाह भी मैं। मैं रात हूँ, मैं शाम हूँ, मैं तमाम हूँ, मैं बनाता हूँ, मैं बिगाड़ता हूँ, समेटता हूँ, मरोड़ता हूँ। लोग कहते हैं कि मैं किसी को नहीं छोड़ता। एक खेल है खेलोगे, एक खेल का बस एक ही नियम है, मैं चाहे कुछ भी कहूँ मेरे बहकावे में मत आना। इससे पहले इसका फर्स्ट लुक पोस्टर आउट हुआ था। इसमें Ajay devgan, R Madhavan और ज्योतिका को विकराल रूप में दिखाया गया था। Vikash Bahl के डायरेक्शन में बनी फिल्म का टीजर बेहद खौफनाक लग रहा है। Ajay devgan ने इंस्टाग्राम पर फर्स्ट लुक पोस्टर शेयर किया है। शैतान से एक्ट्रेस जानकी बोदीवाला भी बॉलीवुड में डेब्यू करेंगी। Jio studios, Ajay devgan, F films और पैनोरमा स्टूडियो इंटरनेशनल की यह film Ajay devgan, Jyoti Deshpande, Kumar Mangat pathak और abhishek pathak की बनाई है और Vikash Bahl ने इसे डायरेक्ट किया है। टीजर देखने के बाद माधवन के फैंस बहुत एक्साइटेड हो गए हैं। comment सेक्शन उनकी तारीफों से भर गया है। अजय फिलहाल रेड टू की शूटिंग कर रहे हैं। फिल्म में नितेश देशमुख खलनायक की भूमिका में हैं। इसके अलावा उन्होंने आधिकारिक तौर पर कॉप यूनिवर्स की पांचवीं किस्त और सिंघम रिटर्न्स के बहुप्रतीक्षित सीक्वल सिंघम अगेन की घोषणा की है, जो 2024 को रिलीज होगी।